Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, मजेदार चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। चैप्टर है हमारा क्लास 6 History का chapter new questions and ideas. देखो चैप्टर का जो नाम होता है ना, वो हमें एक तरह से कंफ्यूजन में भी ला देता है और क्लैरिटी भी दे देता है, दोनों चीजें हैं। मतलब एनसीईआरटी की इसे खूबसूरती कह लो या फिर कह लो कि एनसीईआरटी यहाँ पे सिरदर्द दे देती है कि वो ऐसा नाम लगाते हैं कि सर वो नाम समझने में आधा घंटा निकल जाता है, ठीक है, हेडिंग समझने में आधा घंटा निकल जाता है। लेकिन बिलीव मी, अगर आप हेडिंग को समझ गए तो आप पूरा टॉपिक समझ जाओगे, ठीक है। उसी तरह से चैप्टर का नाम समझ के पूरा चैप्टर समझ जाओगे, ठीक। पहला video lecture, introductory video lecture, आपको पता है हम क्या देखते हैं उसमें, थीम समझते हैं हम कि चैप्टर किस बारे में है, चैप्टर की एसेंस क्या है, ठीक है, कौन कौन से टॉपिक्स हम पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में, वो सारी चीजें आपको मैं पहले वीडियो लेक्चर में बताता हूं, ठीक है। जिस तरह से अभी तक जितने चैप्टर पढ़ते आए हो आप, तो आप उस, उस कंसेप्ट से समझ ही चुके होंगे, ठीक है। तो देखो क्या है, यहां पे हमारा चैप्टर स्टार्ट होता है अंगाज स्कूल ट्रिप के साथ में, ठीक है। सिक्स क्लास के बच्चे हैं, स्कूल ट्रिप पे जाते हैं। मैं भी सिक्स्थ में था जब शायद कहीं गया था, तो बड़ा मजा आता है स्कूल ट्रिप पे, ठीक है। सबसे ज्यादा मजा किसी चीज में आया तो स्कूल ट्रिप पे आया है। तो उसी तरह से क्या होता है कि एक स्टूडेंट है अंगा, तो उन्हें क्या है, महाराष्ट्र पुणे से स्कूल वाले ट्रिप पे ले जा रहे हैं, ठीक, ट्रिप पे ले जा रहे हैं घुमाने फिराने के लिए। कहाँ पे, नॉर्थ इंडिया में ले जाएंगे घुमाने के लिए। तो वो अपनी ट्रेन लेते हैं रात को और ट्रेन से बैठेंगे, सुबह अगले दिन वो उतरने वाले हैं कहाँ, वाराणसी उत्तर प्रदेश में। अब जब अंगा की मम्मी जो है उसे छोड़ने आती है ना, तो वो क्या कहती है, वो अंगा की टीचर से कहती है कि आ, क्या कहती है टीचर से, do tell the children about Buddha, ठीक है, and take them to see Sarnath as well, ठीक है। तो उनकी मम्मी बताती है कि बच्चों को बुद्धा के बारे में बताइएगा, ठीक है। अब आपके मन में सवाल आया होगा कि सर बुद्धा कौन है, ठीक है। And take them to see Sarnath, Sarnath एक जगह है, क्या है, कहाँ है, पूरी चीजें आप आगे चैप्टर में जानते जाओगे, ठीक। तो उस तरह से क्या है, ये जो स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट से आपको चैप्टर अपना स्टार्ट करना है। मतलब आप देख रहे हो कि इस चैप्टर में आपको समझ में आ गया कि हम बुद्धा के बारे में जरूर पढ़ेंगे, क्यों? क्योंकि चैप्टर में स्टार्टिंग में जो स्टोरी रहती है ना, तो वो कुछ ना कुछ चैप्टर से जुड़ी हुई रहती है, ठीक। तो मैं आपको यहाँ पे आप चैप्टर को रिलेट करवाता हूँ, ठीक है। सिक्स क्लास वाले बच्चों के लिए ये मजेदार चीज थी। अब जो कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं आप, अंडरलाइन करंट्स को समझना यहाँ पे क्या है, new questions and ideas, new questions and ideas. हम जो अभी तक हमारी History की ट्रेन जहां तक चलते आई है हमारी भी, तो उसमें आपने क्या देखा, एक टाइमलाइन देख ली कि कैसे हम जंगलों में रहा करते थे, हंटर गैदरर से किस तरह से इवॉल्व होते होते सिविलाइजेशंस, सिविलाइजेशंस के बाद में जैसे देखोगे तो जो वैदिक पीरियड रहा तो उसमें अर्ली वैदिक पीरियड में अलग सिस्टम था, ठीक है। फिर लेटर वैदिक पीरियड में आते आते चीजें और बदल गई, जना से जनपदा, जनपदा से महाजनपदा। तो हमने क्या कर लिया, अपने कह सकते हैं अपने आप को एक्सपेंड करा है, ठीक है, वो सारी चीजें हो गई। अब देखो एक चीज मैं आपको बताता हूं, महाजनपदा वाला जो टाइम पीरियड रहा है, टाइम फ्रेम अगर जैसे आप देखोगे लेटर वैदिक पीरियड के बाद में, ठीक है, लेटर, लेटर वैदिक पीरियड वाला टाइम पीरियड जो रहा है, तो हम ऐसा भी कह सकते हैं, देखो ये टाइम जो मैं आपको बताता हूं ना टाइम फ्रेम, तो एंशिएंट History में उतना क्लियर कट डिमार्केशन नहीं है। पहली चीज तो क्या है कि आपको ठोस वो नहीं मिलते एविडेंसेस, ठीक है। तो उतना क्लियर कट डिमार्केशन नहीं है। सेवंथ क्लास में जैसे आप जाओगे तो आपको वहां पे क्लियर कट डिमार्केशन मिल जाएगा। तो अब जैसे हम देखते हैं, ये प्रिज्यूम करके चलते हैं हम कि 1500 बीसीई, ठीक है, 1500 बीसीई से फाइव, फिफ्टीन हंड्रेड बीसीई से 1000 बीसीई, ये वाला जो टाइम पीरियड है, तो इसे तो हम अर्ली वैदिक कह लेते हैं, ठीक है, अर्ली वैदिक कह लेते हैं। फिर ये 1000 से कहीं 700 कहीं 600, इस तरह से क्या हो गया, वो लेटर वैदिक हो गया आपका, लेटर वैदिक हो गया। और आपको पता है कि लेटर वैदिक में से ही महाजनपदा का फॉर्मेशन होना स्टार्ट हो जाता है। तो इसको आप फोर्थ सेंचुरी तक ले जाओ, फोर्थ सेंचुरी तक ले जाओगे अगर जैसे, ठीक है, तो हम जैसे अगर मान लेते हैं क्या, चलो लिख देते हैं हम, अ, 300 400 लिख लेते हैं यहाँ पे, ये जो टाइम पीरियड रहा, तो ये वाला जो टाइम पीरियड है पूरा, इसमें महाजनपदा फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन जना से जनपदा महाजनपदा वो सब कुछ हो रहा है, ठीक। अब ये जो कहानी रही है आपकी, ये जो कहानी रही है, तो इस कहानी को क्या कहा जाता है, सेकंड वेव ऑफ अर्बनाइजेशन भी कहा जाता है, ठीक है, सेकंड अर्बनाइजेशन पीरियड रहा था, क्योंकि पहला अर्बनाइजेशन कहां, आप चैप्टर, अ, 3 में पढ़ के आए हो, पहला अर्बनाइजेशन कौन सा वाला, इंडस वैली सिविलाइजेशन। तो मतलब अर्बनाइजेशन ऐसा नहीं कि पहली बार ही हो रहा था, अर्बनाइजेशन होके खत्म भी हो गया, वो कहां गया कैसे हुआ वो हमको नहीं पता है, ठीक है, मतलब रिमेन्स मिले हमें। लेकिन फिर उसके बाद में सिस्टमेटिक स्टडी जब स्टार्ट होती है कि हाँ फिर से वापस वही शहरीकरण हो रहा है, बड़े बड़े टाउन्स किंगडम्स बन रही हैं, तो वो आपको यहां पे महाजनपद वाले टाइम पीरियड में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये जितनी भी कहानी बताई मैंने आपको, ठीक है, you have to, uh, relate the theme of the chapter, try to understand the theme of the chapter. Theme क्या है चैप्टर की? चैप्टर की थीम है new questions and ideas. तो अभी जो मैंने आपको सब कुछ बताया वो पॉलिटिकल डेवलपमेंट था, एंशिएंट हिस्ट्री का पॉलिटिकल डेवलपमेंट। अब पॉलिटिकली क्या हो रहा है कि चीजें डेवलप होते जा रही है, ठीक है। पहले जहां हम क्या कर रहे थे, जंगलों में रह रहे थे, कुछ नहीं कर रहे थे, शिकार करते थे, पत्ते वत्ते लगा के घूमते रहते थे, ठीक है। तो उससे अब क्या होता चले गया, डेवलपमेंट ऐसा होता चले गया कि जना जनपदा महाजनपदा वो सारी चीजें आ गई, ठीक है। तो अब उसमें क्या है कि पॉलिटिकल डेवलपमेंट जब हुआ तो लोगों ने सवाल उठाना चालू किए, नए नए आइडियाज निकल के आए। जैसे अब आप रिलेट करना, हाँ पिछले चैप्टर में मैंने आपको वर्णा सिस्टम बताया था। अब वर्णा सिस्टम में आपने देखा होगा कि धीरे धीरे क्या होता गया कि वो वर्णा सिस्टम बर्थ, मतलब on the basis of birth इतना स्ट्रिक्ट हो गया कि सोसाइटी में डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, अनटचेबल्स जो है तो उन्हें बहुत ज्यादा प्रताड़ित किया जा रहा है, सारी चीजें, ठीक। तो वो जो रिलीजियस, मतलब रिलीजन के नाम पे जो अलग ट्रेंड में जा रही थी एक सोसाइटी, लोग उसके अगेंस्ट में क्या बोलने लगे, आवाज उठाने लगे, ठीक है, लोग सवाल उठाने लगे, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल उठाने लगे। जैसे आगे आपको मैं उपनिषद के बारे में बताऊंगा। ये वैदिक सोसाइटी में जो वैदिक लिटरेचर आया ना, तो उस वैदिक लिटरेचर में क्या है, उसके साथ साथ में और भी लिटरेचर ग्रो होता है। सिर्फ चार वेद नहीं थे, उपनिषद थे, पुराण थे, बहुत सारी चीजें थी, तो वो भी आपको आगे बताऊंगा मैं। तो इस तरह से और लिटरेरी मटेरियल आया जिनमें नए नए सवाल थे। सवाल क्या थे कि जो सोसाइटी बनी थी उस सोसाइटी में अगर कहीं कमी लग रही थी तो उस, उस कमी के ऊपर सवाल था, ठीक है। नए नए आइडियाज थे। नए आइडियाज कैसे होंगे सही, तो अब आइडियाज में क्या होता है, जैसे मान लो धर्म क्या है, रिलीजन क्या है, मैं आपसे पूछता हूं, आप कहेंगे सर रिलीजन टीका लगाना होता है, ठीक है, कोई कहेगा सर रिलीजन में टोपी लगाना होता है, ठीक है। तो हमारी धर्म की क्या डेफिनेशन है वो हर इंसान अपने हिसाब से देख सकता है, समझ सकता है, ठीक है। जैसे मैं कहूँगा धर्म क्या है, मानवता है बस। अगर आप ह्यूमैनिटी को नहीं सर्व कर सकते हो तो रिलीजन को क्या सर्व करोगे, ठीक है। तो उस सेंस में क्या होता है, उस सेंस में अगर आप समझोगे ना तो रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से अलग अलग आइडियाज इमर्ज हुए, ठीक है। रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से, लिटरेरी पॉइंट ऑफ व्यू से, जो आपको लिटरेचर मिला वैदिक लिटरेचर, उससे अलग हटके कुछ उससे जो अलग लिखा होगा वो आपको देखने को मिलेगा। तो ये नए नए क्वेश्चंस, नए नए आइडियाज सोसाइटी में आ रहे थे। अभी समझना टाइम फ्रेम वही है, स्पेस भी वही है, कंट्री मतलब सब कॉन्टिनेंट भी इंडिया ही है। अभी तक आपने पॉलिटिकली क्या क्या होता है वो देखा, अभी आपको देखना है कि उसके अंदर और आइडियाज, नए नए क्वेश्चंस, ठीक है, रिलीजियस डेवलपमेंट क्या हो रहा था, लोगों का सोचने का तरीका, लोगों का कल्चर, ये सब कैसे बदल रहा था। तो अगर जैसे देखा जाए तो 550 बीसी बिफोर क्राइस्ट, ठीक है, मतलब आज से ढाई हजार साल पहले के अगर आसपास की बात करें तो नए नए religious point of view emerge हो रहे थे, जैसे जैनिज्म, बुद्धिज्म, वो सारी चीजें, ठीक है। हिंदुइज्म में बदलाव आ रहा था, ठीक है। जो वैदिक हिंदुइज्म क्या है, एक तरह से आप जैसे देखोगे तो बहुत सारे रिलीजन्स का एक तरह से मतलब, या फिर ऐसा कह लो कि हिंदुइज्म जो है तो हिंदुइज्म से सारे रिलीजन निकलते आते हैं, बहुत सारे रिलीजन इंडियन सब कॉन्टिनेंट में अगर आप देखोगे। क्यों? क्योंकि वहीं जैसे वैदिक सोसाइटी, वैदिक सोसाइटी से पहले भी रिलीजन रहा होगा, क्योंकि इंडस वैली सिविलाइजेशन में आपको रिमेन्स देखने को मिले हैं। तो उस सेंस में क्या होता है, उस सेंस में अगर आप देखोगे ना तो हिंदुइज्म बहुत सिंक्रेटिक ट्रेंड से बना है, सारे रिलीजन उससे निकले हैं, सारे रिलीजन उसमें समाये। तो उस सेंस में क्या होता है कि इवोल्यूशन होते चले गया चीजों का। तो वही मैं आपसे कह रहा हूं कि महाजनपद वाले टाइम पीरियड में जो हिंदुइज्म आज आप देख रहे हो वो ऐसा नहीं था, ठीक है, और जो उससे पहले था वो वैसा नहीं था। तो बदलाव आ रहे थे नए नए, ठीक है, रिलीजियस लाइन पे। और रिलीजन एक ऐसा फैक्टर हो जाता है जो ह्यूमन बीइंग जहां पे बहुत ज्यादा रिलेट कर लेता है, बहुत ज्यादा रिलेट कर लेता है, ठीक है। ये कहानी आपको ध्यान रखना है, ये ध्यान रहेगी यहां तक, ठीक है। मतलब हम हिस्टोरिकली चीजों को समझते चल रहे हैं सीक्वेंस में। तो मैंने आपको एक बेसिक इंट्रोडक्शन बताया कि चैप्टर की थीम क्या होने वाली है हमारी, ठीक है, कि उस सोसाइटी में क्या बदलाव आ रहे थे वो आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। तो उन बदलावों में जैसे टॉपिक्स क्या क्या होने वाले हैं, what we are going to study in this chapter, the story of Buddha सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक। तो जैसे आप बुद्धिज्म के बारे में जान लोगे, वहीं पे बुद्धिज्म मैंने बताया नए रिलीजन आ रहे थे, तो अब सिर्फ धर्म तक नहीं, नए नए आइडियाज, जैसे क्या हो रहा था वहां पे लिटरेरी मतलब लिटरेचर का डेवलपमेंट हो रहा था। अब जैसे पाणिनि थी ग्रामेरियन, ठीक है, इनके बारे में पढ़ेंगे हम, जिन्हें भुला दिया गया उनके बारे में पढ़ेंगे। अब संस्कृत जो आप देख रहे हो, आपने क्या पढ़ा था कि ऋग्वैदिक संस्कृत अलग है उस संस्कृत से जो हम आज पढ़ते हैं, ठीक है। तो आज जो संस्कृत पढ़ते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं पाणिनि जो थे, ठीक है, महर्षि पाणिनि जो थे, तो इनका एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा। क्या, तो इन्होंने पूरी की पूरी ग्रामर बनाई है उसकी, ठीक है, वो भी इनके बारे में बताऊंगा मैं आपको इंटरेस्टिंग चीज, ठीक है। तो स्टोरी ऑफ बुद्धा, उपनिषद के बारे में पढ़ेंगे कि उस टाइम पीरियड पे लिटरेरी डेवलपमेंट एक उपनिषद का भी हो रहा था, क्या है उपनिषद, वो सारी चीजें भी क्लियर होगी। फिर जैनिज्म के बारे में पढ़ेंगे हम, जैनिज्म के बाद में संघा, ठीक है। अब देखो संघा आपने पिछले वीडियो, पिछले चैप्टर में भी देख के आए थे कि संघा वाला सिस्टम रहता है, जैसे आपने क्या देखा था, कौन सा जनपदा, वज्जी महाजनपदा देखा था, तो उसमें आपने देखा था संघा गना सिस्टम है, तो उनमें इनमें क्या सिमिलरिटी है, सारी चीजें जो है वो हम यहाँ देखेंगे। मोनास्ट्रीज, बुद्धिस्ट मोनास्ट्रीज आप देखते हो ना, बड़ा बहुत वीडियो देख के ऐसा लगता है बुद्धिस्ट मोनास्ट्री का कितनी काम जगह है, एकदम शांत सब कुछ। तो वो मोनास्ट्री क्या सिस्टम है, कैसे बनी, उसका हिस्टोरिकल एस्पेक्ट आपको जानने को मिलेगा इस टॉपिक में, द सिस्टम ऑफ आश्रमास, ठीक है। और एक जो बॉक्स में डिटेल दी है वो पढ़ना जरूरी है, उसे पढ़ेंगे हम कि ये आश्रम वाला सिस्टम क्या था, ये भी आपको वहां पर ही जानने को मिलेगा, ठीक है। तो चैप्टर छोटा है लेकिन उसके अंदर जो आइडिया वो बड़े हैं, ठीक है। तो उन आइडियाज पे गौर करना, ठीक है। मजेदार chapter, new questions and idea, जिसे हम पूरे चैप्टर में डिस्कस करेंगे, ये सारे टॉपिक होने वाले हैं हमारे, और लास्ट में हम एनसीईआरटी सॉल्यूशन डिस्कस करेंगे। क्लियर है? तो मैंने आपको पूरा रोड मैप बता दिया किस तरह से जाने वाली चीजें, क्या क्या पढ़ने वाले हैं, सारा सब कुछ। आशा करता हूं आपको चीजें समझ में आई है। क्लियर? तो नेक्स्ट वीडियो से हम क्या करते जाएंगे, सब्सिक्वेंटली चीजों को पढ़ते जाएंगे Magnet Brains पर। इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। जी हाँ, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो से। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे दी स्टोरी ऑफ बुद्धा। बुद्धा की कहानी पढ़ने वाले हैं हम। देखिए, पिछले वीडियो में मैंने आपको एक बेसिक इंट्रोडक्शन समझाया था कि चैप्टर किस बारे में है। चैप्टर हमारा क्या है? New questions and ideas. अब क्या हो रहा है कि जो आप देख रहे हो पोस्ट वैदिक पीरियड जो रहा है, लेटर वैदिक पीरियड से जुड़ा हुआ जो रहा है, जहां पे नए नए आइडियाज, नए नए क्वेश्चंस इमर्ज हो रहे हैं, उस टाइम पीरियड की कहानी सुनते हैं, समझते हैं। तो वहां पर क्या होता है, वहां पर गौतम बुद्धा आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। बुद्धा कौन थे, क्या थे, पूरी कहानी मैं आपको समझाऊंगा और उनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा होगा रिलीजियस लाइफ के इवोल्यूशन में उस समय पे, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। क्लियर है? तो देखिए, समझिए, ठीक है। सबसे पहले बैकग्राउंड समझो, एक पूरा बैकग्राउंड क्या समझना है आपको। देखो, तो आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे वैदिक पीरियड खत्म होते जा रहा है, महाजनपदा जो है बढ़ते चले जा रहे हैं। सोलह महाजनपदा है वो एक दूसरे के ऊपर अटैक कर रहे हैं। फिर अगर आप क्या देखोगे कि वैदिक टेक्स्ट का सहारा लेते हुए आप देखोगे सोसाइटी क्या होती जा रही है, बहुत स्ट्रिक्ट होती जा रही है। जो प्रिवेलिंग रिलीजियस आइडियाज थे, जैसे आप कहेंगे जो वैदिक रिलीजन या फिर हिंदुइज्म जिससे कहा जा रहा है, वो जो था तो वो स्ट्रिक्ट होते जा रहा था वर्णा सिस्टम के हिसाब से, ये समस्याएं आ रही थी। मतलब ये पूरा बैकग्राउंड मैंने आपको बताया कि उस समय पे चल क्या रहा था, ठीक है, वो कहानी थी। अब उसी बीच में अब देखो डेट्स पे है ना, हम स्पेसिफिकली इसलिए नहीं जाते, मैं बताता हूं आपको। यहाँ पे क्या लिख दिया, एनसीईआरटी भी बड़ी चालाक है, अबाउट 2500 ईयर अगो लिख दिया। स्पेसिफिक डेट क्यों नहीं लिखी है? क्योंकि स्पेसिफिक डेट अलग अलग कंटेंडर्स अलग अलग तरह से क्लेम करते हैं कि इस डेट को उनका जन्म हुआ बुद्धा का, इस डेट को उनका जन्म हुआ। हम उस डिबेट में ना जाते हुए हम ये देखते हैं कि हाँ फाइव हंड्रेड बीसीई जो है तो उसके आसपास बुद्धा का जन्म हुआ है। बाकी ये है एक चीज आप ध्यान रखना कि जैनिज्म जो है, ठीक है, तो जैनिज्म के जो ट्वेंटी फोर तीर्थंकर हैं, ठीक है, लास्ट तीर्थंकर जो थे महावीर, ठीक है, तो महावीर जी के जन्म के बाद में बुद्धा हैं, ठीक है। तो ऐसा अगर देखा जाए सीक्वेंस में तो हमें पहले जैनिज्म पढ़ना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं है। बुक में आपको एनसीईआरटी में जिस तरह से टॉपिक दिया हम उस तरह से पढ़ते चल रहे हैं। तो उपनिषद भी है, उससे पहले उपनिषद पढ़ लेना चाहिए था, लेकिन अब जिस तरह से बुक में टॉपिक दिया हम वैसे पढ़ते चल रहे हैं। तो पहले बुद्धा की कहानी पढ़ेंगे हम, ठीक है। तो अबाउट 2500 ईयर अगो अगर ये समय देखा जाए, इतने सालों पहले क्या था, When Buddha was born this was a time of rapid change, ठीक है, बदलाव आ रहा था बहुत तेजी से। बदलाव क्यों, कैसे, कहां, क्या, ठीक है, तो वो समझो बदलाव आ रहा था कैसे, तो इमरजेंस ऑफ महाजनपदास, नए नए महाजनपद बन रहे थे, महाजनपद बन रहे थे। आपने देखा 16 महाजनपद अभी पीछे पड़ के आए हम पिछले चैप्टर में, दो महाजनपद मगध और वज्जी के बारे में, ठीक है। तो उस तरह से महाजनपद बन रहे थे, बहुत सारे महाजनपद बन रहे थे। न्यू सिटीज वर डेवलपिंग, अब वो महाजनपद में कैपिटल हो रहे थे, पाटलिपुत्र डेवलप हो रहा है, वैशाली डेवलप हो रहा है, तो इस तरह से क्या है, नए नए सिटीज डेवलप हो रहे थे, ठीक है। Life was changing in the village. अब विलेज में भी क्या है, बदलाव आ रहा था। देखो लाइन लिखी है, लाइन लिख के आगे नहीं पढ़ना है, विलेज में क्या बदलाव आ रहा होगा सोचो। तो आप देखोगे एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस में चेंज आ रहे थे, ठीक है। सोसाइटी जो थी तो वो वर्ण सिस्टम के चलते डिवाइड होते जा रही थी, तो ये सारे बदलाव आ रहे थे। और इसी टाइम पीरियड में, इसी बैकग्राउंड में गौतम बुद्धा का, ठीक है, या फिर हम कहेंगे क्या, सिद्धार्थ गौतमा, बुद्धा भी बाद में बोलेंगे उन्हें, ठीक है, तो सिद्धार्थ गौतमा का जन्म होता है, सिद्धार्थ गौतमा का जन्म होता है, ठीक है। अब क्या होता है, अब उन्होंने जन्म लिया, जन्म हर इंसान लेता है, मैंने भी जन्म लिया, आपने भी जन्म लिया, ठीक है, और भी लोग जन्म लेंगे, डेली जन्म ले रहे हैं, हर मिनट में जन्म ले रहे हैं। मायने क्या रखता है कि आपका जन्म कितना इन्फ्लुएंशियल रहा उस दुनिया में जहां आपने जन्म लिया है। एलियन वेलियन होते कहीं उधर मार्स वार्स पे जन्म लेते, वो बात अलग थी, ठीक है। अब जैसे अब क्या होता है कि आ, सिद्धार्थ गौतमा जो थे, तो इनका जन्म जब हुआ, जिन्हें हम बुद्धा के नाम से बाद में जानते हैं, उनका जो जन्म हुआ तो उनके जन्म के बाद में वो एक थिंकर की तरह, ठीक है, उस समय पर और भी बहुत सारे थिंकर्स थे, वो खुद भी एक थिंकर की तरह इवॉल्व हुए, ठीक है। उन्होंने आइडियाज दिए, उन्होंने थॉट्स दिए, और अब कोई भी आइडिया, कोई भी थॉट देता और उसके बाद में उसका इंपैक्ट क्या होता है सोसाइटी में, आप क्या बदलाव लाए, ठीक है। आप आए दुनिया में, वेलकम, स्वागत है आपका, लेकिन आपने इस दुनिया में क्या बदलाव लाए, पॉजिटिव नेगेटिव जो भी है, आतंकवादी बन जाओगे, बम बम फोड़ दोगे, बोलोगे हमने बहुत बड़ा बदलाव लाए, ठीक है, वो नहीं, मतलब यहां पे देखा जाए तो इन्होंने क्या चेंज लाए, क्या पॉजिटिव चेंज लाए, ठीक है, वो आपको जानना है, वो आपको समझना है। और इसी कारण से हम पढ़ रहे हैं कि new questions and ideas, ठीक है, उसे इसीलिए हम पढ़ रहे हैं। तो people wanted to try and find out the true meaning of life. अब उस समय पे क्या है, सत्य की खोज चल रही थी। सत्य की खोज कैसे चल रही थी, क्योंकि लोग बहुत क्या हो गया, एक तरह से बोलते हैं ना, भ्रम में आ गए थे। वैदिक टेक्स्ट जो थे तो उनको मॉडिफाई करके, या फिर कह सकते हैं वैदिक टेक्स्ट में अपने हिसाब से ब्राह्मणिकल डोमिनेशन चलते हुए क्या होता है कि जो सोसाइटी डिवाइड हुई थी उसमें ब्राह्मण्स डोमिनेट कर रहे थे, जो शूद्रा थे, ठीक है, शूद्रा वाला जो सेक्शन था, वो जो वर्ण था वो परेशान था, ठीक। लोगों को लगता था यार हम पैदा क्यों होते हैं, मतलब ये दुनिया में ऐसा क्यों, क्या चल रहा है कि बस आ गए जमीन पे, ठीक है, आ गए जमीन पे, खा रहे हैं, पी रहे हैं, सो रहे हैं, उठ रहे हैं, जाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, भाग रहे हैं, ये सारी चीजें कर रहे हैं बस, और ऐसे ही करते करते हम मर जाएंगे किसी दिन, ठीक है। तो लोग थोड़ा फिलोसॉफिकल होने लगे, वो ये जानना चाहते थे कि आखिर जीवन का अर्थ क्या है, क्यों हम इस दुनिया में आए हैं, ठीक है। अब आपको लगेगा प्रवचन चल रहे हैं, लेकिन मतलब इसी तरह से क्या हो रहा है कि नए नए क्वेश्चंस जब उठे तो नए नए क्वेश्चंस के नए नए सॉल्यूशन भी आए होंगे। आया समझ बच्चों? तो इस चीज को रिलेट करना कि सिचुएशन ऐसी थी कि जब आपको एक ऐसा इंसान, एक ऐसी सोच, एक ऐसा आइडिया चाहिए था जो बडिंग क्वेश्चंस जो थे, जो क्वेश्चंस बन रहे थे, उन क्वेश्चंस का जहां से जवाब मिल सके, ठीक है।
तो अब क्या होता है, इसी बीच में बुद्धा जो है, तो बुद्धा और उनके आइडियाज इमर्ज होते हैं। बुद्धा और उनके आइडिया एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं सोसाइटी को वहां पे फ्रेम करने में, ठीक है, एक नया रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू देने में, ठीक। अब बुद्धा ने कभी नहीं बोला कि मैं एक धर्म बनाऊंगा, लेकिन उनके आइडियाज को फॉलो करते हुए एक रिलीजन क्या है तो वो डेवलप हो गया वहां से। जबकि बुद्धा तो खुद जैनिज्म को, मतलब जैनिज्म से इंस्पायर हुए थे। कैसे, वो कहानी बताता हूं, चलो आगे आपको, ठीक है। तो पहले थोड़ा सा फैक्चुअल डेटा देख लेते हैं हम। Siddhartha also known as Gautama, ठीक है, इनका नाम सिद्धार्थ है, इन्हें गौतमा भी कहा जाता था, गौतमी आ, आ, के नाम के पीछे से। फिर क्या होता है आगे समझना एक और चीज कि सिद्धार्थ जो थे ना, तो वो नेपाल लुम्बिनी, वहां पर उनका जन्म हुआ था, ठीक। वहां पर उनका जन्म हुआ है और बाद में इन्होंने क्या किया, ही फाउंडेड बुद्धिज्म, ठीक है। He himself never founded Buddhism, उन्होंने ऐसा नहीं बोला कि ये मेरा धर्म, ठीक है। उनके जो फॉलोअर्स उन्होंने बोला कि हम आपके आइडियाज को फॉलो करेंगे और ये धर्म जो रहेगा वो बुद्धिज्म रहेगा, ऐसे। तो अगर क्वेश्चन ऐसा भी आता है the founder of Buddhism, तो आप गौतम बुद्धा का नाम लिख सकते हैं, सिद्धार्थ गौतमा का नाम लिख सकते हैं, ठीक। अब क्या होता है पता है, ये एक बहुत इन्फ्लुएंशियल फैमिली में पैदा हुआ है, ऐसा नहीं है कि आ, संत के यहाँ पैदा हुए थे। जैसे आप यहाँ क्या देखोगे, he was born in a Kshatriya family, ruling class में, वर्ण सिस्टम था ना, तो रूलिंग क्लास में आ, क्या हुआ, पैदा हुए थे ये। He belong to small gana known as Shakya Gana. पिछले चैप्टर में पढ़ के आए हो आप कि उस समय पे गना रूलिंग क्लास जो होती थी, तो एक नहीं बहुत सारे रूल होते थे, जैसे गना जो होते थे, तो शाक्य गना में इनका जन्म हुआ, एक इंडिपेंडेंट। जैसे वज्जी में क्या है, वज्जी में आप देखोगे कॉन्फेडरेसी थी, सारे अलग अलग गना मिलके उन्होंने एक महाजनपदा बनाया था। यहां पे इनका एक छोटा सा गना था शाक्य गना, शाक्य गना लुम्बिनी नेपाल, वहां पे इनका जन्म हुआ, ठीक है। एक क्षत्रिय फैमिली को बिलोंग करते थे। अब सवाल ये आता है, क्षत्रिय फैमिली को बिलोंग करते थे, आप कह रहे हैं सर कि अच्छी इन्फ्लुएंशियल फैमिली में थे, और मैं चीजें बताता हूं कि जब ये पैदा हुए थे तो एक सेंट ने इनके पिताजी से बता दिया था क्या कि ये धर्म के मार्ग पे चले जाएंगे, आप कुछ भी कर लो, ये आपके घर में नहीं रहेंगे, ये क्या कर देंगे, आ, मतलब संन्यास ले लेंगे, ठीक है। तो उनके पिताजी को डर लगा कि यार एक ही बेटा हमारा चले जाएगा फिर कैसे काम होगा, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, उनके पिताजी ने इनके लिए पूरे दुनिया भर के जितने भी सुख थे सब कुछ क्या कर दिया, महल में ला दिया। एक पेड़ के पत्ते को भी वो सूखने नहीं देते थे, मतलब हर जगह प्रॉस्पेरिटी, ये सारी चीजों को दिखाते थे कि सिद्धार्थ गौतमा को पता ही नहीं चला दुख क्या होता है, ठीक है। इनको व्यस्त रखते थे हमेशा हर चीज में, इनकी शादी करवा दी, इनका बच्चा था, सारी चीजें सब कुछ हो रहा है। तो मतलब इन्हें उन्होंने ऐसे रख के रखा था, इन्हें संन्यास के बारे में कभी कुछ पता ही ना चले। लेकिन बोलते ना कि जो लिखा है किस्मत में वो तो होकर रहता है। तो फिर अल्टीमेटली इन्होंने जब एक बार, जैसे जो कहानियां हैं बुद्धिस्ट टेक्स्ट के हिसाब से, मैं आपको वो बता रहा हूँ, ठीक है, ये कहानी बता रहा हूं मैं बुद्धिस्ट टेक्स्ट के हिसाब से। तो क्या होता है कि एक बार ये बाहर निकलते हैं और देखते हैं कि एक अर्थी जा रही है, तो इन्हें तो यही नहीं पता था मरना भी कुछ होता है, मरण भी कुछ होता है। तो अर्थी देख के पूछते हैं अपने सिपाहियों से कि कौन है, ठीक है, तो बोलते हैं कि इनकी मृत्यु हो गई। फिर एक बूढ़े इंसान को देखते हैं तो बोलते हैं कि अच्छा मैं भी कल को ऐसा ही बूढ़ा हो जाऊंगा। तो मतलब एकदम अंदर से जिस इंसान को बचपन से सारी चीजें नहीं दिखाई गई वो एकदम से उसे जीवन का सत्य समझ में आता है कि जो आज जवान है, जो आज बच्चा है, कल को वो बूढ़ा होगा, जो आज जीवित है कल को उसकी मृत्यु होना है, ठीक है। जब ऐसा सत्य पता चला इन्हें तो अंदर से क्या होगा, अंदर से कह सकते हैं इन्होंने बोल दिया कि बस अब मुझे इसी सत्य की खोज करना है कि आखिर जन्म लिया है तो क्यों लिया है, ठीक है। तो उस तरह से क्या होता है, फिर ये सेंट बन जाते ही, how he became a saint, आगे ना समझ में। तो सब कुछ अच्छा होने के बावजूद भी वो संत बनते हैं सत्य की तलाश में। तो when he was a young man he left the comforts of his home in search of knowledge, ठीक है। सत्य की तलाश में, ज्ञान की तलाश में वो क्या करते हैं, अपना घर छोड़ के निकल पड़ते हैं, घर छोड़ के निकल पड़ते हैं। He wandered for several years meeting and holding discussions with other thinkers, ठीक है। अब ये देखो, ये पॉइंट ध्यान रखना है यहाँ पे क्या कि घर छोड़ के निकले, अब इन्होंने सत्य कहां मिलेगा भैया, ठीक है। तो सत्य कोई बाजार में तो मिलता नहीं कि दो किलो ले आओगे आप, ठीक है। नॉलेज कहां से मिलेगी आपको, तो आप लोगों से बात करोगे। तो जो थिंकर्स थे उस समय के, उनसे इन्होंने बात करना चालू करी, उस समय के जो सेंट्स थे। तो जैनिज्म भी इस टाइम से पहले जैनिज्म जो है एज ए रिलीजन फ्लरिश हो रहा था। तो ये क्या है, ये महावीर और जो दूसरे तीर्थंकर थे तो उनसे इंस्पायर हुए थे, ठीक है। अभी जैनिज्म के बारे में आप आगे पढ़ोगे, सीक्वेंस आगे पीछे NCERT में, लेकिन मैं आपको बताते चल रहा हूं। तो ये उनसे इंस्पायर और उन्होंने पहले क्या सोचा कि मैं जैन मॉन्क बन जाता हूं, लेकिन जो पिनैक करना पड़ता है, जो तपस्या करना पड़ती है, वो बहुत कठिन लगी। इन्होंने करी भी तपस्या, ठीक है, तपस्या बहुत करी, कुछ नहीं मिला। तो उन्होंने बोला कि यार इस ये सही तरीका नहीं है तपस्या वाला, ठीक है। फिर उन्होंने क्या बोला, फिर उन्होंने एक अपनी आइडिया दिए, वो भी आगे बताऊंगा मैं आपको। उन्होंने बोला कि ना ज्यादा एक्सट्रीम में जाओ और ऐसा भी नहीं कि कुछ भी मत करो, आपको एक मिडिल पाथ फॉलो करना होगा, ठीक है। तो वो मतलब तपस्या वगैरह करते हैं, सारी चीजें, थिंकर्स से मिलते हैं, बात करते हैं, डिबेट डिस्कशन, इन सारी चीजों से वो क्या करते हैं, अपने आप को ज्ञान लेने की कोशिश करते हैं, ठीक है। Attended enlightenment under the peepal tree at Bodh Gaya in Bihar. फिर क्या होता है, इसी तरह से वेंडरिंग सेंट की तरह घूमते रहते हैं, भिक्षा मांगते, खाते पीते और लोगों को शिक्षा देते, सारी चीजें चलती रही, ठीक है। फिर क्या होता है, एक समय पे जब वो बोध गया बिहार में जाते हैं, ठीक है, बोध गया बिहार से कोई बच्चा है तो अटेंडेंस लगाना। अब वो बिहार बोध गया में जाते हैं तो एक पीपल के पेड़ के नीचे बैठते हैं और वहां उन्हें एनलाइटमेंट मिलता है, ठीक है। वहां उन्हें क्या मिलती है, परम सत्य की प्राप्ति होती है, उन्हें सही ज्ञान मिलता है, ठीक है, उन्हें सही ज्ञान मिलता है। तो इसीलिए आप देखोगे बहुत सारी फोटोज जो रहती है, बहुत सारे स्टैच्यू जो रहते हैं बुद्धा के, तो वो इस तरह से आपको पीपल के पेड़ के नीचे मिलेंगे। क्यों? क्योंकि उन्हें पीपल के पेड़ के नीचे ही परम ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, ठीक है। एनलाइटमेंट जो है तो उनको बोलते हैं ना, हाँ, अब यहां से वो बुद्धा बने। बुद्धा का मतलब क्या होता है, वाइस वन और दी एनलाइटेंड वन, जो अंदर से जाग चुका हो। अंदर से कैसे जागोगे, तो मतलब जिसकी आत्मा जाग चुकी हो, जिसे सच समझ में आ गया हो कि जीवन क्या है, ठीक है, तो तभी से ये बुद्धा कहलाए। आ गया समझ में? तो देखो मैंने बहुत सारे फैक्ट्स बताए आपको, बहुत सारे फैक्ट्स बताए, कहानी बताई, बैकग्राउंड बताया कि किस तरह से सिद्धार्थ गौतम जो एक क्षत्रिय फैमिली में पैदा हुआ तो कैसे एक सेंट बने, सेंट बने उनके बाद में एक रिलीजन आया, ठीक है, उनके फॉलोअर्स ने बुद्धिज्म को फॉलो किया, उनके आइडियाज को फॉलो किया। क्लियर हो गया? तो अब आगे देखो और क्या है, आगे की कहानी क्या है। तो अब जब ये मतलब उनको जब परम ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है, एनलाइटमेंट मिल जाता है, ठीक है, तो उन्हें एनलाइटमेंट मिलने के बाद में वो क्या करते हैं, वो वो मूव करते हैं एक जगह से दूसरा, दूसरी जगह, वेंडरिंग सेंट थे, ठीक है, मूव करते रहते थे। तो he gave his first sermon at Sarnath. Sarnath कहाँ है? वाराणसी के पास में एक जगह है, ठीक है। हमने चैप्टर स्टार्ट करा था तो बताया था ना, वो बच्चे जो ट्रिप पे जा रहे थे स्कूल ट्रिप पे, तो उन्हें वाराणसी के पास उतरे तो टीचर से क्या बोला था उसकी मम्मी ने कि इन्हें सारनाथ जरूर ले जाना। तो सारनाथ क्यों? क्योंकि सारनाथ में पहली बार सरमन, सरमन मतलब क्या है कि प्रवचन एक तरह से किसने दिए थे? गौतम बुद्धा ने दिए थे। किसको प्रवचन दिए थे? उनके सेंट्स को, उनके डिसाइपल्स को, जो उनके फॉलोवर थे। तो सारनाथ ये जगह ध्यान रखना है आपको। उसके बाद क्या होता है, he spent the rest of his life travelling on foot. पैदल पैदल चलते थे, उस समय हेलीकॉप्टर तो होते नहीं थे ना, तो पैदल पैदल चलते थे और क्या करते थे, अपना पूरा जीवन फिर उन्होंने अपने आइडियाज जो, अपनी टीचिंग्स जो है वो लोगों को दी, ठीक है। Going from place to place teaching people till he passed away at Kushinagar. Kushinagar, ठीक है, कुशीनगर में इनकी डेथ होती है, डेथ होती है, फिर कह लीजिए कि ये क्या होता है, निर्वाणा, निर्वाणा मिल जाता है। डेथ होना सही शब्द नहीं रहेगा, ठीक है, पार्डन मी फॉर दैट। मतलब इन्होंने क्या कर लिया है, वो जो, जैसे मैं आपको एक फिलोसफी समझाता हूं बच्चों, ठीक है, अभी आप सिक्स क्लास में हो, लेकिन मेरा ये मानना है कि अगर आप सही तरह से समझोगे तो हर चीज समझ में आएगी, ठीक। जैसे क्या होता होगा, आपने सोचा होगा ना कि हम पैदा होते हैं, पैदा होते हैं और फिर बड़े होते हैं, पढ़ते हैं, लिखते हैं, शादी होती है आपकी, कॉन्ग्रेचुलेशन, ठीक है, सब कुछ होता है। फिर उसके बाद में क्या होता है कि आप एक दिन मर भी जाओगे, ठीक है, डेथ हो जाती है। तो बर्थ और डेथ ये एक साइकिल चलता रहता है, ठीक है, बर्थ डेथ का एक साइकिल चलता रहता है। अब क्या होता है, आपने सुना होगा जैसे हिंदू मैथोलॉजी के हिसाब से कि कितनी छत्तीस छत्तीस हजार करोड़ जो इतनी सारी योनियों में आपको क्या करना रहता है, जन्म लेना, लेना पड़ता है। आप कभी बिल्ली बनोगे, आप कभी कुत्ता बनोगे, शेर बनोगे, हाथी बनोगे, डायनासोर बनोगे, ठीक है, अलग अलग मतलब लाइफ फॉर्म में आप जन्म लेते रहोगे। तो क्या जीवन का मतलब क्या है कि हम ये अलग अलग तरह से घूमते क्यों रहते हैं, ठीक है। तो ये ये ऐसे जो क्वेश्चंस थे ना, इनकी तलाश में, ठीक है, ये निकले। और उन्होंने बोला क्या है कि ये सारा सब कुछ इनकी टीचिंग्स में आपको समझ में आएगा। उन्होंने बोला ये सब कुछ क्या है, तृष्णा है, ये सब कुछ भ्रम है एक तरह से, ये सब कुछ क्या है, ये सब कुछ मिथ है, सब झूठा है सब कुछ, ठीक है। सच क्या है, सच ये है कि आपको अपने अंदर अपने आप को जानना है, और जिस दिन आप अपने आप को जान लोगे, आपका पर्पस क्या है लाइफ का वो जान लोगे, उस दिन आपको निर्वाणा मिल जाएगा। मतलब आप ये जीवन मरण के चक्र से मुक्त हो जाओगे, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है कि वो जो है बुद्धा जो है तो कुशीनगर, कुशीनारा, सॉरी, ठीक है, कुशीनारा में उनकी आ, कह सकते हैं निर्वाणा उन्हें मिलता है। क्लियर हुआ? तो अब उनकी टीचिंग्स क्या है ये समझो, टीचिंग्स क्या है ये समझना आपको, जैसे ये ध्यान रखना। और जैसे बोध गया यहाँ बिहार में, सारनाथ या वाराणसी के पास में, ठीक। तो अब उनकी टीचिंग्स क्या है आपको ये समझना है। टीचिंग्स मतलब उन्होंने क्या शिक्षा दी, क्योंकि देखो इंसान है आज, कल होगा, कल परसों नहीं होगा, इस तरह से, ठीक है। लेकिन अगर हमें देखना है, अब आप किसी भी रिलीजन में चले जाओ, जैसे आप कृष्ण हिंदुइज्म में देखते हो तो आपको क्या मिल जाएंगे, जैसे हिंदुइज्म में भगवान श्री कृष्ण को मानते हैं, ठीक है, भगवान श्री राम को मानते हैं। आप जैसे बुद्धिज्म में चले गए गौतम बुद्ध को मानते हैं, जैनिज्म में आप महावीर जी को मानते हो, ठीक है। वैसे आप सिखिज्म में चले जाओ तो अलग अलग जो गुरु हुए हैं, ठीक है, तो अलग अलग गुरु में गुरु गोविंद सिंह, गुरु नानक देव। तो अब ये क्या है, ये जैसे देखा जाए प्रैक्टिकली तो इंसान बन के दुनिया में आए। और अब इन्हें भगवान क्यों बोलते हैं? क्योंकि इन्होंने जो हमें सिखा के गए हैं, इनके आइडियाज ने इन्हें भगवान बनाया है। आ गए समझ में? तो आपके विचार मायने रखते हैं, आप बिल्कुल मायने नहीं रखते हो। मैं बिल्कुल मायने नहीं रखता हूं, मेरे विचार मायने रखते हैं। मैं आज हूं कल नहीं रहूंगा, आप आज हो कल नहीं रहोगे। सारे देवी देवता जो आप देख रहे हो तो एक समय पे धरती पे जब आए थे तो उन्होंने जो विचार देके गए ना, जो शिक्षा देके गए, वो ज्यादा मायने रखता है। तो वैसे अगर आप देखोगे क्या कि इनकी क्या टीचिंग्स थी, स्टोरी ऑफ बुद्धा में एक टॉपिक में आप जैसे देखोगे कि बहुत इन्फ्लुएंस रहा इनके बाद में एक रिलीजन चालू हुआ, तो इनकी टीचिंग्स क्या थी आखिर, ठीक है। तो the Buddha, the Buddha taught that life is full of suffering and unhappiness. इन्होंने सीधी सी सिंपल सी सटीक सी चीज क्या बोली कि ये जीवन है ना, ये जीवन में बहुत समस्याएं हैं, ठीक है। It is full of sufferings and unhappiness. आप ये मत सोचो जीवन बहुत अच्छा है, आप पैदा हुए हो, ठीक है, आपको खाना खाना है, खाना नहीं मिलेगा, पेट दुखेगा, समस्या है, ठीक है, आपको पढ़ना है, <laughs> सबसे बड़ी समस्या ये हो गई है। तो the life is full of suffering and unhappiness, ठीक है। और क्यों है ये सफरिंग और अनहैप्पीनेस पता है? वो है सिर्फ और सिर्फ हमारी डिजायर्स, हमारी, अ, अ, क्रेविंग के कारण। हमारी डिजायर्स, हमारी क्रेविंग क्या है? तो जैसे मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं। कार जा रही है रोड पे से, ठीक है, आपने देखा यार बड़ी अच्छी कार है, फॉर्च्यूनर है, बढ़िया लग रही है मुझे तो, ठीक है। तो अब आप क्या होता है, आपकी डिजायर आपके अंदर जागी और उस डिजायर के कारण अब आपके पास अगर कार नहीं है वो, तो आप रात में सोओगे, सोने से पहले आपका मन दुखी होगा कि काश मेरे पास वो कार होती, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, हम ये देख रहे हैं कि हमारी डिजायर्स और हमारी क्रेविंग्स के कारण क्या हो रहा है, हम सफर, सफर कर रहे हैं, ठीक है, हम अनहैप्पी हैं। आए ना समझ में? हम अनहैप्पी क्यों होते हैं? क्योंकि जब हम कुछ चाहते हैं वो नहीं मिल पाता, हमारी डिजायर फुलफिल नहीं हो पाती है। और यही गौतम बुद्ध भी कहते हैं। क्या कहते हैं बुद्धा? ये बताते हैं कि life is full of sorrows and unhappiness, ठीक है, it is because of our craving and desires. और ये हमारी जो डिजायर्स हैं तो which often can not be fulfilled, और अधिकतर जो ऐसी डिजायर्स भी होती है जो हम कभी फुलफिल नहीं कर पाते। अब मेरी एक इच्छा ये भी है कि चांद पर जाऊं, ठीक है, पता नहीं जाएंगे कि नहीं जाएंगे, लेकिन अगर वो पूरी नहीं हो पाती तो क्या है, वो तो सिर्फ डिजायर ही रह गई है। और जो गारं-, मतलब गारंटी नहीं कि वो डिजायर पूरी होगी, तो which often can not be fulfilled. आ गया समझ में? तो इस सेंस में बुद्धा क्या कहते हैं, the Buddha describe this as thirst और तन्हा, ठीक है। तो ये तृष्णा, तृणा, तृणा कहते हैं इसको, मतलब क्या है कि आपकी डिजायर जो है ना, थ्रस्ट जो है आपकी, एक तरह से आपकी जो प्यास है, ये प्यास ही सारे दुख का कारण है, ठीक है। इस डिजायर को उन्होंने क्या कहा, थर्स्ट या फिर तना कहा, ठीक है। तो अब क्या होता है, He, he taught, he taught that this constant craving could be removed by following moderation in everything. अब उन्होंने बोला देखो ये तो समस्या हो गई है, अब डॉक्टर के पास गए, आपने डॉक्टर को बताया कि ये, ये परेशानी है, अब परेशानी का समाधान क्या है, तो इंजेक्शन लगा देंगे आपको। तो उसी तरह से गौतम बुद्ध अपनी टीचिंग्स में क्या कहते हैं कि ये सब कुछ भ्रम है दुनिया में जो भी आप देख रहे हो, ठीक है, ये सब कुछ क्या है, एक तरह से ये सोरोनेस अनहैप्पीनेस का कारण है, ठीक है। और ये कारण इसलिए क्योंकि आप उसे डिजायर करते हो, आपको क्रेविंग होती है उस चीज के लिए, जो आपके लिए क्या है, एक तरह से थर्स्ट है, बस आपके एक तना है। तो उससे ऊपर कैसे आना है, तो वो सिखाते हैं कि ये जो कांस्टेंट क्रेविंग होती है, डिजायर होती है ना आपको किसी भी चीज को पा लेने की, उसको आप खत्म कर सकते हो, उसको ओवरकम कर सकते हो by following the moderation in everything, middle path, moderation in everything. और इन्होंने खुद अपने एक्सपीरियंस से सीखा।
अपने एक्सपीरियंस से कैसे सीखा? तो मैंने आपको बताया उन्होंने घर वर छोड़ के बहुत घनघोर तपस्या की, ठीक है, पिनैक किया, बहुत आ, क्या कहते हैं साधना की, मेडिटेशन किया, खाना पीना सब छोड़ दिया, कुछ नहीं मिला उन्हें, ठीक है। अगर कुछ नहीं भी करते तो भी कुछ नहीं मिलता। तो उन्होंने बोला कि एक्सट्रीम्स में किसी भी चीज के मत जाओ, आप मिडिल पाथ को फॉलो करो, ठीक है। तो मिडिल पाथ, मध्यम आ, कह सकते हैं मार्ग का उन्होंने क्या दिया, संदेश दिया। अष्टांगिक एट फोल्ड पाथ बताए उन्होंने, जिसमें उन्होंने बोला कि आप सही देखो, सही करो, ठीक है, एक राइट माइंडफुलनेस रखो, आप सही स्पीच दो, राइट स्पीच, इन सारी चीजों से मतलब उन्होंने एट पॉइंट्स ऐसे बताए जो आपको क्या करना चाहिए, फॉलो करना चाहिए, ठीक है। और वो मॉडरेशन होना चाहिए, फॉलोइंग मॉडरेशन इन एवरीथिंग, मतलब बीच का मध्यम पाथ अपनाओ, ठीक है, ज्यादा एक्सट्रीम में मत जाओ। और आप अपने आप क्या हो जाओगे कि सांसारिक मोहमाया जो है ना, ये दुनिया भर की जो क्या है आपको ऐसी चीजें जो आपको बांध के रखी हुई है, आपकी डिजायर जो, वो आप अपने आप कम करते चले जाओगे, आपको निर्वाणा मिल जाएगा, ठीक है। तो वहीं पर जैसा आप, हाँ, ये सारनाथ मैंने आपको बताया था ना, सारनाथ में उन्होंने पहला लेक्चर दिया, तो ये मैं आपको समझाऊंगा कैसे उन्होंने बोला, मतलब मॉडरेशन पाथ क्या है, ये मैंने बता दिया आपको कि बीच का मध्यम पाथ फॉलो करते हुए चलना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे आप एक चीज देख लो, ये सारनाथ जो है, तो सारनाथ में ऐसा स्तूप बनवाया, मतलब उन्होंने पहली बार अपने यहाँ वो दी थी सरमन, तो बाद में ऐसे ऐसे फॉलोअर्स आए जो बुद्धा की टीचिंग को फॉलो करते हैं, ठीक है, बड़े बड़े फॉलोवर्स आए, ठीक है। तो वो मगध वाला जो एम्पायर है वहीं पे फॉलोवर थे। और चलो एक हिंट दे दिया मैंने, तो आप मुझे बताएंगे कि किसने बनवाया था सारनाथ स्तूप, ठीक है। द स्तूपा एट सारनाथ, ठीक है, this building known as stupa was built to mark the place where the Buddha first taught his message, ठीक है। You will learn more about stupa in chapter 11। तो लास्ट में जो चैप्टर पढ़ेंगे उसमें और जानने को मिलेगा हमें स्तूपा के बारे में, देखेंगे क्या क्या बिल्डिंग्स वगैरह के क्या सिग्निफिकेंस है। बाकी अगर आप अभी मुझे बता सकते हो कि सारनाथ में जो स्तूप है वो किसने बनवाया है तो बहुत बढ़िया होगा, ठीक है। एक होमवर्क हो गया आपका कमेंट सेक्शन में, क्लियर है। तो आप देखो उनकी टीचिंग्स में और क्या क्या चीजें थी। He also he also taught people to be kind and to respect the lives of others including animals, ठीक है। तो नॉन वायलेंस की बात करते हैं, जैसे यहाँ पे क्या बोलते हैं वो कि हमें रिस्पेक्ट करना है हर इंडिविजुअल की, ठीक है, चाहे वो जानवर हो, छोटा सा कीड़ा हो, उसकी भी रिस्पेक्ट करना हो। तो देखो ये रिलीजन जो है ना, ये रिलीजन मैं आपको बता रहा हूं कि उस समय की सोसाइटी के सिस्टम से अलग थे। उस समय पे क्या है, सेक्रीफाइस वाला सिस्टम चलता था, तो एनिमल्स को क्या कर दिया जाता, सेक्रीफाइस कर दे दिया जाता था, बलि दे दी जाती थी, ठीक है। तो अब क्या है कि इन्होंने देखा, क्वेश्चंस उठे कि क्या किसी बेजुबा इंसान की, बेजुबा इंसान नहीं, बेजुबा जान से, जानवर की बलि दे देने से आपकी सारी समस्याएं समाप्त हो जाएगी? तो नहीं, समाप्त नहीं हो जाएगी। तो उन्होंने बोला कि ये चीजें गलत हैं, ठीक है। उस तरह से क्या है, उन्होंने बोला he also taught people to be kind and to respect the lives of others including animals, ठीक है, एनिमल्स की भी रिस्पेक्ट की जाना चाहिए। He believe that the result of our action, मतलब हमारे जो एक्शन है, जिन्हें उन्होंने क्या कहा, कर्म कहा, ठीक है। तो आज हम बोलते हैं ना कि कर्म अच्छे करो, कर्म तेरे अच्छे हैं तो किस्मत तेरी दासी है, इरादे तेरे नेक है तो घर में मथुरा काशी है। तो उस तरह से उन्होंने बोला कि आपको किस चीज पे बिलीव रखना है, आपको बिलीव रखना है बस अपने काम में, आप काम सही कर रहे हो मतलब सब सही हो रहा है, ठीक है, सब चंगासी। तो उसी तरह से क्या होता है, he believe that the Results of our action, अपने जो कर्म होते हैं वही क्या हमें हमारी इस लाइफ में रिजल्ट देते हैं, और हमारी लाइफ के बाद में भी अगर आप इस चीज में विश्वास रखते हो कि हाँ मरने के बाद में भी कुछ जीवन होता है, ठीक है, तो हर जगह क्या है कि आपके कर्म ही, तो जैसे बोलते हैं ना पाप पुण्य, तो देखो आज जो आप रिलीजन देखते हो वो इवॉल्व हुआ इन सारी टीचिंग से, ठीक है, ये ह्यूमनिस्टिक टीचिंग्स हैं, तो वो फोकस करते हैं किस पे, कर्म पे, कर्म मार्ग, मार्ग की बात करते हैं वो कि आपके काम सही रखना है। यही चीज आप जैसे देखोगे तो आगे भी क्या होगा, जो इस समय पे जो दूसरे दूसरे आइडियाज आए, जैसे जैनिज्म को भी हम पढ़ेंगे, ठीक है, उपनिषद को पढ़ेंगे, तो सभी लोग कर्म पे विश्वास रखते हैं, बोलते हैं कि काम सही करो बस, ठीक है। फिर क्या है, These teachings of Buddha were taught in the language of ordinary people. अच्छा, अब आपको एक चीज ये समझना होगी कि बुद्धिज्म पॉपुलर हुआ उस समय पे, क्यों पॉपुलर हुआ? तो ये जो टीचिंग्स थी, जो मैंने आपको अभी पूरी कहानी बताई, तो these teachings of Buddha were taught in the language of ordinary people. जो आम जनता होती थी ना, आम जनता की भाषा जो थी, जैसे उस समय में प्राकृत चलती थी, तो प्राकृत में बताया गया, संस्कृत में नहीं था, क्योंकि देखो संस्कृत में संस्कृत कौन पढ़ता, फिर वही अपर स्ट्रेटा जो हो गया सोसाइटी का, ब्राह्मण जो हो गए, ठीक है, तो एक वर्ण ही संस्कृत जानता था, तो वही क्या करते, संस्कृत को अपने हिसाब से बताते थे और बाकी लोगों को उनको बस फॉलो करना था। अब जब बुद्धा ने अपने संदेश लो, लोकल लैंग्वेज में, ठीक है, प्राकृत में दिया, तो उससे हुआ क्या, एनालाइज करना, उससे हुआ यह कि बहुत सारे लोगों ने इनके आइडियाज को समझा, फॉलो किया, बुद्धिज्म उस समय बहुत फ्लरिश हुआ। और सिर्फ इंडिया में नहीं, आप जैसे देखोगे आज बुद्धिज्म ऐसा लगता है originally Buddhism Tibet, China, Nepal, ये इन सारी कंट्री का एक रिलीजन होगा, लेकिन वो ओरिजिनेट जैसे होगा इंडिया में फ्लरिश हुआ, इंडिया से फिर वो और पूरा इंडोनेशिया वगैरह उधर सब कुछ फैलता चले गया साउथ ईस्ट वाले रीजन में, ठीक है। तो वो वो आज बुद्धिज्म को फॉलो करते हैं, ठीक है। बुद्धिज्म इंडिया से फ्लरिश होते हुए निकला है। और तो इंडिया इस सेंस में देखोगे आप कितने सारे धर्मों को समाये हुए हैं, ठीक है। हमारी पुण्य भूमि जो है वो कितने सारे धर्मों को समाये हुए हैं, जैनिज्म, बुद्धिज्म, हिंदुइज्म, इस्लाम, सब कुछ जैसे आप देखोगे तो यहाँ पे आके फ्लरिश हुआ है, ठीक है। तो जो लोग बोलते हैं कि सेक्युलर नहीं है इंडिया, इंडिया में इंटॉलरेंस, मतलब इंटॉलरेंट हो गया इंडिया, तो वो कैसे बोल सकते हैं बताओ, कितने सारे धर्म हमारे धर्म देश से निकले हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें नहीं उनकी टीचिंग्स रही। और लास्ट में एक और चीज जो बहुत मजेदार लिखी है आपकी बुक में, वो क्या है, he also encouraged people to think for themselves rather than to simply accept what he said, ठीक है। ये पॉइंट समझ लो, सारी चीजें समझ में आ जाएगी। उन्होंने क्या कहा पता है लोगों से, उन्होंने सिंपल सी चीज एक बोली कि मैं जो बोल रहा हूं वो मत फॉलो करो, ठीक है। अब ऐसे टीचर होते हैं कोई, मैं आपसे बोल दूंगा मैं जो बोल रहा हूं मत फॉलो करो, तो आप बोलोगे सर फिर बोल क्यों रहे हो, लेकिन उन्होंने बताया कि मैंने अपनी टीचिंग्स दी आपको, ठीक है, मैंने जो मैंने सीखा, जो मुझे एनलाइटमेंट मिला, ठीक है, वो मैंने आपको सिखा दिया, वो मैंने आपको बता दिया, ठीक। अब ये आपको अपनी सोच से फॉलो करना है। अब आप बोलोगे सर इसे एक्सप्लेन कर दो तो बहुत अच्छा होगा। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, ठीक है, ये एग्जांपल स्टोरी आपकी बुक में भी है, ठीक है, तो इस स्टोरी को आप भी देखेंगे, स्टोरी ऑफ किसा गौतमी, किसा गौतमी, ठीक है, उनकी एक स्टोरी बताई गई है। किसा गौतमी क्या होता है कि, और ये बहुत फेमस स्टोरी है, ठीक है, इसे समझना कि एक बार क्या होता है, एक लेडी थी, एक वुमेन थी जिनका नाम था किशा गौतमी, उनके बेटे की मृत्यु हो जाती है, ठीक है, बेटे की डेथ हो जाती है। अब वो क्या होती है, बड़ा शोक मनाती है कि मृत्यु हो गई इसकी, ये सारी चीजें हो गई है, ठीक है। तो अब देखो गौतम बुद्धा की टीचिंग क्या है, गौतम बुद्धा की टीचिंग सीधी सी बात है कि जीवन और मरण ये तो क्या है, इस संसार का चक्र है, चलता रहेगा। आपको ये देखना है कि आप इस जीवन मरण से बाहर कैसे निकलते हो, और ये परमानेंट है। आज, ठीक है, आज आप पैदा हुए हो, आज आप बच्चे हो, कल को आप जवान हो जाओगे, ठीक है, आ, कल जवान हो जाओगे, आपकी शादी हो जाएगी, सारा सब कुछ होगा। और ये भी तय है कि एक दिन आपको मरना भी है, ऐसा भी नहीं कि कोई परमानेंट आया है, बस काम अच्छे कर जाओ, वही वाली बात है, ठीक है। तो उस तरह से क्या होता है, ये बुद्धा ने सिखाया, लेकिन बुद्धा ने ये भी बोला कि जो मैं सिखा रहा हूं उसे मत फॉलो करो, खुद अपने आप क्या करो, ठीक है, people, he encourage people to think for themselves, ठीक है, खुद से सोचो आपकी ये सही बात है कि नहीं है। तो अब स्टोरी पर अगर जैसे हम आते हैं तो किसा गौतमी जो है, किसा गौतमी क्या करती है, किसा गौतमी बच्चे की डेथ हो जाती है तो वो बड़ा परेशान होती है। उस परेशानी के चलते क्या होता है, वो जगह जगह जाती है, बोलती है कि मेरे बेटा कहीं से ठीक हो जाए। तो फिर क्या होता है, फिर अल्टीमेटली ये होता है कि वो पूरे बाजार में, शहर में घूम रही है, तो कोई एक इंसान रहता है, कोई एक इंसान क्या करता है, उन्हें बोलता है कि चलो आप गौतम बुद्धा के पास चलो, ठीक है, गौतम बुद्धा जो है तो आपकी परेशानी का समाधान निकाल देंगे, ठीक है। अगर यहाँ पे विजिबल नहीं है तो आप आपकी बुक में देखेंगे स्टोरी लिखी हुई है पूरी, मैं आपको क्रक्स बताता जा रहा हूँ। तो बुद्धा ने देखा कि बड़ी परेशान हो रही है महिला, ठीक है, किशा गौतमी बहुत परेशान हो रही है। उन्होंने क्या कहा, ठीक है मैं आपके बेटे को ठीक कर दूंगा। बड़ी खुश हो गई वो, ठीक है। बुद्धा क्या कहते हैं, bring me a handful of mustard seeds and I will bring your child back to life. आप मुझे एक मुट्ठी क्या ला दो, एक बाउल क्या ला दो, राई ला दो, राई, राई मतलब हाँ कहीं कहीं सरसों कहते हैं जैसे नॉर्थ इंडिया में, ठीक है। तो एक मुट्ठी सरसों ला दो, मस्टर्ड ला दो, क्लियर है। तो bring me a handful of mustard seeds. तो महिला खुश हो गई कि यार राई लाना कहीं से भी ला देंगे, सरसों ही तो लाना है। लेकिन बुद्धा एक कंडीशन लगा देते, बोलते कंडीशन अप्लाइड, ठीक है, इस ऑफर पे कंडीशन अप्लाइड है। क्या बोलते हैं वो, ठीक है। तो वो किसा गौतमी से क्या कहते हैं, किसा गौतमी से कहते हैं the seeds must come from the house of a family where nobody has died, ठीक है। आप ऐसे घर से मुझे मस्टर्ड सीड ला के देना जहां पे कभी किसी की मृत्यु नहीं होगी हुई हो जिस घर में, ठीक है। चलो किसा गौतमी बोला ठीक है, देखती हूँ किसी ना किसी घर में तो ऐसा होगा जहां किसी की मृत्यु नहीं होगी। अब जब वो घर घर जाती है, पूछती है कि क्या आपके यहाँ कभी किसी की मृत्यु हुई है, क्या आपके यहाँ कभी किसी की मृत्यु हुई है, तो सब बोलते हैं हम राई तो दे देंगे, लेकिन हमारे यहाँ तो हमारे पिताजी की मृत्यु हुई थी, हमारी माताजी की मृत्यु हुई थी, ठीक है, हमारा बेटा मरा है, हमारा वाइफ हस्बैंड जो भी है, ठीक है, किसी ना किसी की डेथ हुई ही है, कभी ना कभी तो हुई होगी, हर इंसान की हुई है। आप खुद उठा के देखना एक मिनट आपके घर में, ठीक है, कभी ना कभी किसी ना किसी की डेथ हुई है। जैसे जन्म होता है वैसे मरण भी होता है। तो किसा गौतमी आखिरकार घूम फिर के वापस आती बुद्धा के पास में और वो समझ जाती है अपने आप, ठीक है। तो अब सवाल ये होता है, what was the Buddha trying to teach the sorrowing mother, ठीक है। तो ये जो दुखियारी मां थी उसको बुद्धा इस स्टोरी के थ्रू क्या सिखाना चाह रहे थे। देखो बुद्धा ने बोल दिया कि मैंने तो बताया आपको कि जीवन मरण चलता रहेगा, आपको खुद सीखना है। वो खुद सीख गई है। क्या, जब उसने घर घर जाकर राई मांगी और राई तो देने को लोग तैयार थे, लेकिन ला, लास्ट में लोग क्या बोलते हैं, सरसों तो दे देंगे, लेकिन हमारे यहाँ तो डेथ हुई है। मतलब क्या है कि ऐसा कोई नहीं है दुनिया में जिसने कभी डेथ नहीं देखी हो। तो डेथ तो क्या है, लाइफ का एक पार्ट है, ठीक है, डेथ लाइफ का एक पार्ट है, और इसी मैसेज को बुद्धा ने बताया, ठीक है। तो ये उनकी टीचिंग्स थी। देखो ये लेक्चर लेंदी हुआ बच्चों, लेकिन समझो कितना सिग्निफिकेंट लेक्चर है। आपको बुद्धिज्म, बुद्धा की टीचिंग्स, बुद्धा की फिलोसॉफी, ठीक है, एक बैकग्राउंड, वो सारी चीजें मैंने आपको बताई है, समझाई है, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक में हम क्या करेंगे, नेक्स्ट टॉपिक में हम उपनिषद के बारे में पढ़ेंगे, ठीक। देखो सीक्वेंस में चल रहे हैं, वैसे तो जैनिज्म बुद्धिज्म एक साथ पढ़ना था, लेकिन हम जैसा बुक में एनसीईआरटी टॉपिक्स दिए वैसे पढ़ते चल रहे हैं। तो अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको उपनिषद के बारे में बताऊंगा कि उपनिषद क्या है, ठीक है, उनका क्या सिग्निफिकेंस है, ये जो चैप्टर की थीम है हमारी न्यू आइडियाज वाली, new new questions new ideas, उससे कैसे रिलेट करेंगे, वो सारा सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं। आशा करता हूं यहां तक चीजें समझ में आई हैं। Magnet Brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक, ठीक है, अभी सिक्स्थ में हो ना, तो आपके जूनियर्स को भी बताना है, आपके सीनियर्स को भी बताना है, और आप खुद भी seventh eighth ninth tenth eleventh twelfth, हो सकता है उसके बाद में आप ग्रेजुएशन भी यहीं से कर लोगे, ठीक है। तो ये सारी चीजें क्या कर सकते हैं आप, सारी चीजें फोर्थ से ट्वेल्थ तक के वीडियो लेक्चर्स इसी तरह से हमारे चैनल पर देख सकते हैं, ठीक है, यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं, वेबसाइट पर देख सकते हैं। ये सारे video lectures free of cost available है। जी हाँ, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम उपनिषद के बारे में पढ़ेंगे, जो आपका अगला टॉपिक है। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया, चैप्टर की थीम से कनेक्ट करवाया कि किस तरह से नए नए थिंकर्स आए, उन्होंने नए नए सवाल उठाए, उन्होंने नए नए आइडियाज दिए, ठीक है। तो जो लेटर वैदिक पीरियड था, जो महाजनपद वाला टाइम पीरियड था, ट्रांजिशन हो रहा था, तो वहां पे सिर्फ पॉलिटिकल डेवलपमेंट नहीं हो रहा था, पॉलिटिकल डेवलपमेंट के साथ साथ क्या हो रहा था, फिलोसॉफिकल डेवलपमेंट, नए आइडियाज, नए क्वेश्चंस, इन सारी चीजों का भी क्या हो रहा था, डेवलपमेंट हो रहा था, रिलीजियस आइडियाज का डेवलपमेंट हो रहा था। वही सारी चीजें हम क्या कर रहे हैं, इनलाइन पढ़ते चल रहे हैं। मैंने आपको बुद्धिज्म के बारे में बताया, अब हम उपनिषद के बारे में भी कुछ पढ़ेंगे। उपनिषद क्या होते हैं, सबसे पहला सवाल। देखो, आपको चीजों को किताब तक सीमित नहीं रखना है, कंसेप्ट समझ में आना चाहिए पूरा, चाहे वो किताब के बाहर से आए, अंदर से आए, किधर से भी आए, ठीक है। तो देखो समझना क्या चीज है कि उपनिषद जो है, उपनिषद क्या है, उपनिषद एक तरह का मतलब बुक्स है। जैसे आपने वैदिक टेक्स्ट में क्या देखा, आपने अभी तक चार किताबें पढ़ी, ठीक है, चार वेद के बारे में जाना, कौन कौन से चार वेद है, कमेंट सेक्शन में नाम बताओगे आप। तो उन चार वेद के अलावा भी और भी कुछ लिखा गया था, बहुत कुछ लिखा गया था। जैसे बुद्धिज्म फ्लरिश हो रहा था तो बहुत सारी बुद्धिस्ट लिटरेचर देखने को मिलेगी आपको, बहुत सारा आ, आ, मतलब जैनिज्म से रिलेटेड लिटरेचर देखने को मिलेगा। अभी जैनिज्म पढ़ेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। तो लिटरेरी मटेरियल आ रहा था बहुत सारा उस समय पे भी, ठीक है। और उन्हीं लिटरेरी मटेरियल में, उन्हीं बुक्स में एड ऑन क्या होते हैं, उपनिषद होते हैं। जो उपनिषद क्या करते हैं, आ, मतलब कह सकते हैं वैदिक टेक्स्ट से, लेटर वैदिक टेक्स्ट से जुड़े हुए हैं। वे, आ, वैदिक टाइम पीरियड जो था जब खत्म हो रहा था, वैदिक एज, ठीक है, आ, जब पॉलिटिकल फॉर्मेशन और बढ़ता जा रहा था, महाजनपद और बढ़ते जा रहे थे, तो उस समय पे क्या होता है, उपनिषद लिखना चालू किए गए और उपनिषद लिखे गए, बहुत काफी लंबे समय तक लिखे गए उपनिषद। अब आप बोलोगे उपनिषद लिखने वाले कौन, तो लिखने वाले सेंट्स ही थे, ठीक है। तो उन्होंने अब उपनिषद में ऐसा क्या अलग लिख दिया सर, तो अब जरा समझो सारी चीजों को। उपनिषद का जैसे लिटरल मीनिंग अगर मतलब उपनिषद का लिटरल मीनिंग अभी समझाऊंगा, उसके पहले उपनिषद को वेदांत भी कहा जाता है, ठीक है। वेदांत क्यों कहा जाता है? देखो वेदांत मतलब end to Vedas. End to Vedas क्या होता है कि उपनिषद जो लिखे गए तो चारों वेद के बाद में लिखे गए, चारों वेद के बाद में लिखे गए। और कंटेंट क्या था, तो वेद जो थे ना, वेद क्या थे, टिपिकल आप जैसे देखेंगे वैदिक संस्कृत में जो कि टफ थी। और उसके बाद में दूसरी चीज क्या है कि वो अपर स्ट्रेटा जो था, ब्राह्मण थे जो, ठीक है, वर्ण सिस्टम बना दिया था ना, तो ब्राह्मण ब्राह्मण जो थे, तो ब्राह्मण्स के द्वारा क्या है, डोमिनेशन थी और उनके द्वारा इंटरप्रेट किया जाता वेदास को, वेदों को समझना आम जनता के लिए आसान नहीं था, ठीक है। तो अब वेदों का जो सार था, ठीक, उसको और सिंप्लीफाइड वे में उसे नए क्वेश्चंस के साथ, नए आइडियाज के साथ लिखने का काम किया किसने, उन्हें नए क्वेश्चंस नए आइडियाज के साथ में लिखने का काम सेंट्स ने किया और वो उस तरह से फिर क्या उपनिषद लिखे गए। तो उपनिषद क्या कह सकते हैं, लेटर वैदिक टेक्स्ट हैं जो कहीं ना कहीं वेदों को और सिंप्लीफाइड वे में नए क्वेश्चंस, नए डायमेंशन, नए इंटरप्रिटेशन के साथ देते हैं। देखो नए इंटरप्रिटेशन की जरूरत क्यों पड़ी मैं समझाता हूं आपको। तो क्या होता है, जो लेटर वैदिक टेक्स्ट रहा ये पूरा उपनिषद वाला, तो इसमें some thinkers try to find out answer to difficult questions. Difficult questions कौन से जो आपके एग्जाम में आते हैं वो नहीं, ठीक है। यहां पे क्या है, यहां पे किस चीज की बात हो रही है कि जैसे आपने किताब पढ़ी, मान लो आपने एनसीईआरटी की बुक पढ़ी, अब आपकी बुक पढ़ने के बाद में ऐसा भी होता है ना कभी कभी हम बुक पढ़ते हैं और हमारे मन में कुछ सवाल आते हैं, तो वैसे ही वेद लिखे गए, वेद पढ़े गए, वेद पढ़ने के बाद में लोगों के मन में जो थिंकर्स थे उनके मन में सवाल आए कि ऐसा तो ऐसा क्यों। और जब सवाल आया तो आदमी क्या करता है, उस सवाल मतलब सवाल को खुरेचना चालू करता है, ठीक है, उस सवाल की जो बाल की खाल निकालना चालू करता है, तो वो नए नए डायमेंशंस देखता है, नए नए इंटरप्रिटेशंस देखता है। एक चीज मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत जरूरी बता रहा हूं, इस बात को है ना गांठ बांध के जीवन भर ध्यान रखना, क्या सवाल जरूर करो, हर चीज पे सवाल जरूर करो। मतलब जहां आपको डाउट लग रहा है, आप अगर वो सवाल को लेकर ऐसे बैठ गए कि ठीक है यार है तो है, ठीक है, तो दिक्कत क्या हो जाएगी उस समय के लिए तो आपको ऐसा लगेगा चलो आगे बढ़ते हैं, लेकिन वो फिर आगे जीवन में आपको दिक्कत देगा। सवाल करना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। तो वैसे क्या होता है कि यहां पे भी उपनिषद कैसे डेवलप हुए, जब लोगों ने सवाल किया, ठीक, तो some thinkers try to find out answer to difficult questions. जैसे डिफिकल्ट क्वेश्चंस क्या है, लाइफ आफ्टर डेथ, क्या जीवन के बाद में भी, मतलब मृत्यु के बाद में भी कोई जीवन होता है, मृत्यु क्या है, जीवन क्या है, इस तरह के सवाल जो थे, ठीक, जहां जिस चीज की क्लैरिटी उन्हें वेदास में नहीं मिली होगी उस चीज को और ढूंढने के लिए उन्होंने सेंट्स के साथ डिस्कशन, ये सारी चीजें अपने अपने इंटरप्रिटेशंस, अपने अपनी बातों को रखा गया होगा उपनिषद में, ठीक। और सवाल जैसे वाई टू परफॉर्म सेक्रीफाइस, अब वेद में सेक्रीफाइस के बारे में बताया गया, तो सेक्रीफाइस क्यों परफॉर्म करना है, क्या सिग्निफिकेंस है, ठीक है, वो सारी चीजें आपको, मतलब ऐसे जब सवाल उठे मन में ना कि is there something permanent in this universe that would last even after death, क्या कुछ मतलब क्या हो रहा है, हर इंसान जन्म लेता है, हर इंसान मरता है, ये साइकिल तो चलता रहता है, क्या कुछ परमानेंट भी है, हम क्यों आते हैं इस धरती पे, इस तरह के जो सवाल थे, तो उन सवालों की तलाश में लोगों ने क्या किया, अपने अंदर झांकना चालू किया, ठीक है, अपने विचारों से विकसित होना चालू किया। तो these thinkers talked on आत्मा एंड ब्रह्मा, ठीक है। अब क्या होता है, तो इन थिंकर्स ने आत्मा, ब्रह्मा, इन सारे मुद्दों पे बात करना चालू किया। आत्मा मतलब क्या? इंडिविजुअल सोल। जैसे हर इंसान के अंदर आत्मा होती ना, जिससे कभी कभी हम डर जाते हैं कि आत्मा आ जाएगी, भूत आ जाएंगे, वैसी वाली नहीं। मतलब आपका शरीर है वो शरीर है, लेकिन आपके शरीर को शरीर बनाए रखा किसने? आपकी आत्मा ने। तो आत्मा है जब तक शरीर में प्राण रहते हैं, ऐसा सुना है हमने। तो उस सेंस में क्या है कि उन्होंने आत्मा की बात करी कि हर इंडिविजुअल के अंदर एक आत्मा है, ठीक है। उन्होंने ब्रह्मा की बात करी। ब्रह्मा की बात मतलब कि उन्होंने बोला एक सुप्रीम सोल भी है, ठीक है, मतलब एक ऐसी भी आत्मा है जो हम सारी आत्माओं को संभाल के रखी हुई है। तो उस सेंस में they believe that, they believe that ultimately both atma and Brahma were one, ठीक है। दोनों में उन्होंने क्या बोला कि दोनों ही एक है। हमारा ये जो, जैसे आप बुद्धिज्म के बारे में भी पढ़ के आए पिछले चैप्टर में, उन्होंने क्या बोला कि लाइफ और डेथ का ये जो साइकिल है, इसका अल्टीमेट एम ये होना चाहिए कि वो जो परमात्मा है उसमें हमारी आत्मा जाके मिल जाए, ये दोनों आत्मा एक ही है, ठीक है। तो ब्रह्मा और आत्मा एक ही है। अब ये जो फिलोसफीज है ना, ये फिलोसफीज बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? तो सुनो, जैसे आप सेवंथ क्लास में जाओगे तब पढ़ोगे आप इनके बारे में और अलग अलग फिलोसफीज, अलग अलग स्कूल ऑफ थॉट्स के बारे में थोड़ा सा पढ़ोगे हिस्ट्री में। बाकी जो कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं तो भैया आपके लिए ये क्या हो जाती है, इंपॉर्टेंट हो जाती है, यहां से क्वेश्चन बनते हैं, क्लियर है। तो इन्हें ध्यान रखना है, आ, इनके बारे में और रिसर्च करना है आपको, ठीक। फिर अब जैसे हम देखें तो these ideas were recorded in Upanishad. तो जिस तरह से इन्होंने कुछ क्वेश्चंस उनके मन में आए, उन क्वेश्चंस के ऊपर जब डिस्कशन किया होगा, ये आइडियाज जब रिकॉर्ड के आंसर्स मिले होंगे, तो उन आंसर्स को उन्होंने कहां रिकॉर्ड किया? उपनिषद में। और इस तरह से उपनिषद टेक्स्ट बन के आए। उपनिषद का मीनिंग क्या होता है? देखो अब लिटरल मीनिंग पे जाए, उपनिषद, उपनिषद का मतलब क्या होता है? उपा का मतलब, जैसे अगर आप समझेंगे यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज बताने वाला था मैं आपको, हाँ, नियर डाउन एंड सिट। तो उपा मतलब कि पास आके, नी मतलब बैठो, ठीक है, डाउन, डाउन और शद मतलब होता है बैठो, तो पास आकर बैठो, अप्रोचिंग एंड सिटिंग नियर, ये होता है उपनिषद, ठीक है। अब कौन किसके पास जाके बैठ रहा है सर? तो यहाँ पे सिंपल सी चीजें बताई गई है कि अगर ज्ञान लेना है तो आपको गुरु के पास आके बैठना पड़ेगा। और इसी सेंस में क्या है कि ये जो टेक्स्ट है, ठीक है, उपनिषद टेक्स्ट जो है, तो Upanishad the text contain conversations between teacher and student. तो उपनिषद जो है तो टीचर और स्टूडेंट के बीच के कन्वर्सेशन की बात है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, डाउट सॉल्विंग सेशन चलता है एक तरह से कि टीचर ने बता दिया, टीचर ने बताया, लेकिन जो शिष्य है, ठीक है, जो स्टूडेंट्स है, तो वो कन्वर्सेशन करते हैं टीचर से और अपनी जो क्वेरीज हैं, जो क्वेश्चंस हैं लाइफ से रिलेटेड, ठीक है, डेथ से रिलेटेड, उन्हें क्लियर करते हैं। तो इस तरह से उपनिषद में क्या है, आप देखोगे तो कन्वर्सेशन के फॉर्म में आपको टेक्स्ट देखने को मिलेंगे। Ideas were presented through simple dialogues. तो सिर्फ सिंपल डायलॉग्स के फॉर्म में आइडियाज को प्रेजेंट किया गया है कि डायलॉग चल रहा है और दो, जैसे कभी कभी होता है ना पॉडकास्ट क्यों देखते हैं हम, सुनते हैं ना कि दो लोग बात कर रहे हैं और हम उनको बैठ के देखते हैं मोबाइल में, क्यों? क्योंकि उनकी बातों से हमें कुछ सीखने को मिलता है। Ideas were presented through simple dialogue, ठीक है, दो लोग बात कर रहे हैं और उससे हमें जानने को मिल रहा है कुछ चीजें, हमारे कुछ मन में जो सवाल होंगे वो हमारे सुलझ रहे हैं, ठीक है। तो ये उपनिषद टेक्स्ट की कहानी रही है। तो उपनिषद थिंकर्स जो रहे, तो यूजुअली स्पेशली अगर जैसे देखा जाए तो क्या हुआ, एक टाइम पीरियड में मैन ही उपनिषद थिंकर होते थे जिन्होंने उपनिषद लिखना चालू किया होगा, उपनिषद के आइडियाज में अपना कंट्रीब्यूशन दिया होगा, ठीक है। तो उसमें भी ब्राह्मण्स और राजा ही होते थे। मतलब क्या देख रहे हो आपकी जो वर्ण सिस्टम था उस हिसाब से जो अपर स्ट्रेटा था, या फिर कह सकते हैं अपर स्ट्रेटा सही शब्द नहीं रहेगा, कह सकते हैं जो हायरार्की में ऊपर जिन वर्ण को माना जाता था वो वर्ण के लोग जो थे ब्राह्मण्स और राजास, ठीक है, क्षत्रिय और ब्राह्मण, ये लोग उपनिषद थिंकर की तरह आए थे, ठीक है। लेकिन फिर क्या होता है, occasionally there is mention of women thinkers, ठीक है, लेकिन कहीं कहीं पे आपको क्या है, विमेन थिंकर्स भी देखने को मिलेंगी, विमेन थिंकर्स का भी मेंशन होता है उपनिषद में। विमेन थिंकर्स कौन, तो जैसे गार्गी, ठीक, गार्गी, ये ध्यान रखना है आपको नाम, गार्गी कौन है मैं आपको बताता हूं। तो एक सेंट थे, ठीक है, आ, उन सेंट का नाम शायद वाचानुकु ऋषि था, ऐसा कुछ, ठीक है। वाचानुकु ऋषि जो थे, तो उनकी बेटी थी और ये बचपन से ही क्या थी, बहुत ज्यादा फिलोसॉफिकल थी, मतलब हर चीज में सवाल जवाब करना, ये सारा सब कुछ। तो क्या होता है कि मेनली हमने क्या देखा कि उपनिषद थिंकर्स मेन हुआ करते थे, लेकिन यहाँ पे गार्गी जो एक विमेन थी उन्होंने भी क्या किया, अपना कंट्रीब्यूशन दिया उपनिषद लिखने में, ठीक है, उपनिषद के आइडियाज में। तो who was famous for her learning and participated in debates held in royal court. तो उस टाइम पीरियड में सिक्स सेवन्थ सेंचुरी के आसपास का टाइम पीरियड में, एडी सिक्स सेवन्थ एडी के टाइम पीरियड में इन्होंने क्या किया, अपना कंट्रीब्यूशन दिया, एडी नहीं बीसी सॉरी, ठीक है, तो अपना कंट्रीब्यूशन दिया। फिर क्या होता है, poor people rarely took part in this discussions. अब यहां पे ये बताया गया है कि आप देख रहे हैं तो मेन और विमेन रेयरली, एक दो विमेन जैसे गार्गी का जिक्र हुआ, तो अधिकतर यही लोग उपनिषद थिंकर्स की तरह कंसीडर किए गए, इन्होंने इस डिबेट में या फिर कह सकते हैं इन कन्वर्सेशन में पार्ट लिया। गरीब इंसान जो होते थे वो कम पार्टिसिपेट करते थे, ठीक है, poor people rarely took part in this discussions. तो यहां पे लेकिन एक्सेप्शन एक है, तो one famous exception was Satyakam, Satyakama Jabala. Satyakama Jabala कौन है? अब देखो जबालो उपनिषद एक उपनिषद है, ठीक है, उपनिषद कितने हैं, तो 108 उपनिषद हैं जो रिकॉग्नाइज्ड हैं, ठीक है, उसमें से भी 13 उपनिषद प्रोमिनेंट हैं, ये ध्यान रखना है आपको, 13 उपनिषद प्रोमिनेंट है। उन्हीं उपनिषदों में से एक उपनिषद कौन सा है, जैसे आप देखोगे एक माइनर उपनिषद है, इतना बड़ा नहीं है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि जबालो उपनिषद है। तो अब सत्यकामा जबाला कौन है ये समझो। मैंने आपको बताया कि poor people rarely took part in this discussion, गरीब इंसान उतना पार्ट नहीं लेते डिस्कशन में, लेकिन एक एक्सेप्शन है Satyakama Jabala, who was named after his mother the slave women Jabali, ठीक है, तो महिला थी जबाली। अब जबाली का जो बेटा था उनका नाम था सत्यकामा जबाला। अब सत्यकामा जबाला जो थे ना, तो वो आ, कह सकते हैं कि सोसाइटी के आ, इन सेक्शंस को बिलोंग नहीं करते थे, ना वो ब्राह्मण थे ना वो राजा थे, लेकिन he had a deep desire to learn about reality, उनको सत्य की खोज रहती थी हमेशा, सत्यकामा, ठीक है, सत्यकामा जबाली जबाला जो थे तो उनको सत्य की खोज रहती थी। तो he had a deep desire to learn about reality, was accepted as a student by Brahmin teacher named Gautama and became one of the best known thinkers of the time. ठीक है, तो हरिद्रुमाता, पूरा नाम अगर बताएं तो हरिद्रुमाता गौतमा जो थे, ठीक है, हरिद्रुमाता गौतमा, गौतमा से आप कंफ्यूज बुद्धिज्म में मत कर लेना। तो हरिद्रुमाता गौतमा एक सेंट थे, ठीक। तो उनके पास क्या होता है, एक बार मैं कहानी बताता हूं आपको। सत्यकामा जबाला जो थे तो वो पहुंच जाते हैं, सत्यकामा जबाला पहुंच जाते हैं कि मुझे सच की चाह है कि सच क्या है, मतलब वही जो अंदर बर्निंग क्वेश्चंस थे उनके आंसर्स की चाह में। अब सत्यकामा जबाली जो थे तो इन्होंने अपनी मां से पूछा था मेरे पिताजी कौन है, तो अब ये तो स्लेव वुमेन थी एक, ठीक है, तो एक दासी थी, तो उन्होंने बोला कि मुझे नहीं पता बेटा तुम्हारे पिताजी कौन है, ठीक है, तुम्हारे पिताजी कौन है, तुम मतलब तुम्हारा जन्म, तुम्हारा जन्म जो हुआ है तो उसके लिए तुम्हारे पिताजी कौन है वो मुझे नहीं पता है। जब ये कहती हैं तो इन्हें नहीं, नहीं पता रहता, मतलब बहुत ऑनेस्टली ये अपने गुरु से भी क्या कहते हैं, जब ये गौतमा के पास जाते हैं और बोलते हैं कि गौतमा पूछते हैं कि अच्छा तुम सीखना चाहते हो, बताओ तुम किस फैमिली से बिलोंग करते हो, तो मैं तुम्हें अपना शिष्य बनाऊंगा। तो बोलते हैं कि मुझे पता ही नहीं मेरी फैमिली कौन सी है। तो गुरु जो है उनके गौतमा, वो बोलते हैं कि इसी ऑनेस्टी के कारण, जो ऑनेस्टी तुमने दिखाई है कि तुम्हें नहीं पता, तुमने सच बताया, ठीक है, तुम्हारे अंदर ब्राह्मणों वाले गुण है, चाहे तुम किसी भी फैमिली को बिलोंग करो। फिर उनको अपना शिष्य बनाते हैं वो, ठीक है, and became one of the best known thinker of the time. और फिर उन्होंने उपनिषद में अपना क्या दिया, कंट्रीब्यूशन दिया। तो जैसे मैंने आपको बताया जबाली उपनिषद उनके द्वारा लिखा गया, ठीक है। Many of the ideas of Upanishad Upanishad were later developed by the famous thinker Shankaracharya. Seventh class में आप शंकराचार्य के बारे में पढ़ोगे। शंकराचार्य इंडियन हिस्ट्री अगर आप समझते हैं तो कुछ नाम ऐसे होते हैं ना इंडियन हिस्ट्री में, जैसे आप देखोगे बुद्ध, ठीक है, बुद्धिज्म जैसे आपने देखा, जैनिज्म आपने देखा, तो इंडियन हिस्ट्री में जो फिलोसॉफिकल डेवलपमेंट हुआ है, जो सोच विकसित हुई है हमारी, तो उसमें कुछ नाम बहुत बड़े हैं, ठीक है। गौतम बुद्ध के बारे में आपने देखा, ठीक है, अभी आप महावीर के बारे में पढ़ेंगे, ठीक, महावीर के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद में जैसे आप आगे और पढ़ते जाएंगे बड़ी क्लासेस में तो शंकराचार्य भी उन्होंने से एक नाम है, ठीक है। तो इन लोगों का कंट्रीब्यूशन बहुत ज्यादा रहा है हमारी फिलोसॉफी के डेवलपमेंट में। इन्होंने भी क्या किया, उपनिषद के डेवलपमेंट में अपना एक इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन दिया। क्लियर हुआ? तो ये बहुत सारे फैक्ट्स हमने आपको बता दिए। लास्ट में आपके पास एक स्टोरी है, तो जैसे बताया ना डायलॉग के फॉर्म में उपनिषद में आपको नॉलेज दी गई है, तो यहाँ पे एक स्टोरी दी गई है, देखना ये, ठीक, जैसे किस उपनिषद से दी गई है, तो चंदोगया उपनिषद, चंदोगया उपनिषद, उपनिषद कुछ कुछ ध्यान रखना रहता है, जैसे हमें, जैसे क्या है मुंडका उपनिषद जो है, तो एक बार कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स वालों के लिए खास करके इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि एक बार क्वेश्चन आया था, ठीक है, कि जो सत्यमेव जयते हैं, ठीक है, हमारे नेशनल एम्बलम में आपको सत्यमेव जयते ये मिलेगा ना, आमिर खान वाला शो नहीं, सत्यमेव जयते जो वर्ड है कि सत्य की हमेशा जय होगी, ये किस उपनिषद से लिया गया है, तो आ, वो ध्यान रखना आपको, जैसे मुंडका उपनिषद हो गया, ठीक है। और ऐसी और भी, अब जैसे गार्गी है तो गार्गी के बारे में भी कुछ जिक्र आपको कहा चंडो गया उपनिषद में देखने को मिलेंगे। अब वहीं से एक स्टोरी ली गई है दी वाइस बेगर। तो अब एक भिखारी रहता है, ठीक है, तो दो सेंट जो थे, कौन कौन थे, शुनाका, शुनाका एंड अभिप्रात्रिन, अभिप्रात्रिन जो थे, तो they were two sages who worship the universal soul. ये बोलते थे कि एक परमात्मा है, हम उसकी पूजा करते हैं, ठीक है। अब एक बार इनके पास एक भिखारी आता है, बोलता है खाने को दे दो, ये मना बोल देते कि हम नहीं दे पाएंगे खाने को। तो भिखारी इनसे बोलता है कि आप किसकी उपासना करते हो, ठीक है, आप किसकी पूजा करते हो, Whom do you worship? तो वो क्या कहते हैं कि हम एक यूनिवर्सल सोल को पूछते हैं। तो बोलते हैं यूनिवर्सल सोल तो सबका पेट भरती है। तो बोलते हैं हाँ सही बोल रहे हो तुम, यूनिवर्सल सोल तो सबका पेट भरती है, तो मैं भी तो इसी दुनिया का पार्ट हूँ, यूनिवर्सल सोल तो मेरा भी पेट भरना चाहिए, और आप मुझे जब मना कर रहे हो खाना देने से, इसका मतलब आप यूनिवर्सल सोल की पूजा कर रहे हो लेकिन उसके लिए कुछ करना नहीं चाहते हो, ठीक है। तो ये बताते हैं कि अल्टीमेटली ह्यूमैनिटी ही एसेंस है, ये चीज दर्शाई गई है। तो इस तरह से क्या है कि डायलॉग्स के फॉर्म में उपनिषद से आपको नॉलेज मिलेगा। आया समझ में? So this was all about Upanishad. आशा करता हूं यहां तक आपको चीजें समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Buddhism के बारे में हमने देखा कि नए क्वेश्चंस नए आइडियाज कैसे इमर्ज हो रहे थे। हमने देखा कि उपनिषद से किस तरह से नए क्वेश्चंस नए आइडियाज इमर्ज हुए। अब नेक्स्ट वीडियो में हम जैनिज्म के बारे में पढ़ने वाले हैं। जैनिज्म के बारे में नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Magnet Brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे पाणिनि दी ग्रामेरियन के बारे में। आप में से कितने लोगों ने पाणिनि, ऋषि पाणिनि का नाम पहले सुना है? ठीक है, हो सकता है काफी लोगों ने सुना भी हो, और यह भी हो सकता है कि काफी लोगों ने ना भी सुना हो, लेकिन आज इस वीडियो में आपको जानना समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। इंडियन हिस्ट्री की जब आप बात करते हो ना, तो ऐसे एक नहीं एक हजार नाम होंगे जिन्हें हमें उनके बारे में उनसे कुछ नहीं ज्यादा पता चलता, मतलब उन, उनके द्वारा खुद के बारे में कुछ नहीं लिखा गया, ठीक है। हमें उनकी जो इन्फॉर्मेशन है तो इधर उधर से मिलती है, थोड़ा बहुत कहीं से, यहां से, वहां से, ठीक है, इधर उधर के टेक्स्ट से, दूसरे स्कॉलर से मिलती है, लेकिन उनका जो कंट्रीब्यूशन रहा है वो बहुत बड़ा रहा है, ठीक है। उस कंट्रीब्यूशन ने कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा चेंज लाया है। तो वैसे ही एक आ, मतलब सेंट के बारे में, ठीक है, एक ग्रामेरियन के बारे में, एक लिंग्विस्ट के बारे में हम पढ़ने वाले हैं जो है ऋषि पाणिनि, ठीक। अब जरा चैप्टर से रिलेट करो। चैप्टर क्या हमारा new questions and ideas. अब अभी तक आपने क्या देखा new questions and ideas में कि नए नए आइडियाज इमर्ज हो रहे थे, नए नए आइडियाज हो रहे थे रिलीजन को लेके, फिलोसॉफी को लेके, जीवन को कैसे देखना है, लाइफ की फिलोसॉफी को लेकर नए नए आइडियाज आ रहे थे, जैसे बुद्धिज्म, उपनिषद, आपने अभी दो, दो टॉपिक्स पढ़ चुके हैं। अब यहां पे आपको यह समझना है कि सिर्फ रिलीजन का ही डेवलपमेंट नहीं हो रहा था ना, उसी के साथ साथ में दूसरी भी और नए नए डेवलपमेंट हो रहे थे, नए नए आइडियाज, नए नए थॉट्स आ रहे थे। तो उन्हीं में से एक थॉट क्या आ रहा था पता है कि लिटरेचर जो है वो भी स्ट्रॉन्ग की जा रही थी। लिटरेचर यानी क्या होता है, तो जैसे अगर आप देखोगे कि आपने स्टार्टिंग में पढ़ा भी था एक चैप्टर में कि जो वैदिक संस्कृत है और आज की जो संस्कृत है वो अलग है, ठीक है। दोनों अलग क्यों है? क्योंकि बीच में एक फेज ऐसा आता है जहां पर सिस्टमेटिकली सारी चीजों को क्या किया जाता है, जहां पर सिस्टमेटिकली सारी चीजों को अरेंज किया जाता है, ठीक है। आ, कह सकते हैं ना कि ग्रामेटिकली उसको एक ग्रामर दी जाती है, लैंग्वेज को एक ग्रामर दी जाती है, लैंग्वेज को एक फॉर्म दिया जाता है, लैंग्वेज को कह सकते हैं कि एक पूरे तरह से ऑर्डर में लाया जाता है। और वो काम किसके द्वारा किया गया था? पाणिनि के द्वारा। तो ऋषि पाणिनि जो थे वो एक ग्रामेरियन थे जिन्होंने क्या किया, एक मतलब he was the Sanskrit grammarian and a scholar in ancient Sanskrit, ठीक है।
अब आपको यह समझना है कि उनका कंट्रीब्यूशन जो रहा है वो लिटरेचर के डेवलपमेंट में बहुत ज्यादा रहा है। चैप्टर की हेडिंग से रिलेट कर लोगे ना कि हाँ एक नया आइडिया, एक नया थॉट उन्होंने दिया था सोसाइटी को उस टाइम पीरियड में, जब चीजें, जब जैसे पॉलिटिकल ट्रांजिशन हो रहा था, चेंज हो रहा था, लेटर वैदिक पीरियड से आप महाजन पद वाले टाइम पीरियड में जब एंटर कर रहे हो तो वहां पे ये भी डेवलपमेंट हो रहा था। अब क्या टाइम पीरियड है सर उनका, तो देखो वही मैंने आपको बताया ना कि इनके बारे में इनके खुद के आ, कुछ हमें सोर्सेज नहीं मिले हैं, वो तो फिर हमें जो दूसरे सोर्सेज से जानने को मिला, तो अलग अलग स्कॉलर्स क्या है, अलग अलग स्कॉलर्स अलग अलग डेट देते हैं, fourth fifth six seventh century तक दे देते हैं, ठीक है, बीसी। तो अलग अलग टाइम पीरियड में दिया गई, अलग अलग बातें बताई गई, तो हम एग्जैक्टली वो उस चीज को ट्रेस नहीं कर सकते हैं। लेकिन नाइनटीन सेंचुरी में जब यूरोपियंस आए हमारे यहाँ, ठीक है, जब यूरोपियंस आए तो उन्होंने जब स्टडी करना चालू करा चीजों को, तो यूरोपियंस की स्टडी के बाद में हमें यह पता चला कि, और कुछ यूरोपियंस ये मानते भी कि he is the first linguist of the world, पहली बार किसी ने लैंग्वेज पे काम किया, प्लेटो सॉक्रेट्स वगैरह नहीं है, इन्होंने पहली बार काम किया लैंग्वेज पे, तो उन्हें उस चीज का क्या दिया जाता है, क्रेडिट दिया जाता है कुछ यूरोपियंस के द्वारा, ठीक है। क्योंकि जब इनके वर्क को देखा गया तो उसने क्या किया, बहुत बड़ा चेंज लाया किसमें, ग्रामर की स्टडी में, किसकी ग्रामर, संस्कृत ग्रामर। और एक चीज और बताता हूं मैं आपको, ठीक है, अब सिर्फ इसलिए नहीं बता रहा हूं मैं कि वी आर इंडियन और हमें गर्व करना चाहिए वो सारी चीजें, बाकी जो फैक्ट है वो मैं आपके सामने रख रहा हूं। संस्कृत एक ऐसी लैंग्वेज है जो टेक्निकली देखी जाए तो सबसे सही लैंग्वेज है, ग्रामेटिकली देखी जाए तो सबसे सही लैंग्वेज है, ठीक है, सबसे सही लैंग्वेज है उसके। और फिर आपने ये तो सारा सुना ही होगा कि नासा में ये वो संस्कृत, उसके अलावा भी मैं जैसे बताऊं कि बहुत जो बोलते हैं ना कोडिंग वाली लैंग्वेज है संस्कृत, कोडिंग कोडिंग वाली लैंग्वेज कैसे कि कंप्यूटर की लैंग्वेज है संस्कृत, ठीक है, और उसको वहां पे फ्रेम किया, उसको जो रूप दिया गया इतना एक्यूरेट बनाया गया है, वो एक्यूरेट बनाने का क्रेडिट जाना चाहिए ऋषि पाणिनि को, क्लियर है। तो he prepared a grammar for Sanskrit, उन्होंने पूरी की पूरी ग्रामर बनाई संस्कृत के लिए। He arrange the vowels and consonants in a special order and then used these to create formula like those found in algebra, ठीक है। तो उन्होंने सिस्टमेटिकली वॉवल्स कॉन्सोनेंट बनाए, उनको फिर एक फॉर्मूला की तरह अरेंज किया जैसे हम अलजेब्रा में करते हैं। अब मैथ, एक चीज और बता दूं मैं आपको कि अगर कोई सा सब्जेक्ट, ठीक है, जैसे कह सकते हैं ना कि नेचुरल ट्रुथ है अगर कोई सा सब्जेक्ट, तो नेचुरल ट्रुथ कौन सा है, मैथ्स है। बाकी कोई भी सब्जेक्ट नेचुरल ट्रुथ नहीं होता। फिजिक्स भी क्या है, उसमें भी हम इंटरप्रिटेशन की बात करते हैं, हमने जितना समझा हमने वो देखा, लेकिन मैथ्स एकदम नेचुरल ट्रुथ है सब्जेक्ट। कैसे कि दो और दो चार होता है तो वो होता ही होता है। अब History है, जियोग्राफी है, अब History में हम जो पढ़ रहे हैं हो सकता है हम किसी की इंटरप्रिटेशन पढ़ रहे हैं, कुछ सच और रहा उस समय की बात नहीं पता ना हमें। तो नेचुरली अगर नेचुरल ट्रुथ है अगर कोई सब्जेक्ट, वो मैथ्स है। तो हम मैथमेटिकली अलाइन कर दिया, अलजेब्रा की तरह अलाइन कर दिया उन्होंने, किसने, ऋषि पाणिनि ने, किस लैंग्वेज को, संस्कृत को, ध्यान रहेगा ये। फिर अगली चीज क्या है, he used these to write down rules and language in short formula, ठीक है। तो अब क्या किया उन्होंने, ये सारी चीजें जो है तो मतलब अपने सारे फॉर्मूलाज वगैरह को छोटे छोटे मतलब अपने जितने भी आइडियाज जो भी उन्होंने कॉन्सोनेंट वॉवल्स को जो स्पेशल ऑर्डर बनाया उसको उन्होंने क्या किया, write down the rules and language in short formulas. तो छोटे छोटे जैसे विभक्तियां वगैरह ये सारी चीजें ना, तो उनको फॉर्मूलाज बनाए और उसी के साथ साथ में देखो ये उन्होंने ग्रामेटिकल पार्ट पे काम किया और अपने इस पूरे के पूरे वर्क को उन्होंने लिखा, ठीक है। अलग अलग बहुत सारे, जैसे अगर आप देखेंगे तीन हजार चार हजार से ज्यादा हिम्स में उन्होंने लिखा है, वो है अष्टाध्यायी, ठीक है। तो अष्टाध्यायी जो है उनके द्वारा जो लिखा गया टेक्स्ट है वो आज भी जो संस्कृत जानते हैं उन्हें भी पढ़ने में दिक्कत जाती है अष्टाध्यायी, मतलब उन्होंने बहुत सिस्टमेटिकली सारी चीजों को बताया। क्लियर हुआ? अब इसको आप रिलेट कर सकते हो कि किस तरह से सोसाइटी में जब ये लेटर वैदिक पीरियड वाले टाइम पीरियड में क्या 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 नए नए डेवलपमेंट हो रहे थे, नए क्वेश्चंस, नए आइडिया, सिर्फ रिलीजन तक नहीं लिटरेचर भी का भी डेवलपमेंट हो रहा था, वो सारी चीजें मैंने आपको समझाई यहाँ पर, ठीक है। तो Sanskrit Panini's contribution marked a start of classical era. Classical era मतलब क्या होता है? क्लासिकल एरा मतलब किसी भी चीज का सबसे बढ़िया टाइम पीरियड, टाइम फ्रेम जो रहता है। तो पाणिनि, ऋषि पाणिनि के बाद से क्या होता है कि संस्कृत जो है तो बहुत सिस्टमेटिक लैंग्वेज बन गई थी। ऐसा नहीं पहले नहीं थी, पहले भी संस्कृत थी। और ये भी हाँ, बहुत सारे लोग गलत इंटरप्रेट क्या कर लेते हैं कि संस्कृत ऋषि पाणिनि के बाद से ही चालू हुई है। ऐसा नहीं है, संस्कृत तो पहले भी थी, वैदिक टेक्स्ट तो पहले लिखे गए हैं, ठीक है। वैदिक टेक्स्ट तो अगर आप देख रहे हैं ऋग्वेद जो है तो वो तो आज से 3500 साल पहले लिखा गया है, और ये जो हम पढ़े तो 2700 से 2400 साल पीरियड के वो जो टाइम पीरियड है उसकी बात कर रहे हैं। तो संस्कृत पहले भी थी, लेकिन उन्होंने उसके सिस्टमेटिक ऑर्डर में सारी चीजें कर दी है, ठीक है। The most accurate and scientific language of the world, Sanskrit is considered as the most accurate and scientific language of the world. Clear हुआ ये? So this was all about, छोटा सा टॉपिक था, छोटा सा बॉक्स था, लेकिन मैंने उसे एक टॉपिक में समझाया आपको। This was all about Rishi Panini the grammarian. आशा करता हूं यहां तक चीजें समझ में आई है। Next Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? Next Video में हम जैनिज्म के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो बुद्धिज्म देख लिया हमने, बुद्धिज्म के बाद में हमने उपनिषद के बारे में कुछ देखा, ये एक बीच में टॉपिक आया वो समझाया मैंने आपको। अब जैनिज्म के बारे में भी ऐसा ही देखेंगे कि वो क्या चेंजेस लेके आया सोसाइटी में, क्या आइडियाज लेके आया। आ, किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet Brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में Video लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलता है Next Video में, till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video में हम जैनिज्म के बारे में पढ़ेंगे। जैनिज्म के बारे में क्यों पढ़ेंगे? तो देखो अभी आपने क्या देखा, अभी आपने समझ गए होंगे, आपने बुद्धिज्म पढ़ाया, शायद उपनिषद पढ़ाया, ठीक है, पाणिनि के बारे में भी हमने पढ़ा। तो हम कहीं ना कहीं देख रहे हैं कि जो लेटर वैदिक वाला टाइम पीरियड है उस सोसाइटी में बदलाव आ रहा था, और जो सोसाइटी में बदलाव आ रहा था, ठीक है, पॉलिटिकली तो चेंज आ ही रहे थे, लेकिन लोगों की सोच में बदलाव आ रहा था, नए नए रिलीजन निकल के आ रहे थे। और नए रिलीजन क्यों निकल के आ रहे थे उसका भी कारण मैं बता देता हूं आपको कि जैसे जो पुराना उस समय पे, जैसे अर्ली वैदिक टेक्स्ट देखोगे, जो वेदास को देखोगे, तो उसमें जहाँ कमी रह गई उस कमी को पूरा करने के लिए नए क्वेश्चंस उठे, नए क्वेश्चंस में नए आइडियाज निकल के आए और नए आइडियाज लोगों को अच्छे लगे, लोग फॉलोवर बनकर नए रिलीजन इस तरह से निकल के आए। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूं, क्या क्या आप देखोगे तो वैदिक टेक्स्ट के हिसाब से वो जो रिलीजन रहा होगा वैदिक रिलीजन, तो उसमें इक्वालिटी नहीं थी। क्यों? वर्णा सिस्टम था तो लोग परेशान थे। अब वो इक्वालिटी नहीं थी, इनइक्वालिटी थी, तो इनइक्वालिटी के अगेंस्ट में सवाल उठे और सवाल उठे तो जो नए आइडियाज आए, तो जैसे बुद्धिज्म, जैनिज्म, ये जो रिलीजन है इनमें इक्वालिटी की बात की गई, ठीक है, तो वो पूरी कहानी है, ठीक। तो ये नए आइडियाज, नए क्वेश्चन जब आए, अब यहां पे आप वर्धमान महावीर की कहानी सुनोगे, समझोगे, ठीक है। तो मैं आपको स्पेसिफिकली जैनिज्म को वर्धमान महावीर से रिलेट करवाऊंगा। अब ऐसा नहीं कि जैनिज्म सिर्फ वर्धमान महावीर तक, मतलब उनके बाद से स्टार्ट हुआ है। टाइम फ्रेम अगर समझोगे तो जैसे 500 बीसी जो था, ठीक है, बिफोर कॉमन एरा देखा जाए अगर, आज से मान के चलो 2500 साल पहले इनका जन्म हुआ, ठीक है। अब इनका जन्म हुआ तो इनसे पहले जैनिज्म है। एक चीज और बता देता हूं, देखो माइथोलॉजी एक अलग दिशा में ले जाती है आपको, ठीक। माइथोलॉजी एक अलग दिशा में, जैसे आप कोई भी धर्म उठा लो, आप कोई भी धर्म उठा लो तो उसमें बहुत सारी ऐसी चीजें होती है, ऐसा लगता है हमें कि ऐसा हुआ होगा क्या, क्या ऐसा सच में हुआ था, ठीक है, ये तो कहानियां हो सकती है, ऐसा सोचते हैं हम, लेकिन अब उस पर भी डाउट नहीं कर सकते हो आप, क्यों? क्योंकि वो एक रिलीजन का इंटीग्रल पार्ट है और कुछ चीजें ऐसी जिन्हें वैसे ही रहने दो। फिर एक क्या होता है, एक हिस्टोरियंस, वो भी आप, क्योंकि आप एक मॉडर्न एरा में जी रहे हो तो आपको फैक्ट्स और क्या है वो उस चीज पे भी ध्यान देना होगा। तो हिस्टोरियंस एक अलग आपको कहानी बताते हैं। तो हम जैसे अगर आप जो हिस्टोरिकल ट्रेसेस के हिसाब से देखते चले, ठीक है, तो हिस्टोरिकल ट्रेसेस के हिसाब से अगर देखते चले हम, तो क्या होता है यहाँ पे बताया जाता है कि और रिलीजियस टेक्स्ट के हिसाब से भी देखते चले तो Vardhaman Mahavir was considered as the last and twenty fourth Tirthankara of Jains, ठीक है। अब ट्वेंटी फोर्थ लास्ट तीर्थंकर, ये क्या कहानी सर समझाओ। तो जैन धर्म जो है, जैन धर्म में क्या होता है, जैन धर्म, जैन, जैनिज्म और बुद्धिज्म काफी हद तक सिमिलर है, ठीक, इस चीज को ध्यान रखना। लोग तो कंफ्यूज भी हो जाते हैं, नहीं बुद्धा बोलते थे, नहीं महावीर बोलते थे, लेकिन डिफरेंस है। तो क्या होता है यहाँ पे कि जैन रिलीजन में आप ऐसा देखेंगे कि 24 तीर्थंकर्स हुए। तीर्थंकर्स कौन हुए? तो गॉड हुए, ऐसे मान लो अभी, ठीक है, गॉड हुए। अब गॉड कौन हुआ? तो गॉड कौन हुआ तो मैं आपको एक चीज और बताता हूं कि जैसे आप वर्धमान महावीर की अगर बात करते हैं तो जैसे बुद्धिज्म में आपने देखा कि गौतम बुद्ध जो थे, सिद्धार्थ गौतम जो थे, तो उन्होंने एक इंसान की तरह जन्म लिया, लेकिन अपने कर्मों से उन्होंने अपने आप को उस लेवल पर उठा लिया कि उन्हें भगवान माने जाने लगा, ठीक है। तो वही चीज यहां पे भी देखने को मिलेगी कि जो अलग-अलग 24 तीर्थंकर्स हुए थे, 24 तीर्थंकर्स इंसान ही थे, लेकिन उन्होंने जब धरती पे आए, धरती पे आने के बाद में, जैसे हर रिलीजन में आप देख लो, अब कृष्ण भगवान भी क्या इंसान की तरह आए थे ना, लेकिन उन्होंने अपने कर्मों से अपने आप को क्या कर लिया, भगवान बना लिया, ठीक। उसी तरह से क्या होता है कि वर्धमान महावीर की अगर आप कहानी देखेंगे तो he was a Kshatriya prince of Licchavis, ठीक है, a group that was part of Vajji Sangha, ठीक है। तो लचावीस वज्जी संघ, ये क्या कहानी है? तो आप पढ़ के आए महाजनपदा, जब पढ़ रहे थे हमने वज्जी महाजनपदा वज्जी संघ पढ़ा था, तो यहाँ पे क्या अलग अलग कॉन्फेडरेसी थी, मैंने बताया कि छोटे छोटे जो जनपद थे, छोटे छोटे ग्रुप थे, वो सारे मिलके उन्होंने क्या किया, सारे संघों ने मिलके एक बड़ा महाजनपद टाइप से बनाया था। तो वैसे क्या है, लचावीज जो होते, लचावीज के क्षत्रिय प्रिंस थे ये, ठीक। लेकिन फिर वही वाली बात है कि सत्य की तलाश, जो मन में कुछ आ, कह सकते हैं बर्निंग क्वेश्चंस थे, उनकी चाह में इन्होंने क्या कर दिया, at the age of thirty he left home and went to live in a forest, ठीक है। तो जैसे इनसे अब जैनिज्म क्या है, पहले से चला आ रहा है ना रिलीजन, तो इनका कंट्रीब्यूशन क्या है, हम हमारी डिस्कशन को यहाँ पे स्पेसिफिक रख रहे हैं। तो वो अपना घर छोड़ के सत्य की तलाश में चले गए जंगलों में, तप किया, सारी चीजें की, ठीक है, तप किया, सारी चीजें की। For 12 years he led a hard and lonely life, at the end of which he attended enlightenment. और फिर क्या होता है, अपने कर्म से, अपने विचारों से उन्हें एनलाइटमेंट मिलता है, ठीक है। तो वही कहानी है। अब जैसे आप एक शक्तिमान एक प्रोग्राम आता था, शक्तिमान में क्या होता था, गंगाधर जो था ना, तो वो एक मजेदार चीज मुझे वहां से जानने को मिली, मैं आपको रिलेट करवाता हूं कि गंगाधर क्या था, न्यूज रिपोर्टर था, एक इंसान था, तो लेकिन वो शक्तिमान कैसे बन गया, उसने अपने अंदर जो अपनी शक्तियां थी उन्हें जगाया, ठीक है, अपने विचारों से शक्तिमान बनाना, तो आप भी शक्तिमान बन जाओगे। तो वही चीज है यहाँ पे कि भगवान क्या है, जिस इंसान ने अपने कर्मों से ये सिद्ध कर दिया कि ऐसा भी एक, एक आइडियल लाइफ ये हो सकती है, ठीक है, थॉट्स ये हो सकते हैं, जीवन का पर्पस ये हो सकता है, तो वो भगवान बन जाते हैं, ठीक है, वही चीज रहती है। तो for 12 years he led a hard and lonely life, at the end of which he attended enlightenment. Clear हुआ? तो ही टॉट सिंपल डॉक्ट्रिन। अब उन्होंने बहुत सिंपल सी चीजें सिखा के गए, ठीक। वर्धमान महावीर ने जैनिज्म में उनका ये कंट्रीब्यूशन रहा, उन्होंने बहुत सिंपल सी चीजें सिखा के गए। जैसे आप टाइम फ्रेम देखोगे तो एक चीज और बता देता हूं कि 500 बीसी, मतलब आज से 2500 साल पहले के टाइम पीरियड में अगर आप देखेंगे तो वर्धमान महावीर का जन्म हुआ, ठीक है, और उसी समय में बुद्धिज्म भी फ्लरिश हो रहा था। तो बुद्धिज्म गौतम बुद्ध बाद में आए, ठीक है, वर्धमान महावीर फिर गौतम बुद्ध, और उस समय पे जैनिज्म बुद्धिज्म ये ऐसे रिलीजन थे जो पहले से जो वैदिक लिटरेचर वगैरह उस हिसाब से जो रिलीजियस लाइफ चल रही थी तो उसकी कमियों को पूरा कर रहे थे, ठीक है। उन्होंने सिंपल सी डॉक्ट्रिन दी अपनी, क्या डॉक्ट्रिन दी कि men and women who wish to know truth must leave their homes, ठीक है। उन्होंने क्या बोल दिया कि ये हाईलाइट अहिंसा होना चाहिए था, होम्स को हाईलाइट कर दिया उन्होंने, ठीक, ये करते हैं सारा काम। तो अब क्या है कि men and women who wish to know the truth must leave their homes. उन्होंने बोला अगर सत्य की तलाश करना है आपको तो घर में तो क्या आपके परिवार में उलझे रहोगे आप, अटैचमेंट बहुत ज्यादा होगा, मेरा बेटा, मेरी गाड़ी, ठीक है, मेरा घर, तो आपको वो सब छोड़ के जाना होगा, ठीक है, वो सब छोड़ के जाना होगा। Follow very strictly the rules of ahimsa, ठीक है, अपने आप को डिटैच करो और अहिंसा का पाथ अपनाओ। अहिंसा मतलब क्या होता है? अहिंसा मतलब नॉन वायलेंस। आपको किसी भी तरह से सोच से, अपने विचार से, ठीक है, मतलब अपने थॉट में भी आपको वायलेंट नहीं होना है, अपने एक्ट में वायलेंट नहीं होना है, ठीक है। तो उस तरह से उन्होंने बोला कि आपको स्ट्रिक्टली अहिंसा को फॉलो करना होगा, लड़ाई वड़ाई नहीं करना है बिल्कुल भी। फिर क्या होता है, आ, ये जो इनके आइडियाज हैं, इनके जो थॉट्स हैं, जैसे आप देखेंगे तो फाइव वोज ऑफ जैनिज्म क्या क्या है, तो अहिंसा है, ठीक है, आ, आ, इस तरह से पांच वोज है, असत्य, ब्रह्मचार्य, अपरिग्रह है, ठीक है। तो आ, ये सारे जो वोज हैं, फाइव वोज, ये जैनिज्म के बेसिक प्रिंसिपल्स, अंडरलाइंग प्रिंसिपल्स हैं, इन्हें मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा और समझाऊंगा अभी। तो अब इनकी पॉपुलैरिटी जो है ना वो लोगों में बहुत ज्यादा बढ़ी, तो इन्फ्लुएंस अमंग पीपल जो देखा जाए तो इनके आइडियाज लोगों को किस तरह से इन्फ्लुएंस कर गए, क्यों इन्फ्लुएंस कर गए, तो Mahavir use Prakrit in his teaching. Prakrit पहले भी पढ़ा आपने, बुद्धिज्म में भी क्या था, प्राकृत का इस्तेमाल किया गया। तो प्राकृत लैंग्वेज, सिंपल लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हुए उन्होंने क्या किया, लोगों को संदेश दिया अपना, और लोगों ने उस संदेश को फिर फॉलो भी किया बाकायदा, ठीक है। The Prakrit spoken in Magadh was known as Magadhi. और एक और मजेदार चीज क्या है कि ये लैंग्वेज जो है तो ये लैंग्वेज वेरी करती थी। प्राकृत लैंग्वेज जो है तो हर रीजन के हिसाब से अलग अलग तरीके से बोली जाती थी, ठीक है। जैसे अब हिंदी है तो आपको पता है हिंदी हार्टलैंड चार पांच स्टेट से ऊपर नॉर्थ इंडिया के। अब इसमें भी क्या है, वेरिएशन आ जाते हैं। जैसे मध्य प्रदेश में बुंदेलखंड में बुंदेलखंडी हिंदी है वो, लेकिन हिंदी और बुंदेलखंडी मिक्स है, ठीक है। भोजपुरी जो है तो आपको एक थोड़ा सा क्या मिलेगा, एसेंट उधर से मिलता रहेगा, वेरिएशन मिलता रहेगा। तो वैसे ही क्या है कि प्राकृत जो है तो प्राकृत मगध में बोली जाती थी, तो मगध में जहां प्राकृत बोली जाती थी वहां पे मगधी हो गई, ठीक है। अब मगध वाला रीजन देखो, कनेक्ट ऐसे करना है टॉपिक्स। अब मगध वाला रीजन तो मैंने आपको जब महाजनपद बताया था मगध वाला, तब समझाया भी था क्या कि अलग अलग तरह से चीजें वेरी करती है। कैसे वेरी करती है कि जो रूलर्स हैं तो रूलर्स किस रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू को फॉलो कर रहे हैं उस हिसाब से वो अपनी पॉलिसीज को रखेंगे सारी चीजें। तो आपने जैसे क्या बिंबिसार के बारे में पढ़ा, अजातशत्रु के बारे में पढ़ा, तो बिंबिसार एक आ, मतलब जैनिज्म को फॉलो करते थे। फिर अजातशत्रु की बारी आती है तो जैन टेक्स्ट जो है वो अजातशत्रु को क्लेम करते हैं कि हाँ अजातशत्रु ने क्या किया है, जैनिज्म को फॉलो किया है। क्यों? क्योंकि उनके पिताजी भी जैन थे, ठीक है। जैन टेक्स्ट वो बताते हैं, जो लिटरेचर मिला ना हमें, लिटरेरी मटेरियल बाद में मिला। फिर उसके बाद में जैसे बुद्धिज्म को अगर देखोगे तो बुद्धिज्म में जो बुद्धिस्ट टेक्स्ट है वो ये बोलते हैं अजातशत्रु ने बुद्धिज्म को अडॉप्ट कर लिया था। जैसे आपने एक वो भी देखा था कि अजातशत्रु जब अटैक करने जा रहे थे वज्जी पे तो उन्होंने पूछा था किससे, गौतम बुद्ध से, अपने एक कमांडर को पहुंचा के। तो ये कहानियां हैं, मतलब कहानियां हैं अलग अलग रिलीजियस टेक्स्ट। और इसी चक्कर में क्या हिस्टोरियंस भी कभी कभी बैफल्ड हो जाते हैं क्या कि इस टेक्स्ट में लिखा, इस टेक्स्ट में लिखा, सही है तो है क्या, तो दोनों का पढ़ लो, बात खत्म, <laughs> ठीक है, उस तरह से क्लियर हुआ। तो ये मैंने आपको बहुत कुछ बताया जैनिज्म के बारे में, वर्धमान महावीर के बारे में, क्लियर है ये चीजें। अब जैन्स के अगर हम देखें तो जैनास किसे कहा जाता है, जैसे मैंने आपको बताया जो तीर्थंकर होते हैं जिन्हें एनलाइटमेंट मिल जाता था ना, उन्हें अरिहंत भी कहा जाता है। एक इंपॉर्टेंट अरिहंत या फिर जैन जिन जिना कहा जाता है, जिना, ठीक है, कि जिन्होंने एनलाइटमेंट अटेंड कर लिया। तो वर्धमान महावीर जैसे क्या हो गए, अरिहंत हो गए, क्लियर है। अब जो महावीर के फॉलोवर है वो जैन हो गए, ठीक है, जैन धर्म के फॉलोवर हो गए। तो उनको प्रिंसिपल्स क्या दिए गए, जैसे they led very simple life, बहुत साधारण जीवन जीना है हमें, ठीक है, साधारण जीवन जीना है मतलब ऐसा नहीं कि आपको बहुत मटीरियलिस्टिक होना है आपको, ठीक है। बेगिंग फॉर फूड, खाना भी क्या है, जीवन खाने के लिए थोड़ी ना जी रहे हैं हम, ठीक है, जीने के लिए खाना है, ऐसा तो नहीं कि बस खाना है इसीलिए आप कुछ भी करते जा रहे हैं। तो इस सेंस में क्या उन्होंने बोला कि जितना जरूरत है उतना भीख मांग के भी तुम अपना काम चला सकते हो। तो begging for food, they had to be absolutely honest, ठीक है, ऑनेस्टी पे बहुत ज्यादा फोकस किया गया, झूठ नहीं बोलोगे, लड़ाई दंगे नहीं करोगे, इन सारी चीजों पे। Specially asked not to steal, चोरी नहीं करना है, ऑनेस्ट होना है। ऑनेस्टी में भी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है आपको क्या करना है, चोरी नहीं करना है। फिर क्या है, they had to observe celibacy, ब्रह्मचार्य, ब्रह्मचार्य अपनी मतलब जो डिजायर्स है उन्हें कंट्रोल करना है आपको, ठीक है, अपने आप को सेक्सुअली डिटेच करना है वर्ल्ड से, तो सेलिबेसी फॉलो करना होगा। Man had to give up everything including their clothes. और फिर वही बात है, अब डिटैचमेंट रखना है तो डिटैचमेंट में यही कि, अ, मेरी टी शर्ट, ठीक है, मेरा शर्ट और मेरे, अ, बच्चे, मेरी गाड़ी, मेरा घर, ये सारी चीजें नहीं, आपको अपने आप को डिटैच करना है। तो उन्होंने बोला कि इतना डिटैच कर दो कि आप अपने क्लोथ्स भी छोड़ दो। तो आपने देखा होगा बहुत सारे जैन सेंट्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, वो इस तरह से बिना कपड़ों के होते हैं, ठीक है। अब जैनिज्म में दो सेक्ट है, एक आपने देखा होगा एक सेंट ऐसे होते हैं जो व्हाइट क्लोथ्स में रहते हैं, तो वो श्वेतांबर सेक्ट हो गया, ठीक है, मतलब जैनिज्म धर्म है उसको अलग-अलग तरह से इंटरप्रेट किया गया। तो, आ, सफेद कपड़े में जो रहते हैं वो श्वेतांबर हो गए, और जो, आ, कह सकते हैं अपने कपड़ों को भी क्या कर देते हैं, त्याग देते हैं, वो दिगंबर सेंट होते हैं, ठीक है। तरुण सागर जी जैसे, आ, सुना होगा आपने, आया समझ में। तो, अ, अब ये जो आपको सारे रूल्स दिखे ना, तो आप रूल्स थ्योरेटिकली कितने अच्छे लग रहे हैं कि आपको ये सब काम नहीं करना है, ठीक है, मतलब आपको एब्सोल्यूट ऑनेस्टी रखना है सब कुछ। तो आप अगर देखोगे ना तो बहुत स्ट्रिक्ट होते हैं। और एक चीज और बताता हूं, क्योंकि, अ, उतना वो नहीं है ना, अ, कह सकते हैं कि विजिबिलिटी नहीं है, अ, क्योंकि उतने, अ, फॉलोअर्स तो हैं, ऐसा नहीं कह रहा हूं मैं, लेकिन, अ, धर्म को क्या है, जैसे बुद्धिज्म है, जैनिज्म है, तो, अ, जो कह सकते हैं माइनॉरिटी में जो होते हैं तो इनको हम उतना इंटरेक्ट नहीं करते, हमें उतना ज्यादा पता नहीं चलता है। एक चीज मैं आपको बताता हूं, जैनिज्म में जो उपवास, जो व्रत होते हैं, ठीक है, वो बहुत बहुत ज्यादा कठिन होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि प्रैक्टिसेस जो बहुत डिफिकल्ट होती है, प्रैक्टिसेस बहुत डिफिकल्ट होती है, तो very difficult for man and women to follow the strict rules. तो इतने स्ट्रिक्ट रूल्स थे तो इन्हें फॉलो करना सबके बस की नहीं थी। तो इसीलिए क्या होता है, तो थाउजेंड्स लेफ्ट, हाँ, मतलब सबके बस की नहीं थी, तो एक अल्टरनेटिव, मतलब हम, मैं जैन हूं मान लो, जैसे एक एग्जांपल दे रहा हूं, मैं जैन हूं तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं इस तरह से क्या करूंगा, स्ट्रिक्टली सारे प्रिंसिपल्स फॉलो करूंगा। तो स्ट्रिक्टली प्रिंसिपल्स फॉलो करने वाले कुछ लोग हुए, और कुछ लोग ऐसे भी हुए फिर जो जैन धर्म को फॉलो कर रहे हैं, लेकिन वो ये जो फॉलोअर्स हैं, ठीक है, जैसे जो मॉन्क्स हो गए, जैन मॉन्क्स, उनके, उनकी सेवा में लगे रहते हैं। तो फिर अब लोगों ने जो बहुत कठिन था तो अपने अपने हिसाब से आसान करते चले गए चीजों को। तो those, uh, thousands left their homes to learn and teach new way of life, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों ने जैनिज्म के सारे प्रिंसिपल्स को स्ट्रिक्ट होने के बावजूद भी फॉलो किया, ठीक है। And many more remained behind and supported those who became monks, nuns, providing them with food, ठीक है। तो बहुत सारे लोग जिन्हें बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट लगा तो वो घर पे ही रहते थे, लेकिन वो इनके प्रिंसिपल्स फॉलो करते थे, इन्हें फॉलो करते थे, जो मॉन्क्स थे, जो नन्स थी, उन्हें क्या करते थे, खाना देते थे, उनके लिए व्यवस्था करते थे, ठीक है। तो ये जैनिज्म की कहानी हो गई है। आगे और अगर जैसे देखें तो Jainism is more popular among the trader compare to the farmers, ठीक है। ट्रेडिंग ग्रुप के बीच में ये धर्म ज्यादा पॉपुलर हुआ as compare to farmers. Reason सोचो जरा दो मिनट के लिए बस, क्या कारण रहा होगा। कारण देखो सिंपल सा है, जैनिज्म में क्या बोला गया, अहिंसा फॉलो करना है तुम्हें, ठीक है, अहिंसा का जो पाथ है उसे फॉलो करना है, मतलब तुम्हें बिल्कुल भी वायलेंस नहीं करना है, किसी, किसी की भी, आ, मृत्यु नहीं मतलब होने देना है या फिर हत्या नहीं करना है। तो अब वो एक छोटा सा कीड़ा लगा के क्या हो जाएगा, इंसान हो जाएगा। तो इंसान को तो कोई नहीं मार रहा है खैर, ठीक है, लेकिन छोटे छोटे कीड़े ये हो गए, मच्छर हो गया, मच्छर बैठा हुआ है, क्या करना है, बस ऐसा करना है, बेचारे की तो जान चली जाएगी। लेकिन जैनिज्म में बोला कि नहीं, लाइफ मतलब लाइफ, वो हर चीज में लाइफ है। तो उस सेंस में फार्मर्स जो थे, फार्मर्स को ये रिलीजियस आइडिया बड़ा टफ लगा। क्यों? क्योंकि अब फार्मर्स को क्या करना है, इंसेक्ट को मारना पड़ेगा, उनको नहीं मारेंगे तो उनकी फसल खा जाएंगे इंसेक्ट, ठीक है। तो यहाँ पे तो सर्वाइवल वाली बात आ गई है। तो आप देखेंगे लेकिन ट्रेडर्स को ऐसा कुछ किसी को मारना पीटना नहीं, उन्हें तो सामान लेना है और बेचना है, ठीक है, ये सारी चीजें। तो ट्रेडर्स में ज्यादा पॉपुलर हुआ रिलीजन, ठीक है, जैनिज्म जो है ट्रेडर्स में ज्यादा पॉपुलर हुआ एज कंपेयर टू फार्मर्स। कारण मैंने आपको बता दिया क्यों, क्योंकि farmers who had to kill insect to protect their crops found it more difficult to follow the rules. जो रूल्स दिए गए हैं, जो रूल्स डॉक्ट्राइन में प्रिस्क्राइब किए गए हैं, उन्हें ज्यादा डिफिकल्ट लगे, ठीक है। अब देखो spread of Jainism, spread of Jainism मैं आपको बताता हूं किस तरह से फैला। तो spread to different part of North India, Gujarat, Tamil Nadu and Karnataka. तो इंडिया में जैनिज्म फ्लरिश हुआ, ठीक है, अलग-अलग पार्ट्स में फ्लरिश हुआ, अलग-अलग जगह पे बहुत सारे फॉलोअर्स, आप जैसे देखेंगे बहुत सारे फॉलोअर्स, बहुत सारे फॉलोअर्स आज भी है जैनिज्म के, ठीक है, इस धर्म को फॉलो किया जाता है। और अब जो टीचिंग्स थी महावीरा की, तो महावीरा की टीचिंग्स उनसे पहले जो तीर्थंकर्स हुए उनकी टीचिंग्स जो थी, तो initially they were transmitted orally, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा वैदिक टेस्ट में भी क्या हुआ था, बुद्धिज्म में भी क्या हुआ था कि शुरुआती दौर में आ, महावीरा जो थे, गौतम बुद्धा जो थे, इन्होंने जब बोला वो उनके शिष्यों ने सुना, शिष्यों ने सुन लिया, स्मरण कर लिया, याद कर लिया, वो और सुनाते चले गए आगे। तो ओरली सारी चीजें चलती जा रही थी, ओरली सारी चीजें चलती जा रही थी। तो इनिशियली ट्रांसमिटेड ओरली, फिर क्या होता है, they were written down in the form in which they are presently available. तो आज जो रिटन टेक्स्ट अवेलेबल है, तो ये कब लिखे गए थे, जिस तरह से आज आप देखते हो, तो ये लिखे गए थे presently available at the place called Vallabhi, ये ध्यान रखना, ठीक है। वल्लभी एक जगह है गुजरात में, आप आगे पढ़ोगे, ठीक है, आने वाले चैप्टर में मैप ऐप पे भी दिखाऊंगा मैं आपको। तो वल्लभी में, आ, Vallabhi in Gujarat about 1500 year ago, तो मतलब 500, मतलब आप देख रहे हो महावीरा की बर्थ के लगभग लगभग एक सा-, एक हजार साल बाद उनकी टीचिंग्स को लिखा गया। एक हजार साल तक क्या हो, चलता रहा कि उन्होंने जो टीचिंग दी वो वर्बली ओरली क्या होते चलेगी, ट्रांसमिट होते चलेगी, एक इंसान से एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में, इस तरह से। फिर अल्टीमेटली क्या होता है, 500 एडी, अ, या फिर कॉमन एरा जो है उस टाइम पीरियड में लिखी गई, ध्यान रहेगा ये। So this was all about Jainism. Jainism के कुछ प्रिंसिपल्स, जैनिज्म की कुछ इंटरेस्टिंग चीजें, वो सारी चीजें मैंने आपको बताई इस वीडियो में। आशा करता हूं आपको समझ में आई है, ठीक है। अब इसे टॉपिक से कनेक्ट कर लेना कि हाँ इस तरह से नए नए रिलीजियस आइडियाज जो हैं तो डेवलप हो रहे थे इस टाइम पीरियड में। क्लियर हुआ? तो इसी के साथ हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section.
Magnet brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं। टॉपिक है हमारा द संघा। अब संघा क्या चीज है यहाँ पे समझो, ठीक है। आप क्योंकि पहले पढ़ के आए हुए शब्द, तो अभी बहुत सारे लोग कंफ्यूज होंगे, सारी चीजें क्लियर करेंगे हम। पहले टॉपिक से रिलेट करते हैं एक बार कि आपने ये देख लिया जो ट्रांजिशन टाइम पीरियड था, लेटर वैदिक टाइम पीरियड से महाजन टाइम पीरियड वाला, वहां पे डेवलपमेंट जो हो रहा था, तो उस डेवलपमेंट में आपको देखने को मिला कि सिर्फ पॉलिटिकल डेवलपमेंट नहीं हो रहा था, लोगों के पास नए आइडियाज, नए थॉट्स, ठीक है, नए क्वेश्चंस के आंसर ढूंढ रहे थे, सारी चीजें हो रही थी, ठीक है। अब जब ये सारा सब कुछ बदलाव आ रहा था, तो इस बदलाव में, ठीक है, इस बदलाव में क्या होता है, इस बदलाव में बहुत सारे नए नए इंस्टीट्यूशंस बनते हैं, ठीक। हर धर्म जो निकल के आया उस समय पे, जैसे जैनिज्म है, बुद्धिज्म है, वो क्या बात करते थे, वो ज्ञान मार्ग की बात करते थे, बोलते थे कि हमें नॉलेज सीख करना है, ठीक है, हमें नॉलेज सीख करना है। यहां तक चीज समझ आ गई थी। अब how to achieve that knowledge, अब उस नॉलेज को अचीव कैसे करोगे? ऐसा तो नहीं कि बाजार में मिल रहा है एक रुपए किलो, ठीक है, नॉलेज आपको कैसे मिलेगा? तो दोनों जो दो मेजर रिलीजन उस समय पे जैसे इमर्ज हुए, बुद्धिज्म, जैनिज्म, ठीक है, तो बुद्धा ने, महावीर ने, दोनों ने ही क्या कहा, दोनों ने कहा both the Mahavir and Buddha felt that only those who left their home could gain true knowledge, ठीक है, नॉलेज चाहिए, मिलेगी नॉलेज, लेकिन कैसे मिलेगी? जिसे सत्य की तलाश है, ठीक है, ट्रू नॉलेज की तलाश है, उसे अपना घर बार सब छोड़ के बाहर जाना पड़ेगा। अब सवाल यहां पे ये आता भैया कि हम घर बार छोड़ के चले जाएंगे, लेकिन फिर रहेंगे कहां? और ऐसा तो नहीं कि रोड पे चलते चलते नॉलेज मिल जाएगी, हमें नॉलेज देने वाला इंसान भी तो होना चाहिए, ठीक है। वो एनलाइटमेंट कैसा आएगा, गुरु कौन बनेगा हमारा, ठीक, इस तरह का सवाल था। तो ये पर समझ में आया क्या है, ऐसे ऐसे वाले पर नहीं है ये। तो उस सेंस में क्या है कि संघा जो है, अब संघा यहां पे इमर्ज होकर आता है जब आ, देखा कि हाँ लोगों को नॉलेज चाहिए और नॉलेज तब मिलेगी जब लोग घर छोड़ेंगे। अब घर छोड़ने को क्यों कह रहे हैं? क्योंकि उन्होंने कहा कि आपको वर्ल्डली अटैचमेंट जो है ना, इससे पहले बाहर निकलना होगा। अब आप सोचो कि आप क्या कर लो, आप अपने आ, मतलब अपने बच्चों बच्चों के साथ भी रह लोगे, जैसे एक एग्जांपल दे रहा हूं, आपके बच्चों के साथ भी रह लो, आप आपकी गाड़ी भी चला लो, आपके घर से भी आपको प्यार है, आपके डॉगी से भी आपको प्यार है, और आप बोल रहे हो हमें सही नॉलेज भी चाहिए, ठीक है, तो वो डिफिकल्ट है, इंपॉसिबल नहीं है, डिफिकल्ट था। तो उन्होंने बोला कि ये सब त्याग करो, मोह माया है, ठीक है, और क्या करो फिर सत्य की तलाश में निकलो, फिर आपको नॉलेज मिलेगा, ठीक है। तो उसी चीज को करने के लिए अब जैसे आप निकल तो आएंगे घर छोड़ के, लेकिन जाएंगे कहां, कहां नॉलेज मिलेगा, सवाल वही है ना, पर जाएंगे कहां हम? तो देयरफॉर दे अरेंज, तो जो बुद्धिस्ट मॉन्क्स थे या फिर कह सकते हैं जैसे बुद्धा और जैनिज्म के टाइम पे अगर जैसे आप देखेंगे महावीर, तो they arrange for them to stay together in the sangha, ठीक है, an association of those who left their homes. तो अब सब शिष्य बनने आ गए बुद्धा के, ठीक है, सब शिष्य बनने आ गए, उन्होंने बोल दिया हमें तो ज्ञान चाहिए, आप जैसा ज्ञान दोगे हम ले लेंगे, लेकिन आपको हमें हम रखना भी तो होगा।
तो गौतम बुद्ध ने क्या बोला कि हम संघ बनाएँगे एक, ठीक है, संघ बनाएँगे, ग्रुप बनाएँगे। संघ का मतलब क्या होता है? संघ का मतलब ये होता है ग्रुप, ठीक है। तो उन्होंने क्या बोला कि सारे लोग जो घर छोड़ के आए हैं सब हम एक साथ रहेंगे और एक साथ हम नॉलेज की तलाश करेंगे, ठीक है। मैं आपको क्या दूँगा, ज्ञान दूँगा, आपको वो ज्ञान लेना रहेगा, ठीक। तो एक एसोसिएशन बनी जितने भी लोग घर छोड़ के आए। तो इस तरह से क्या होता है, अब आप बोलोगे सर इतना फाइनेंस, आप फाइनेंस फाइनेंस की बात करते हो पैसा कहाँ से आएगा? तो देखो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आपको फाइव स्टार होटल में रखेंगे, ठीक है। नॉर्मल लाइफ जीना था और आगे समझाते जाऊँगा कि सारे लोग एक साथ आए, बस रहेंगे, जो ग्रुप बना एसोसिएशन वो संघ कहलाएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कोई इंस्टीट्यूशन बना है कि बढ़िया सी बिल्डिंग बिल्डिंग बनी है, सिर्फ वो जो लोगों का एक समूह बना है उसे संघ कहा, ठीक। तो अब जैसे आपके पास में कहाँ से आपको नॉलेज मिली है, तो विनय पिटक का बुद्धिस्ट लिटरेचर जो है उससे हमें क्या जानने को मिलता है कि rules made for Buddhist Sangha were written in this book. तो विनय पिटक का जो है तो इस बुक में जो बुद्धिस्ट संघ, बुद्धिस्ट संघ बने, जैनिज्म में भी इसी तरह से ग्रुप बनाए गए, संघ बनाए गए, ठीक है। तो बुद्धिस्ट संघ जो बने तो उस, उस हिसाब से हमें पता चलता है कि अच्छा संघ के रूल्स क्या है, संघ में जो लोग आ रहे हैं उनकी लाइफ कैसे चलती थी। चलो देखते हैं कैसे चलती थी, क्या रूल्स थे। तो all man could join the Sangha. अब यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, all man could join the Sangha इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ मैन ही ज्वाइन कर सकते हैं। ऑल मैन मतलब वो जेंडर न्यूट्रल टर्म की तरह देखो उसको, ऑल मैन मतलब सभी लोग, ऑल पीपल कैन ज्वाइन, ठीक है। तो ऑल कुड ज्वाइन संघा ऐसा रहेगा, क्यों? क्योंकि आगे एविडेंस मिलेंगे आपको जहाँ विमेन भी ज्वाइन करती है संघा, ठीक है। तो other others have to take permission for joining Sangha. अब क्या होता था कि सारे लोग अपनी इच्छा, जैसे मैन यहाँ पे स्पेसिफिकली इसलिए लिख दिया क्योंकि मैन को इंडिपेंडेंट बताया गया है कि वो ज्वाइन कर सकते हैं, बाकी उसके अलावा जो जैसे दूसरी कैटेगरी के लोग हो गए, जैसे बच्चे हो गए, ठीक है। अब आपकी इच्छा हो गई कि सर बुद्धिज्म इतना पढ़ लिया हमने, इतने इन्फ्लुएंस हो गए कि I want to convert myself into Buddhism, ठीक है। तो अब आप बोलोगे बुद्धिज्म में कन्वर्ट होना हम जाएँ, तो उन्होंने क्या बताया कि आपको अगर संघा ज्वाइन करना है तो children had to take the permission of their parents, बच्चों को पेरेंट्स की परमिशन लेना होगी, ठीक है। संघा ज्वाइन कर सकता है हर इंसान, हर महिला, हर पुरुष, सब कर सकते हैं, लेकिन ये जो दूसरी कैटेगरी बताई गई है कि बच्चों को क्या लेना होगा, अपने पेरेंट्स से परमिशन लेना होगी, ठीक है। स्लेव्स को अपने मास्टर्स से लेना होगी, मतलब मान लो आप मेरे गुलाम हो, ठीक है, तो आपको क्या करना होगा, मुझसे परमिशन लेना होगी कि क्या मैं बुद्धिज्म को अपनाना चाहता हूं, क्या मैं संघा ज्वाइन कर लूं, बोल दूँगा ठीक है जाओ। तो उस तरह से क्या है, स्लेव्स को अपने मास्टर्स से परमिशन लेना होगी, डेप्टर्स को अपने क्रेडिटर्स थे, मतलब जिसने उधार लेके रखा है उसको, जिसको उधार देना है उससे परमिशन लेनी होगी। मान लो कि आ, चलो अब मैं विक्टिम बनता हूं इस बार, ठीक है, कि मैंने आपसे पैसे उधार लिए थे, अब मैं तो संत बन गया, मॉन्क बन गया जाके, ठीक है, बुद्धम शरणम गच्छामि बोल दूँगा मैं तो, फिर आपके पैसे तो डूब जाएँगे। तो उस सेंस में उन्होंने बोला कि सोसाइटी में सबको जस्ट चलना चाहिए। तो उन्होंने बोला कि अगर किसी के ऊपर किसी का कर्ज है, डेप्टर्स को अपने क्रेडिटर्स से परमिशन लेना होगी। अगर क्रेडिटर्स बोल देते कि आप तो बहुत अच्छे काम के लिए जा रहे जाओ, ठीक है, आप संघा ज्वाइन कर लो, आप मॉन्क बन जाओ, ठीक है, आप संन्यासी बन जाओ, जैसे भिक्खु अभी हम आगे पढ़ेंगे, तो क्रेडिटर अलाउ कर देंगे तो जा सकते हो। फिर महिलाओं के लिए, महिलाएँ भी ज्वाइन कर सकती हैं पर विथ their husbands permission, ठीक है, तो अपने पतिदेव की आज्ञा के बिना वो संघ ज्वाइन नहीं कर सकती है। ये कहानी है, ठीक। तो सभी लोग ज्वाइन कर सकते हैं। संघ क्या है वो बताया मैंने, कैसे ज्वाइन करेंगे वो भी बताया मैंने आपको। अब वहां पे करते क्या थे, ठीक है, संघ में कोई पार्टी वार्टी थोड़ी ना होती थी, वहां पे होता क्या था, ठीक। तो लाइफ ऑफ संघ अगर बताएं हम आपको, तो men and women who join the sangha led simple lives. वही वाली चीज मैं बताई, बहुत सिंपल लाइफ जीना है, गुरु से अपने को नॉलेज लेना है, दैट्स इट, ठीक है। तो बहुत सिंपल जीवन जीना है उन्हें, ठीक। They meditated for most of the time and went to cities and villages to beg for food during fixed hours, ठीक है। ये समझना क्या होता है कि मेडिटेट करते थे अधिकतर समय तक मेडिटेशन। तो आप भी आज, जैसे आज भी आप अगर देखोगे तो अभी आप आगे पढ़ेंगे, आगे बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री वगैरह के बारे में तब और बताऊंगा। तो बुद्धिस्ट मॉन्क्स जो होते हैं उनका मे, मेजर टाइम जो रहता है वो मेडिटेशन और इन सारी चीजों में निकल जाते हैं। तो they meditated for most of the time and went to cities and villages to beg for food, ठीक है। गांव गांव जाते थे, शहर शहर जाते थे, किस लिए जाते थे? खाना मांगने के लिए। जैसे मैंने आपको बताया, आपको ऐसा नहीं है कि छत, क्या बोलते हैं कि छप्पन भोग लगेंगे, सारी चीजें होंगे, जो पेट भर जाए बस उतना खाना चाहिए रहेगा, तो उतना भीख मांग के आदमी कमा सकता है। तो एक टाइम फिक्स रहता है कि सुबह जाएंगे, शाम में जाएंगे, और सब जाते थे, गौतम बुद्ध भी जाते थे, उनके शिष्य भी जाते थे, सब अपने अपने हिस्से का खाना भीख मांग के लेते थे, ठीक है। और इसीलिए उन्हें क्या कहा जाता था, भिक्षुस, भिक्षुस भी कहा जाता था। जैसे भिक्षु भिक्षु जो होता है तो भिक्षु कहा जाता था उन्हें। अब भिक्षु का मतलब ये होता है जिसने रिनाउंस कर दिया होगा, सब कुछ उसने त्याग दिया होगा, वो क्या है, एक भिखारी है बस, वो अपने अपने जीवन यापन के लिए भीख मांग रहा है, ठीक है। तो जैसे फीमेल भिक्षुनीज होती थी, भिक्षुनीज होती थी जो, ठीक है, तो वो भी क्या करती थी, जैसे महिलाएं वो भी मांगती थी और पुरुष जो थे वो भी भिक्षुस कहलाते थे, ठीक। They they taught others and help one another, ठीक है। तो एक दूसरे को सिखाते थे, एक दूसरे की मदद करते थे, सारे मिलकर रहते थे। अब देखो एक पॉइंट यहां पे मजेदार है, they also had meetings to settle any quarrel that took place within the sangha, ठीक है। तो अब कभी कभी लड़ भी लेते थे, तो अगर कोई क्वेरल हो जाता था, ठीक है, कोई समस्या हो जाती थी, तो उसको सुलझाने के लिए मीटिंग्स भी होती थी संघा में, क्योंकि सारे लोग एक ही साथ रह रहे हैं, अपना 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 एनलाइटमेंट की तलाश कर रहे हैं, सब सोच रहे हैं कि मुझे परम ज्ञान की प्राप्ति हो जाए, ठीक है, सब अपने अपने लक्ष्य पे लगे हुए थे। क्लियर हुआ? तो ये मैंने आपको क्या बताया कि लाइफ किस तरह की थी वहां पे, ठीक है, क्या था संघा वो क्लियर हो गया, लाइफ किस तरह की थी। अब कौन ज्वाइन करता था संघा, ठीक है, तो जैसे आप, मैंने आपको बताया सभी ज्वाइन कर सकते थे, तो सभी ज्वाइन कर सकते थे, तो कैटेगरी भी बताई आपकी बुक में, जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, merchant, labour, barber, courtesan, slaves. तो अब ये चीज आप देखो और वैदिक टेक्स्ट से कंपेयर करो इसे। वैदिक टेक्स्ट में क्या था, वेद वगैरह कौन है, तो वेद कौन पढ़ेगा, कौन रिचुअल्स परफॉर्म कर सकता था, तो वर्ण सिस्टम के हिसाब से अगर देखोगे आप तो उसमें यह था कि हाँ ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र नहीं कर सकते थे। लेकिन बुद्धिज्म में बोला कि भैया एनलाइटमेंट चाहिए, ज्ञान चाहिए, तो ज्ञान तो सभी को मिलना चाहिए ना। तो उन्होंने क्या कहा कि नीचे का जो शूद्र वाला सेक्शन, जो सो कॉल्ड शूद्र थे वैदिक सोसाइटी के, उन्हें भी यहां पे एनलाइटमेंट का मौका मिला, इक्वालिटी मिली। तो इस सेंस में पॉपुलैरिटी इस रिलीजन की बढ़ी, ठीक है, बुद्धिज्म की पॉपुलैरिटी इस सेंस में बढ़ी है। तो सभी लोगों ने ज्वाइन किया, ब्राह्मण, क्षत्रिय, merchants, labour, barber, courtesan, slaves, सभी लोगों ने बुद्धिज्म में ये जो संघा था इसे ज्वाइन किया, ठीक है, अपने एक्सप्लोरेशन के लिए कह सकते हैं, अपने नॉलेज की, अपने नॉलेज के अटेनमेंट के लिए, एनलाइटमेंट के अटेनमेंट के लिए उन्होंने संघ ज्वाइन किया। Many of them wrote down the teachings of Buddha, ठीक है। अब ये जब संघ में रहते थे तो सिखाया बुद्ध ने, तो बुद्ध ने जो सिखाया सुना उन्होंने लिख लिया, बोला कि इसे प्रिजर्व करके रखना चाहिए, नोट्स बना लिए, ठीक है। तो, uh, many of them wrote down the teachings of Buddha. Uh, some of them also composed beautiful poems, uh, describing their life in the Sangha. तो अब क्रिएटिविटी भी होती है किसी किसी के अंदर, पोएम वगैरह लिखना भी चालू कर दिया। तो इस तरह से उन्होंने सारी चीजों को दर्शाया कि संघ में जीवन कैसा था, ठीक है। अब ये संघ जो आपने पढ़ा है और जो आप चैप्टर 5 में पढ़ के आए हो, ठीक है, वज्जी वाले उसमें, तो उनमें क्या डिफरेंस आया? देखो वो एक डेलिबरेटिव असेंबली जो पॉलिटिकल इंपॉर्टेंस रखती थी, ठीक है। आपको वहाँ पे आपका महाजनपद चलाना है, वो आपका पूरा देश है वो एक तरह से वो चलाना है, उसे चलाने के लिए आप संघ बनाते थे वहाँ, ठीक है। और यहाँ संघ क्या बना है? यहाँ स्पिरिचुअल फुलफिलमेंट के लिए बना है। आप अपनी धार्मिक, कह सकते हैं अपनी स्पिरिचुअल फुलफिलमेंट के लिए संघ में आ रहे हो, ग्रुप में आ रहे हो, ठीक है। तो ये यहाँ पे संघ की कहानी अलग है, वो वाला संघ अलग था, ये वाला संघ अलग है, ध्यान रहेगा। बाकी जैसे देखा जाए तो अल्टीमेटली ग्रुप को ही संघ कहा जा रहा है। वहाँ पे पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स आइडियाज के साथ में था, यहाँ पे अगर आप देखो तो रिलीजियस आइडियाज ऑब्जेक्टिव्स के साथ है। क्लियर हो गया? So this was all about the Sangha. Next video में हम क्या पढ़ेंगे? मोनेस्ट्री के बारे में पढ़ेंगे। अब जैसे आपने बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री के बारे में सुना होगा, ये मोनेस्ट्री क्यों बनाई गई, कैसे बनाई गई, कहां बनाई गई, किसने बनाई गई, सारे सवाल जो है वो आपके क्या होने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। आया समझ में ये टॉपिक हमारा कंप्लीट होता है। किसी प्रकार के डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet Brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे मोनास्ट्रीज के बारे में। मोनास्ट्रीज क्या होती है, सबसे पहला सवाल आपके मन में यही होगा। कौन बनवाता है सर, क्यों बनवाते हैं, कैसे बनवाते हैं, ये सारे सवाल जो है आपके वो इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, सुलझाने वाले हैं। देखो आप सभी लोगों ने वीडियोस में, मूवीज में इस तरह से बुद्धिस्ट मोनास्ट्रीज देखी होगी, बुद्धिस्ट मॉन्क्स को देखा होगा, छोटे-छोटे मॉन्क्स भी होते हैं आपके बराबर, ठीक है, सिक्स्थ क्लास में, तो ये सारी चीजें आपने देखी होगी, ठीक है। बहुत सारे लोग घूमने भी गए होंगे यहाँ पे मोनास्ट्रीज में। तो जैसे आप देखेंगे आप इंडिया में भी मोनास्ट्रीज हैं बहुत सारी, अरुणाचल प्रदेश में तवांग मोनास्ट्री है, ठीक है, हेमिस मोनास्ट्री है। तो इस तरह से क्या है, मोनास्ट्रीज हैं बहुत सारी। मोनास्ट्रीज होती क्या है, तो आपने अभी पिछले वीडियो में संघ पढ़ के आए थे। अब संघ क्या हो गया, ग्रुप हो गया। तो जो सारे इंसान, जो सारे लोग जो क्या चाहते थे, नॉलेज सीख करना चाहते, जो चाहते थे कि सत्य की तलाश में निकले हुए हम, हमें परम ज्ञान, एनलाइटमेंट मिल जाए हमें, जो लोग इस तरह की सोच रख रहे थे, वो लोग क्या करते हैं, वो लोग एक साथ रहते हैं, मेडिटेट करते हैं, सारी चीजें करते हैं, लेकिन अब उन्हें over the period of time क्या होगा कि एक जगह पर रह के करना होगा ना, मतलब एक स्पेस भी तो लगेगा, वैसे नहीं रोड पे बैठ के करने लगेंगे मेडिटेशन, तो वो स्पेस भी लगेगा, तो उनका जो रेसिडेंशियल एरिया कहलाएगा वो मोनास्ट्री कहलाएगा। इसका इवोल्यूशन कैसे क्या हुआ वो सारी चीजें आप सिस्टमेटिकली समझते चलो। तो both Jain and Buddha monks, ठीक है, went from place to place. अब क्या होता था, जैसे आप देखोगे तो जैनिज्म, बुद्धिज्म, ये जो मॉन्क्स होते थे, ठीक है, ये एक जगह से दूसरी जगह मूव करते रहते थे कंटिन्यूअसली। अब क्यों मूव करते थे? ऐसे नहीं ट्रैवलर है, बहुत शौक है घूमने का, वो ट्रैवल इसलिए करते थे क्योंकि वो अपना संदेश लोगों तक पहुंचाना चाहते थे, अपनी टीचिंग्स, बुद्धा की टीचिंग लोगों तक पहुंचाना चाहते थे वो, ठीक है, महावीर की टीचिंग लोगों तक पहुंचाना चाहते थे। तो अब आज क्या है, आज तो अगर आपको कोई मैसेज पहुंचाना है, किसी की कोई शिक्षा पहुंचाना है, तो आप क्या करते हो, व्हाट्सएप, फेसबुक, इन सारी चीजों से क्या कर लेते हो, बहुत आसानी से पहुंचा देते हो। लेकिन उस समय पे पॉसिबल नहीं था, तो उस समय पे फिजिकली खुद मूव करना पड़ता था मॉन्क्स को, ताकि वो अपना संदेश लोगों तक पहुंचा पाए, बुद्धा का संदेश, महावीर का संदेश लोगों तक पहुंचा पाए, ठीक है। तो इस कारण से क्या होता है, वो Jain and Buddha monks went from place to place, clear है, for teaching people, to teach people, ये क्लियर हुआ। अब क्या होता था देखो, तो साल भर वो मूव नहीं कर सकते थे। The only time they stayed in one place was during rainy season. जब तक मौसम ठीक है, मौसम ठीक है इन द सेंस कि जो दूसरे सीजन्स रहेंगे, समर्स, विंटर्स, ठीक है, तो उसमें क्या करेंगे, उसमें तो कंटिन्यूअसली मूव करते रहेंगे। क्यों? क्योंकि ठीक है गर्मी है तो आ, मान लो कि पतले कपड़े पहन लेंगे, विंटर्स हैं तो मोटे कपड़े पहन लेंगे और चलते रहेंगे, लोगों को बताते रहेंगे, सिखाते रहेंगे। अब लेकिन क्या होता है कि मान लो जब बारिश आ गई, तो बारिश में प्रैक्टिकली पहले क्या होता था, पहले लोग रुक जाते थे, मूव नहीं करते थे, कहीं आना जाना बंद रहता था चार महीने के लिए। बहुत सारे रीजन थे, क्योंकि बारिश भी पहले बहुत ज्यादा होती थी, साथ ही साथ में पहले मोटरेबल रोड नहीं होते थे ना, मतलब रास्ते कच्चे होते थे, रास्ते कच्चे होते थे, इसका मतलब क्या है कि एक बार बारिश गिर गई, मतलब बारिश हो गई, एक बार पानी गिर गया ज्यादा, तो उन रास्तों पर फिर चलना मुश्किल हो जाता था, दिक्कतें आती थी। नदी, पहले ब्रिज नहीं होते थे, नदी पार करना पॉसिबल नहीं हो पाता था। तो देखो ये चीज आप देखना, कंटिन्यूटी कैसे समझते हैं हम कि कल्चर जो है ना, कल्चर सिर्फ एक रिलीजन से कभी नहीं बनता है। ये चीज आप देख रहे हो बुद्धिज्म, जैनिज्म के पर्सपेक्टिव से पढ़ रहे हो, यही चीज क्या है, आज से ना कुछ तो आज से सौ साल पहले चौमासे होते थे, ठीक है, आपके दादाजी वगैरह अगर हैं तो उनसे पूछिएगा कि चौमासे वाला सिस्टम क्या होता था। तो जो हिंदू सेंट्स हैं वो भी क्या करते थे, वो भी चार महीने के लिए जिस गांव में रुके हुए हैं तो उसी गांव में रुक जाते थे, जैसे वो भी कंटिन्यूअसली मूव करते हैं। तो अगर मान लो बारिश लग गई और वो किसी गांव में, तो वहीं रुकते थे, चार महीने लोगों से भिक्षा मांगते थे, वहीं रहते थे, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है कि रेनी सीजन जो रहता है उस समय पे मूवमेंट बंद हो जाती है, रेनी सीजन पे मूवमेंट बंद हो जाती है। तो therefore, therefore their supporters built temporary shelters for them in gardens, ठीक है, और they lived in natural caves in hilly areas. तो अब क्या होता था, जो मॉन्क्स थे, those who were on continuous move, ठीक है, टीचिंग पीपल, तो वो लोग क्या करते हैं, वो रुक जाते हैं, ठीक है, और उनके जो सपोर्टर्स होते थे उनके लिए एक टेम्पररी सेटलमेंट, क्योंकि पता है चार महीने रुकना, चार महीने बाद फिर अपना वही काम है, लोगों को अपना संदेश पहुंचाना है, तो चार महीने के लिए वो रुकते थे। तो अब जब रुकते थे तो उनके सपोर्टर्स, उनके फॉलोवर्स जो होते थे मॉन्क्स के, वो उनके लिए टेम्पररी शेल्टर बना देते थे। टेम्पररी शेल्टर्स गार्डन में हो सकता है, नेचुरल केव्स में बना दिया जाता था। तो जैसे अब आपको ये इमेज दी आपकी बुक में, क्या है ये? A cave hollowed out in hills, ठीक है। This is a cave in Karle, present day Maharashtra, present day Maharashtra. Monks and nuns lived and meditated in this shelters. तो अब देखो यहाँ पे क्या है, एक बहुत अच्छी चीज बताता हूँ जो कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं, ध्यान रखना क्वेश्चन कैसे आते हैं। अब आप क्या देखोगे, rock cut architecture, art and culture वाले पार्ट से। तो rock cut architecture, Buddhist monasteries जो है या फिर बुद्धिस्ट केव्स, तो यहाँ पे क्या है आप देखोगे तो उस टाइम पीरियड में क्या होता है, इस तरह से टेम्पररी सेटलमेंट्स बनाए जाते थे उनके सपोर्टर्स के द्वारा। तो वेस्टर्न पार्ट में आपको ऐसे क्या है, डगआउट केव्स मिलेगी हिली एरियाज में, ठीक है, जैसे वेस्टर्न ये महाराष्ट्र का दिया हुआ है, ठीक है। तो ऐसे कनेक्ट करना होगा, एनसीईआरटी में से कहां क्या पढ़ना है, कैसे कनेक्ट करना है, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पढ़ के तो आप एक दिन में पूरी बुक खत्म कर सकते हो, लेकिन रीडिंग ही नहीं लगाना है ना, उसको कनेक्टिविटी डेवलप करना बहुत ज्यादा जरूरी है। क्लियर हुआ? अब आगे देखो क्या, तो over the period of time, over the period of time many supporters of monks and nuns and they themselves felt the need of more permanent shelters. अब जैसे क्या होता है, संघ बड़ा होते चले गया। अब संघ जब बड़ा होते चले गया तो समय के साथ में क्या लगा, बहुत सारे मॉन्क्स को, बहुत सारी नन्स को, ठीक है, monks is for male and nuns is for female. तो अब बहुत सारे भिक्षुस को, भिक्षुनीस को क्या लगा कि अब हमें एक परमानेंट सेटलमेंट चाहिए रहेगा जिसमें हम क्या कर सके, अपने जो अपना संघ है, अपना जो ग्रुप है, वो सारे लोग एक साथ वहां रह सके, मेडिटेट कर सके। तो परमानेंट स्ट्रक्चर जब बनाने की बात करी तो वो परमानेंट स्ट्रक्चर्स मोनास्ट्रीज कहलाए, ठीक है। तो देयरफॉर मोनास्ट्रीज वर बिल्ड, जैसे गोम्पास भी कहा जाता है अरुणाचल प्रदेश वगैरह में, बुद्धिस्ट मोनास्ट्री, तवांग मोनास्ट्री जैसे मैंने आपको बताई, ठीक है। तो देयरफॉर मोनास्ट्रीज वर बिल्ड। और इन्हें क्या कहा जाता है, इन्हें विहारास भी कहा जाता है, ये भी ध्यान रखना है, बुद्धिस्ट मोनास्ट्रीज को विहारास भी कहा जाता है। The earliest viharas were made of wood and then of bricks. तो पहले लकड़ी से बनाए गए, बहुत शुरुआत में जो बनाए गए, फिर जैसे इवोल्यूशन हो रहा है ना टाइम के साथ धीरे धीरे, तो ब्रिक्स से बनाए गए, मिट्टी से बनाए गए, ईंट से बनाए गए। फिर क्या होता है, somewhere even in the caves that were dug out in hills, specially in western India. तो rock cut architecture related to religion, Buddhism से जुड़ा हुआ जो आपको देखने को मिलेगा। तो जैसे एक गुफा होती, एक हिल है मान लो, ठीक है, ये पहाड़ था, अब इस पहाड़ में क्या करा, इतनी रॉक को कार्व कर दिया और ऐसी ऐसा अंदर से क्या कर दिया, कार्विंग निकाल के डग आउट करके एक केव बना दी, गुफा बना दी, वहां पे मेडिटेशन हो रहा है बढ़िया। तो ये वो तो मोनेस्ट्री ऐसी निकल के आ गई वेस्टर्न इंडिया में। क्लियर? अजंता एलोरा वाली जो गुफाएं हैं ना, तो वो आपको मतलब एक तरह से ऐसे रिलेट करना कि वो किस तरह से रॉक कट है। अगर आप घूमने गए हो तो वहां पे रॉक कट मतलब एक चट्टान में से आप क्या कर रहे हो, हिस्सा काट के गुफा बना दे रहे हो मोनेस्ट्री टाइप से, कि वहां पे आराम से रह सके, मेडिटेशन कर सके, अपने लेक्चर्स दे सके। कौन? मॉन्क्स। ठीक। The land on which the viharas, अब जैसे विहारा बनाए जा रहे हैं, मान लो अगर मान लो आ, क्या हो रहा है कि इस तरह की कोई मोनेस्ट्री बनाई जा रही है, तो अब ये तो दिखती बात है कि आपको जमीन पे बनाई गई है। तो इस तरह से जब मोनेस्ट्रीज बनाई जाती थी तो the land on which the viharas was built was donated by a rich merchant और अ लैंडलॉर्ड और द किंग। ठीक है, तो यूजुअली जो लैंड वाला पार्ट होता था वो किसी इन्फ्लुएंशियल किंग, लैंडलॉर्ड जिनके पास जमीन ज्यादा होती थी वो डोनेट कर देते थे, बोलते थे कि हाँ यार अच्छा इंसान है, ठीक है, संत आदमी है, तो इन्हें क्या कर देते हैं हम जगह दान दे देते हैं, यहाँ पे वो मोनेस्ट्री बना सके अपनी, ठीक है। फिर क्या होता था, तो the local people came with gifts of food, clothing and medicine for the monks and nuns. अब आपको पता है इन्होंने तो सब त्याग दिया, इन्होंने बोल दिया कि हमने हमारा तो कुछ नहीं, एक पैसा भी नहीं बचाया हमने। तो लोकल पीपल जो है उनके पास किस लिए आते थे, लोकल पीपल इनके पास आते थे गिफ्ट लेके, ठीक है, लोकल पीपल इनके पास आते थे मेडिसिन लेके, लोकल पीपल आते थे इनके पास कपड़े लेके, वो गिफ्ट के फॉर्म में लाते थे कि प्रभु ये आप रख लीजिए, और बदले में क्या होता था वो उनके पास बैठते थे तो in return they taught the people, वो उनको अपने लेक्चर्स देते थे, ठीक है, लेक्चर्स ऐसे सोशल साइंस वाले नहीं, मतलब वो बताते थे फिलोसॉफी, बुद्धा की टीचिंग्स, महावीर की टीचिंग्स, ये सारी चीजें उन्हें बदले में समझाई जाती थी। आया समझ में? तो ये मोनेस्ट्रीज थी, मोनेस्ट्रीज के बारे में बताया। तो अब जो संघ है तो संघ क्या हो गया, over the period of time कोई सिस्टमेटिक वे में एक इंस्टीट्यूशन, मतलब जहां मोनेस्ट्री जहां रह सके मॉन्क्स, उनके लिए वो बनाई गई, ठीक है। तो ये ये भी डेवलपमेंट हुआ, ये मैंने आपको बताया रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से डेवलपमेंट हुआ, ठीक है। तो वैसे अगर देखा जाए तो आपकी बुक का ये लास्ट टॉपिक था, ठीक है, लेकिन इसमें एक बॉक्स और बचा अभी, आश्रम सिस्टम जो है, बुद्धिज्म जैनिज्म में आपने देख लिया क्या डेवलपमेंट हो रहा था, आश्रम सिस्टम हिंदुइज्म में जो डेवलप हुआ था वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। यहाँ पे एक बहुत सुंदर सा टेक्स्ट है, ये देखो क्या है, a Buddhist text tell us, ठीक है, तो टेल्स अस क्या बोलता है Buddhist text, just as the water of rivers lose their names and separateness when they flow into the mighty ocean. तो क्या है, जब आप समुद्र में जाके देखते हो ना, तो समुद्र में तो सारी नदियां आके अपना पानी डाल देती है। अब आप आइडेंटिफाई कर सकते हो क्या कि ये इस नदी का पानी है, ये इस नदी का नाम ये है, पूरा समुद्र बन जाता है वो तो, ठीक है। तो उसी तरह से क्या बोला है कि so are varna and ranks and family forgotten when the followers of Buddha join the order of monks, ठीक है। तो जब आप मॉन्क बनते हो इस तरह से, ठीक है, तो आपका कौन सा वर्ण है, आपकी क्या रैंक है, आपकी क्या फैमिली है, वो सारी चीजें भुला दी जाती है। आप सिर्फ बुद्धा के फॉलोवर होते हो। आपके बीच में ऊंच नीच जो आपका, आपकी बोलते हैं ना सो कॉल्ड आइडेंटिटी जो बनाई गई है, कंस्ट्रक्ट की गई है, वो सारी चले जाती है। तो ये बताते हैं कि हाँ इक्वालिटी पे फोकस करता है बुद्धिज्म, ठीक है, ये हो गया। So this was all about monasteries. I hope you enjoyed it. सारी चीजें आपको समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet Brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, जिसमें हम आश्रम सिस्टम समझेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे द सिस्टम ऑफ आश्रमास।
बॉक्स में डिटेल दी आपको, इंपॉर्टेंट है लेकिन समझो। देखो अभी आपने जैनिज्म बुद्धिज्म देख लिया चैप्टर में, उपनिषद के बारे में कुछ देख लिया। अब आपको यह भी समझना है कि ये नए रिलीजन इमर्ज हो रहे थे, लेकिन ऐसा नहीं कि जो समय पे वैदिक, लेटर वैदिक सोसाइटी के टाइम पीरियड पे जो पहले से रिलीजियस आइडियाज चले आ रहे थे वो खत्म हो गए थे, ठीक है। वैदिक टेक्स्ट की तब भी सिग्निफिकेंस थी, आज भी सिग्निफिकेंस है, सिस्टम तब भी वैसा चल रहा था, बस ये था कि नए अल्टरनेटिव्स आ गए थे तो बहुत सारे लोग जो थे वो जैनिज्म बुद्धिज्म की तरफ जा रहे थे। अब हिंदुइज्म में या फिर कह सकते हो वैदिक रिलीजन जो था उसमें भी बदलाव आ रहे थे। क्या बदलाव आ रहे थे उसमें? तो Jainism and Buddhism were becoming popular, ठीक है। जैनिज्म बुद्धिज्म तो पॉपुलर हो ही रहे थे, at the same time Brahmins develop the system of ashrama, ठीक है। तो ब्राह्मण्स ने एक सिस्टम डेवलप किया जिस सिस्टम का नाम था आश्रमास, ठीक है, आश्रम सिस्टम। अब आश्रम क्या होता है, ठीक है, तो आश्रम ऐसा नहीं कि कहीं हम घूमने जाते हैं, आजकल देखते हैं कि वो बाबा जी के आश्रम पे गए थे, वो वाला आश्रम नहीं। यहाँ पे इंडिविजुअल, इंडिविजुअल सोल जो है, इंडिविजुअल जो एक इंसान है, उसकी लाइफ को आश्रम में डिवाइड कर दिया गया। लाइफ को आश्रम में कैसे डिवाइड कर दिया गया सर, समझ नहीं आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये आश्रम का मतलब है स्टेजेस ऑफ लाइफ, ठीक है। स्टेजेस ऑफ लाइफ क्या है वो समझाता हूं, बुक से बाहर निकलो, ठीक है, एक बहुत अच्छी कंसेप्ट समझाता हूं। पहले ऐसा माना जाता था कि एक इंसान की जो एवरेज लाइफ होती है वो 100 साल होती है, ठीक है, सेंचुरी। तो एक इंसान की 100 साल एवरेज लाइफ होगी ऐसा माना जाता था। अब वो 100 साल की लाइफ को चार आश्रम में डिवाइड करो, ठीक है, 100 डिवाइडेड बाय 4 कितना हो जाएगा, 25, 25, 25, 25, ठीक है। तो अब क्या किया गया कि इंसान के जीवन को चार हिस्सों में बांट दिया गया, चार स्टेजेस में बांट दिया गया था ब्राह्मण्स के द्वारा। कौन कौन से चार स्टेजेस थे? तो the four ashram were recognised as brahmacharya, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यासा, ठीक है। तो ये माना गया कि एक इंडिविजुअल जो रहेगा वो चार फेज से अपनी लाइफ को जिएगा। पहले वो ब्रह्मचारी का पालन करेगा, फिर गृहस्थ रहेगा वो, गृहस्थ के बाद में वानप्रस्थ और फिर संन्यास रहेगा, सन्यासी रहेगा या फिर संन्यास वाला स्टेज रहेगा उसकी लाइफ का, वो आश्रम रहेगा, ठीक है। तो चार जो अलग अलग क्लासिफिकेशन किए गए इन्हें चार आश्रम कहा गया। आगे ना समझ में, चार आश्रम कहा गया। अब ये मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं चारों आश्रम क्या है। देखो आपने पहले भी सुना होगा ये, ठीक है, अब आज पढ़ रहे हो अच्छे से, अच्छे से पढ़ लो। तो पहला आश्रम क्या होगा, जैसे ब्रह्मचार्य। मैंने आपको बताया 100 साल का प्रिज्यूम करके चलते थे कि एक इंसान 100 साल जिएगा, गारंटी नहीं मिलती थी कोई ऐसा ऊपर से मैन्युफैक्चरिंग वारंटी नहीं आती थी इंसान की कि 100 साल ही चलेगा ये, पहले भी चले जाते थे 100 साल से ऊपर भी, लेकिन आइडियली ये क्लासिफिकेशन था कि ब्रह्मचारी में आप जब तक पैदा हुए और जब से 25 साल तक के होते हो तो उस टाइम पीरियड में आपको क्या करना है, ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य के लिए, ठीक है। अब यहां से क्या सीखो, सीखे हो आप कि वर्ण सिस्टम जो था तो उसमें चार वर्ण थे, लेकिन चार में से एक वर्ण यहां नहीं लिखा है, शूद्र। तो शूद्र के लिए ये वर्ण सिस्टम, आश्रम सिस्टम जो था तो ये एप्लीकेबल नहीं था, मतलब शूद्र को जैसे पढ़ने लिखने नहीं दिया जाता था, तो उनके, उनके लिए ब्रह्मचार्य वाला आश्रम नहीं था। ब्रह्मचार्य वाला आश्रम है क्या? बहुत सारे लोग ब्रह्मचार्य को सेलिबेसी से जोड़ देते हैं। ब्रह्मचार्य मतलब क्या है? सेलिबेसी कि तो इस टाइम में आपको सेलिबेसी फॉलो करना है और ये जो ब्रह्मचार्य वाला आश्रम रहेगा आपका, ये जो पीरियड रहेगा इसमें आपकी पढ़ाई होगी, ठीक है। ब्रह्मचार्य का मेन ये था कि पढ़ाई हो, आप सीखो कुछ, आ, मतलब एक तरह से क्या है कि आपको अभी इंटेक करना है सारी चीजों को, आपको अपने आप को परिपक्व बनाना है, ठीक है। तो ब्रह्मचार्य में क्या होता है, ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य मैन, ठीक है। इसमें भी अब क्या आ गया, मैन आ गया, मतलब विमेन को भी इस ये जो आश्रम है, इस आश्रम में जो फैसिलिटीज मेन को मिल रही है वो विमेन को नहीं मिलेगी। क्या है अभी समझाता हूं। तो Brahmin, Kshatriya and Vaishya men were expected to lead simple lives and study the Vedas during the early years of their life, ठीक है। तो शुरुआती दौर में उन्हें वेद पढ़ना होगा और एक बहुत सिंपल लाइफ जीना होगी। इस तरह से जैसे आप देखोगे तो अब क्या रहता है कि माइथोलॉजिकल स्टोरी सुनी तो उसमें क्या रहता है कि सबको आश्रम पहुंचाया जाता है, आ, भगवानों को भी आश्रम पहुंचाया गया था उनके इनिशियल पीरियड में कि आप आश्रम में जाके अपनी शिक्षा दीक्षा पूरी करो, ठीक है। तो उसी तरह से ये आश्रम वाला जो पीरियड है वो ये रहा, ब्रह्मचार्य आश्रम वाला पीरियड ये रहा, ठीक है, कि वेद पढ़ो और ये सारे काम करो आप, ठीक है, सेलिबेसी का फॉलो करो ये सारा। अब इसमें क्या है, शूद्र और विमेन को वेद वेद पढ़ने का मतलब जैसे मैंने आपको पहले बताया कि Shudra and women were not allowed to study Vedas, ठीक, तो वो इस आश्रम का एक्सेप्शन हो गया। फिर क्या आता है, सेकंड आश्रम आता है गृहस्थ। गृहस्थ, गृहस्थ मतलब ग्रह की बात हो रही, ग्रह मतलब घर। तो यहां पे क्या है, यहां पे आप जैसे देखेंगे तो ये स्टूडेंट वाला फेज था ब्रह्मचार्य, ये हाउस होल्ड पे आ गया आप। गृहस्थ मतलब क्या हो गया, हाउस होल्ड। तो then they had to marry and live as householders, ठीक है। अब आपको क्या होना पड़ेगा, जैसे अब आपकी घर गृहस्थी बन जाएगी, गृहस्थ आश्रम में आ गए हो आप, अब आपको शादी करना पड़ेगी, शादी करके आपको एक पूरा हाउस होल्ड जीवन रहना होगा, ठीक है, आपको एक घर, एक परिवार संभालना होगा, आपके बच्चे होंगे, सारी चीजें। तो सेकंड आश्रम ये वाली चीज थी, ठीक है, इसमें आपको गृहस्थ आश्रम बताया गया। और तीसरा है वानप्रस्थ। वानप्रस्थ मतलब क्या होता है कि आप जंगल जाएंगे, ठीक है, जंगल जाएंगे, अलग रहेंगे अपना बढ़िया, तो जैसे पचास साल की उम्र तक आपने जीवन जी लिया अपना, फिर उसके बाद आपको जंगल जाना है और क्या करना है, then they had to live in the forest and meditate. जंगलों में रहो, मेडिटेट करो, ओम भूर्भुवः करो, ठीक है, इस तरह से आपको जंगल का जीवन जीना। अब ये वानप्रस्थ, तो वानप्रस्थ मतलब ये तीसरा आश्रम हो गया। और चौथा आश्रम क्या था, सन्यासी, ठीक है, सन्यासिन्स या फिर सन्यास। तो सन्यास क्या होता है, आपने सन्यास कहां सुना है, क्रिकेट में सुना होगा कि क्रिकेटर ने सन्यास ले लिया। सन्यास मतलब वही कि यहां पे आपको क्या करना है, सब कुछ रेनंसिएट, सब कुछ छोड़ देना है। They had to give up everything. अब सब कुछ छोड़ देंगे तो क्या करेंगे सर, तो काम वही है, वानप्रस्थ में आपने मेडिटेशन वगैरह कर लिया, इसमें आप लेकिन फैमिली के साथ कनेक्टेड थे, अब यहां पे आपने सब कुछ त्याग कर दिया, अब आप क्या कर रहे हो, आप सिर्फ भगवान और अपनी मोक्ष, अपने एनलाइटमेंट के लिए काम करोगे। ये ये देखा जाएगा तो ये लेटर वैदिक पीरियड में क्या इस तरह से आश्रम सिस्टम डेवलप किया गया ब्राह्मण्स के द्वारा, ध्यान रहेगा ये। तो ब्रह्मचारी स्टूडेंट वाला, हाउस होल्ड वाला, यहाँ पे भी एक तरह से देखेंगे तो मेडिटेशन या फिर कह सकते हैं रिटायरमेंट की और अग्रसर, और यहाँ पे रिटायरमेंट लेने के बाद सब कुछ रिनंसिएट कर देना, छोड़ देना, संन्यासी बन जाना, ठीक। ये चार आश्रम उन्होंने बताया कि एक ह्यूमन बीइंग जो है तो उसका ये चार स्टेजेस में उसकी लाइफ रहना चाहिए। विमेन और शूद्रास वर एक्सेप्शन, ठीक है। तो विमेन और शूद्रास कैसे एक्सेप्शन थे? तो the system of ashram allowed men to spend some part of their lives in meditation. और ये लाया क्यों गया था सिस्टम? ताकि क्या हो कि जो मेन है वो अपना जीवन का एक समय जो है, अपना जीवन जी भी लें, वो सीख लें सब कुछ, फैमिली लाइफ जी लें, फिर उसके बाद में लेकिन एक टाइम पीरियड वो किस चीज में बिताएँ कि मेडिटेशन कर सके, वो अपने सेल्फ एनलाइटमेंट में, में काम कर पाए, ठीक है। और विमेन और शूद्रा की क्या कहानी है? तो generally women are not allowed to study the Veda and they had to follow the ashram chosen by their household husbands, ठीक है। तो विमेन शूद्रा ने वेद तो पढ़े नहीं है, लेकिन अब विमेन को भी आश्रम तो फॉलो करना पड़ेगा ना, तो आश्रम कौन से फॉलो करेगी? तो जो उनके हस्बैंड कर रहे हैं वो आश्रम वो फॉलो करते जाएँगी। 25 साल के बाद में जैसे शादी अगर कर दी थी तो फिर वो हाउस होल्ड रहेंगे तो दोनों साथ में ही रहना होगा। फिर उनके हस्बैंड जिस तरह से वानप्रस्थ और संन्यास में जाएँगे तो विमेन को भी वही आश्रम फॉलो करना होगा, ठीक है। तो विमेन को बाँध दिया जाता था पल्लू से, किसके? मेन के, ठीक है। तो उस तरह से देखो ये, अब आप इसको एनालाइज करोगे ना थोड़ा सा आपको समझ आएगा पेट्रियार्कल सोसाइटी रहती थी जहां पे मेन को ज्यादा सिग्निफिकेंस, ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती थी, ठीक है। इनइक्वालिटी थी तभी तो क्या हुआ था, तभी आप देखोगे कि जैनिज्म और बुद्धिज्म जैसे रिलीजन क्या होते हैं, इमर्ज होके आते हैं इस टाइम पीरियड में। क्लियर हुआ? So this was all about the system of ashramas. Clear है ना? तो हमने बहुत सारा सब कुछ पढ़ लिया, इस चैप्टर का कंप्लीट हो गया, ये वाला पार्ट भी हमारा सिस्टम ऑफ आश्रमा भी कंप्लीट होता है। I hope you enjoyed it, ठीक है। मजेदार रहा चैप्टर, चैप्टर कंप्लीट होने की खुशी में ये लो। और अब क्या अगली चीज देखो, ये चैप्टर कंप्लीट होता है, नेक्स्ट वीडियो से हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। नया चैप्टर हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं, तो अब हम कंटिन्यूटी आगे बढ़ाएँगे। जैसे आपने महाजनपद तक का चीजें देख ली, समझ ली कि हाँ महाजनपद बन गए हैं, बड़ी बड़ी सिटीज बन गई हैं। अब नेक्स्ट चैप्टर से आप पढ़ोगे कि हाँ उसके बाद क्या हुआ सर, ठीक है। History है ना, History तो अभी तो आप आ, मान के चलो कि आ, अभी आपके पास में तेईस सौ, टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड ईयर्स की History बची है पढ़ने को, तो वो तो आप एट्थ क्लास तक पढ़ोगे टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड ईयर की। बाकी एंशिएंट History जो पढ़ रहे हैं तो एंशिएंट History में भी एक मेजर पार्ट बचा है। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो से और आगे की कहानी बढ़ाएँगे, महाजनपद के बाद में किस तरह से एम्पायर बनना चालू होते हैं, एम्पायर में भी जैसे अशोक के टाइम पीरियड में एम्पायर, मौर्यन एम्पायर, ये सारी चीजें आपको जानने को मिलेगी। क्लियर है? तो हमारा चैप्टर कंप्लीट हुआ। Magnet Brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सारी चीजें पढ़ाई जाती है, ठीक है। और ये चैप्टर अभी सिर्फ थ्योरी पार्ट पे कंप्लीट हुआ है। नेक्स्ट वीडियो में क्योंकि हम एनसीईआरटी सोल्यूशन डिस्कस करेंगे, एनसीईआरटी सोल्यूशन के बाद में, क्योंकि जो कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं मुझे ऐसा लगता है वो एनसीईआरटी देखते नहीं होंगे ना, तो इसलिए मैंने बता दिया चैप्टर थ्योरी पार्ट पे यहाँ कंप्लीट हो गया। इसके बाद वाला चैप्टर जो आएगा वो अशोक और एम्पायर जैसे कैसे बने वो पढ़ेंगे हम, ठीक है। लेकिन इनके बीच में जो आएगा वो एक एनसीईआरटी सोल्यूशन वाला वीडियो लेक्चर आने वाला है, जिसे हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। क्लियर है? मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains.
इस वीडियो में हम एनसीईआरटी सॉल्यूशन डिस्कस करने वाले हैं किस चैप्टर के, तो जिस चैप्टर को आप थ्योरी पार्ट पर पूरी तरह से पढ़ चुके हो, समझ चुके हो, क्लास सिक्स हिस्ट्री का chapter new questions and ideas. तो क्या नए क्वेश्चंस थे, क्या नए आइडियाज थे, वो सारी चीजें, सारे टॉपिक्स आप इस चैप्टर के पढ़ चुके हो। अभी तक हम थ्योरी पार्ट पे सारी चीजों को पढ़ के आ चुके हैं पिछले वीडियो तक। अब हम इस वीडियो में स्पेसिफिकली क्या करेंगे, इस चैप्टर के जो एनसीईआरटी क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम में आते हैं उनके सोल्यूशन को हम डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, तो सबसे पहले हमारे पास में कुछ क्वेश्चंस हैं, ट्रू फॉल्स भी हैं और फिर रैंडम इसी तरह से आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन है। तो हम सारे क्वेश्चंस को एक एक करके लेते चलते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है हमारे पास, describe the ways in which Buddha tried to spread his message to the people. Buddha ने किस तरह से अपना जो संदेश है वो लोगों तक पहुंचाने का प्रयास किया, ये आपको बताना है। ठीक है, बुद्धा ने अपना संदेश लोगों तक कैसे पहुंचाया था, तो चलो वो आंसर में लिखते हैं हम। तो Buddha tried to spread his message of being kind. Message था क्या सबसे इंपॉर्टेंट, तो being kind and to respect the lives of people. ठीक है, तो Buddha tried to spread his message of being kind and to respect the lives of people in the following ways. ये तरीके थे। तरीके क्या क्या है? Buddha taught the people in Prakrit which was the language of ordinary. तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि ऑर्डिनरी पीपल की जो लैंग्वेज थी उन्होंने उस भाषा में सिखाया ताकि हर इंसान को समझ में आए। ठीक है, तो Buddha taught the people in Prakrit which was the language of ordinary people so that it was understood by ordinary people. अगला क्या है, he also encouraged people to think for themselves rather than to simply accept what he said. ठीक है, तो उन्होंने क्या बोला, he also encourage people to think for themselves. उन्होंने बोला कि आप खुद से सोचो, खुद के बारे में सोचो, मैंने जो कह दिया उस पर आंख पे पट्टी बांध के मत चलते रहना। ठीक है, तो बुद्धा ने इस तरह से क्या बताया, लोगों को बताया कि सेल्फ मोटिवेटेड, सेल्फ एनलाइटेंड बनना होगा आपको। ठीक है, आप भेड़ चाल नहीं चल सकते हो कि बस बोल दिया आपको चलते जाना है। ठीक है, तो उन्होंने तर्क करना सिखाया लोगों को। फिर क्या है, Buddha moved from place to place to give his message to all the people. और अपना ये जो संदेश थे, ठीक है, बीइंग काइंड टू पीपल, ठीक है, आपको अहिंसा फॉलो करना है, ये सारे जो दूसरों की लाइफ्स की रिस्पेक्ट करना है, ये सारे जो मैसेज थे, उनकी जो सारी टीचिंग्स थी, ये टीचिंग्स देने के लिए वो एक जगह से दूसरी जगह मूव करते रहे। Buddha move from place to place to give this message to all the people. Buddha himself set an example to lead a simple life. ठीक है, उन्होंने खुद ये करके दिखाया और जो बोला, ठीक है, जो उन्होंने बोला वो करके दिखाया। कैसे? तो उन्होंने खुद अपना घर बार सब त्याग दिया, एक सिंपल जीवन जिया। ठीक है, बहुत घनघोर तपस्या भी की है, फिर एक मध्यम पाथ, मिडिल पाथ को उन्होंने क्या किया, फॉलो करते हुए चले वो। ठीक है, तो ये बुद्धा ने किस तरह से, मतलब the way in which Buddha try to spread his message, वो हमने देखा, उनके तरीके देखे कि कैसे उन्होंने अपना संदेश लोगों तक पहुंचाया। पहला आंसर क्लियर हो गया। ठीक है, तो आप ये आंसर्स लिख भी सकते हैं यहां से, क्लियर है, आपको एक आइडिया भी मिल जाएगा। अगर खुद से मन से आंसर लिख पा रहे हो तो बहुत बढ़िया बात है। ठीक, आगे क्या अगला क्वेश्चन देखो, राइट वेदर ट्रू और फॉल्स, सही है या गलत है आपको बताना है। अब सही गलत है तो पाँच क्वेश्चन है हमारे पास में। अब आपको ये देखना, आपने जो पढ़ के आए हो आपके मन में आंसर खुद से निकल के आना चाहिए, आपको ऐसा लगना चाहिए कि हाँ मैंने पढ़ के आया तो मुझे पता है। पूछते हैं, देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, the Buddha encouraged animal sacrifices, true और फॉल्स। ठीक है, तो, तो अहिंसा की बात करते तो एनिमल सेक्रीफाइस क्या बलि दिलवाएँगे किसी की? नहीं दिलवाएँगे। तो यहाँ पे क्या है, फॉल्स, बड़ा सा फॉल्स लिख दो एक, क्लियर। आगे क्या है, Sarnath is important because it was the place where Buddha taught for the first time. Buddha ने पहली बार सारनाथ पे अपना लेक्चर दिया था क्या? ठीक है, तो जी हाँ, सारनाथ पे ही बुद्धा ने अपना लेक्चर दिया था। आपको ध्यान हो तो मैंने ये भी बताया था कि उनको एनलाइट अभी आएँगे, खैर आगे सवाल आते जाएँगे, ठीक है, तो और क्लियर होते चले जाएगा। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, ट्रू लिखेंगे। सारनाथ जो जगह है वाराणसी के पास में, ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, ट्रू लिख सकते हैं। अगला देखो, अगला ये है, the Buddha taught that karma has no effect on our lives. उन्होंने बोला कुछ भी कर्म कर लो कुछ फर्क नहीं पड़ता, ऐसा बोला था क्या? सोचो जरा दो मिनट के लिए। नहीं, उन्होंने बोला था कि आपकी लाइफ में जो भी हो रहा है, लाइफ में, लाइफ के बाद जो भी होगा, सारी चीजें डिपेंड करेगी आपके कर्म के ऊपर। आप अगर सही कर्म करेंगे, ठीक है, राइट कंडक्ट की बात करते हैं ना, वो राइटफुलनेस की बात करते हैं कि सही कंडक्ट रखो, अपने आप सारी चीजें सही चलेगी, आपके कर्म से आपको देखा जाएगा। तो यहाँ पे क्या है, उन्होंने ऐसा नहीं बोला कि कोई इफेक्ट नहीं होता, he said that effect is there, ठीक है, जिंदा हो जब तक भी, मरने के बाद भी आपके ही कर्म आपके साथ रहेंगे, जैसे पाप पुण्य वाला कंसेप्ट जो होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, ये फॉल्स हो जाएगा। अब क्या अगला question, the Buddha attended enlightenment at Bodh Gaya. Bodh Gaya people के पेड़ के नीचे कहीं पे एनलाइटमेंट मिला था उन्हें, ठीक है, बिहार में। क्या ये जगह वही है बोध गया? तो जी हाँ, ट्रू, ठीक है, सही आंसर इसका true. True, Buddha attended enlightenment at Bodh Gaya, this is true. फिर अगला क्या है, उपनिषदिक थिंकर्स, मतलब उपनिषद जिन्होंने लिखे हैं उन थिंकर्स की बात की जा रही है। Believe that the Atma and Brahma were ultimately one, ठीक है, क्या वो ये मानते थे कि आत्मा और ब्रह्मा जो है वो uh, एक ही है, ठीक है, सुप्रीम सोल इंडिविजुअल सोल एक ही है। क्या उपनिषदिक थिंकर इस तरह की बात करते थे? सोचो जरा दो मिनट के लिए, बताया है क्योंकि हर एक चीज पढ़ाई है, ठीक है, मैं सीना ठोक कर बोल सकता हूं यहां पर कि आपको जो भी क्वेश्चन आ रहे हैं, सारे क्वेश्चन हम थ्योरी पार्ट पे डिस्कस करके आए हैं ना, तो आपसे बनना चाहिए ये, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा, ट्रू होगा, ठीक है, ये ट्रू है। क्लियर हो गया? तो आप इसको कैसे याद करके जाओगे बच्चों? तो जल्दी से आपने मन में आंसर ले लिया होगा ना कि ऐसे false true false true true, ऐसे नहीं करना है। हमने स्टेटमेंट्स पढ़े हैं तो समझ के करके आना, कभी भी ऐसे टिक मार्क और ये वो करके मत आना कि हाँ true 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 false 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 false, ये गलत टेक्निक होती है, ठीक है। चलो, क्योंकि अगर क्वेश्चन घुमा के आ गए तो फिर क्या करोगे आप? आगे देखते हैं, आगे क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है हमारा, what were the questions that Upanishadic thinkers wanted to answer. Upanishadic thinkers जो थे वो किन सवालों की खोज में निकले थे? उपनिषद जो लिखे गए तो क्यों लिखे गए, क्या सोच रहे होंगे उस समय के लोग, ठीक है। new questions and ideas, तो अब क्या क्वेश्चंस थे वो देखो। तो the question that Upanishadic thinkers wanted to answer were, पहला जैसे किस तरह के सवाल में परेशान थे वो, some of them wanted to know about life after death, क्या जीवन मृत्यु के बाद भी होता है, ठीक है, क्या मृत्यु ही अंत है, इस तरह के सवाल आते थे उनके मन में, ठीक है। Others wanted to know why sacrifices should be perform, वो बोलते हैं कि सेक्रीफाइस क्यों करते हो आप, बलि दे रहे हो, आप इतना सारा सब कुछ हवन कर दे रहे हो, इतने किसी भूखे का पेट भर दोगे, ठीक है। तो इस तरह से वो ये पूछते जाते थे कि इतने सेक्रीफाइसेस क्यों परफॉर्म करना है। फिर क्या है, many of these thinkers felt that there was something permanent in the universe that would last even after death, ठीक है। कुछ लोगों को ऐसा लगता था कि जीवन सिर्फ ये यहाँ पे हम जो लोग दिख रहे हैं ये नहीं है, ठीक है, कुछ परमानेंट कुछ ठोस भी है इस धरती पर जो मेरे होने से पहले भी था, मेरे होने के बाद भी होगा, आपके होने से पहले था, आपके होने के बाद भी होगा। तो many of these thinkers felt that there was something permanent in the universe that would last even after death. Clear हुआ ये? फिर क्या है, they describe this as the आत्मा और इंडिविजुअल सोल। फिर वही वाली कहानी आ गई, आत्मा इंडिविजुअल सोल बोला और साथ ही साथ में ब्रह्मा को यूनिवर्सल सोल वाला। और क्या मानते थे उपनिषदिक थिंकर, अभी हमने ट्रू फॉल्स में पढ़ा। Ultimately they believe that both आत्मा एंड ब्रह्मा वर वन, ठीक है, अल्टीमेटली दे वर वन, ये उनकी आ, सोच थी, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन देखो क्या है, फोर्थ क्वेश्चन बताता है what were the main teachings of the Mahavir. तो महावीर जो थे, तो महावीर की मेन टीचिंग्स क्या थी, ठीक है, महावीर की मेन टीचिंग्स जैसे जैन धर्म जो है, जैनिज्म जो है, तो उनमें उन्होंने क्या सिखाया, the main teachings of Mahavira were क्या क्या थी। पहला, men and women who wish to know the truth must leave their homes. उन्होंने बोला कि डिटैचमेंट रखना होगा घर बाहर से, ठीक है, मेरी गाड़ी, मेरा घर, मेरा बंगला, वो सब छोड़ के आना होगा आपको। तो men and women who wish to know the truth must leave their homes. Clear हुआ? अगला क्या है, men and women must follow very strictly the rules of ahimsa which means not hurting और किलिंग लिविंग बींग्स, ठीक है। तो उन्होंने बोला अहिंसा परमो धर्म, ठीक है, अहिंसा परमो धर्म मतलब क्या कि सबसे ऊपर आपको अहिंसा को लेकर चलना होगा, आप किसी को हर्ट मत करो, ठीक है, थॉट से हर्ट मत करो, अपने शब्दों से हर्ट मत करो, फिजिकली मत मारो पीटो, ठीक है, और सबकी रिस्पेक्ट करो, उस तरह की उन्होंने टीचिंग दी है। वो क्या कहते थे फिर, फिर कहते थे right faith, right knowledge, right action, मतलब आपको सही चीज में विश्वास रखना होगा, आपके पास सही ज्ञान होना चाहिए, ठीक है, आपके कर्म सही होना चाहिए। देखो जैनिज्म बुद्धिज्म यहीं पे बहुत ज्यादा सिंक्रेटिक लगता है, अधिकतर तो लोगों को ऐसा लगता है जैनिज्म बुद्धिज्म एक ही है, अलग अलग रिलीजन है, लेकिन उनकी टीचिंग्स जो है वो एक ही पिलर पे खड़ी हुई है। तो वो भी बात करते हैं कि आपके कंडक्ट सही होना चाहिए, क्यों? क्योंकि उसका कर्म का जो फल है वो आपको इस जीवन में, आपके जीवन के बाद सभी जगह मिलने वाला है, ठीक है। Can help one to get rid of diseases, ठीक है। ऑल सेरेमनीज आर बेसलेस, उन्होंने बोला कि सेरेमनीज जो भी हो रही है ना, ये रिचुअलिस्टिक आडंबर जो भी कर रहे हो आप, कि इतना करो, ये करो, वो करो, इतने किलो गेहूँ चढ़ाओ, इतने किलो शक्कर चढ़ाओ, तो उन्होंने बोला ऑल सेरेमनीज आर बेसलेस, ठीक है, बेसलेस की बात करी। Men had to be absolutely honest, specially asked not to steal, ठीक है, मेन को क्या होना पड़ेगा, एब्सोल्युटली ऑनेस्ट होना पड़ेगा, आपको क्या होना पड़ेगा, एब्सोल्युटली ऑनेस्ट होना पड़ेगा।
और उसी के साथ साथ में चोरी चमारी तो बिल्कुल भी नहीं करना होगी, स्पेशली नॉट टू स्टील। फिर अगला, अगली एक और टीचिंग क्या थी उनकी, तो ये पॉइंट देख लो, men had to give up everything including their clothes and they had to observe celibacy. मतलब त्याग की भावना रखना होगा। आप संसारिक मोहमाया से ऐसा नहीं कि अच्छा महँगा वाला जैकेट खरीद लेते हैं एलन सोली का, वो सब कुछ त्याग करना होगा आपको, ठीक है। Men had to give, uh, give up everything including their clothes and they had to observe celibacy. Celibacy को फॉलो करना होगा उन्हें, ठीक है। uh, ब्रह्मचार्य को एक तरह से फॉलो करना होगा जहां पे वो अपनी डिजायर्स पे कंट्रोल रखे, ठीक है। ये हो गया। अब फिफ्थ देखो, फिफ्थ क्या है, अगला क्वेश्चन है, why do you think Anga's mother wanted her to know the story of Buddha. ठीक है, अब ये थोड़ा सा जैसे आप देखेंगे तो हॉट्स टाइप में है कि आपने जो चैप्टर स्टार्ट किया था इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में बताया था ना कि अंगा जो है वो ट्रिप पे जाती है, स्कूल ट्रिप पे, तो अंगा की मम्मी टीचर से क्या बोलती है कि इन्हें बुद्धा के बारे में बताना। ऐसा क्यों लगता है आपको, क्यों बोला होगा? चलो आंसर देखते हैं। Anga's mother wanted her to know the story of Buddha because Anga was going to on a school trip, ये तो हमें पता है स्कूल ट्रिप पे जा रही थी इसके लिए, ठीक है। They border, they boarded a the train from Pune to go all the way to Varanasi, ठीक है, पुणे से वाराणसी तक जाने वाले थे वो। वाराणसी के पास में क्या देखो, वाराणसी के पास में सारनाथ, तो Anga's mother specially told the teacher to take them to see Sarnath, क्योंकि वाराणसी के पास में ही है। और सारनाथ में भी आपने क्या पढ़ के आया कि पहली बार लेक्चर दिया था, पहला सरमन जो है, पहली शिक्षा जो है वो बुद्ध ने सारनाथ में दी थी, ठीक है। Sarnath and tell the children about the great religious leader Buddha. Buddha के बारे में बताए टीचर, क्योंकि आप उसी एरिया में जा रहे हो। The region to which they were going for the trip, ठीक है, was associated with the life of Buddha. तो इसी सेंस में आप क्योंकि बुद्धा की लाइफ से जुड़ी हुई जगह पे जा रहे हो घूमने, तो अंगा की मम्मी ने बोला टीचर से क्या कि बताना जा रहा है इन्हें बुद्धा के बारे में, ठीक है, इन्हें बुद्धिज्म के बारे में पता चलेगा बच्चों को। अगला लास्ट क्वेश्चन, ठीक है, लास्ट क्वेश्चन क्या हमारा, do you think it would it would have been easy for slaves to join the Sangha? Give reasons for your answer. क्या लगता है आपको कि स्लेव्स के लिए आसान होगा संघा ज्वाइन करना? ठीक है, अब जैसे आप देखेंगे तो संघा में तो इक्वालिटी थी, सभी ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन प्रैक्टिकलिटी जरा सोचो दो मिनट के लिए कि क्या स्लेव्स आसानी से ज्वाइन कर पाएंगे। ठीक है, आपको अपने जो भी आप जवाब दे रहे हैं हाँ या ना, तो उसको सपोर्ट करना है, अपने रीजंस देना है। चलो देखते हैं। तो स्लेव्स कुड ज्वाइन संघा, ऐसे वो तो था नहीं कि आपको ज्वाइन नहीं करने देंगे। Slaves could also join Sangha, ठीक है, when they would get the permission of their masters. लेकिन रिक्वायर्ड कंडीशन क्या थी कि उन्हें परमिशन लेना पड़ेगी किससे, अपने मास्टर से। मतलब अगर किसी का कोई गुलाम है तो गुलाम को अपने मालिक से परमिशन लेना होगी, ठीक है। Buddhism did not believe in casteism, जो कास्टिज्म चलता है कि छोटे बड़े, अपर कास्ट लोअर कास्ट, वर्णा सिस्टम, उसमें बिलीव नहीं रखता था, इसलिए उन्होंने बोल दिया कि सभी लोग ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है, सभी लोग ज्वाइन कर सकते हैं। Any person who was ready to act on Buddhist rules could join Sangha, ठीक है, जो भी बुद्धिस्ट रूल को फॉलो करता है वो संघा ज्वाइन कर सकता था, ठीक है, संघा ज्वाइन कर सकता था, क्लियर है। But it was But it was not always easy for the slaves to get the permission for their masters, ठीक है। लेकिन अब क्या फ्रॉम देयर मास्टर्स, तो प्रैक्टिकली तो स्लेव्स ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन it was not easy for the slaves to get permission of their masters, क्योंकि मास्टर्स अधिकतर बोलते थे गुलाम चले जाएगा तो फिर वहां काम कौन करेगा, तो इस सेंस में क्या प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं था, लेकिन थियोरेटिकली तो अलाउ करके रखा था, ठीक है। So this was all about NCERT solution. सारे क्वेश्चंस हमने डिस्कस कर लिए, ट्रू फॉल्स भी कर लिए। आशा करता हूं आपने ट्रू फॉल्स बुक में लिख भी लिए होंगे और ये क्वेश्चंस भी आपको एक आइडिया लग गया होगा, ठीक है। और जिन्हें लिखना है तो वो लिख भी सकते थे साथ साथ में, वीडियो पॉज कर कर लिख लेना, ठीक है। ये हो गया हमारा सारा सब कुछ। हाँ, तो चैप्टर हुआ पूरी तरह से कंप्लीट। यज्ञ में आहुति देते हैं, स्वाहा बोलते हैं, ठीक है। पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया है, क्लियर। अब नेक्स्ट वीडियो से हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Magnet Brains पर क्लास फोर्थ से ट्वेल्थ तक इसी तरह से सिर्फ सोशल साइंस नहीं, सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं, है ना मजेदार बात। और सबसे मजेदार बात यह है कि सारे वीडियो लेक्चर्स आप यूट्यूब चैनल और वेबसाइट पर देख सकते हो, ठीक है, बिल्कुल निश्चिंत होकर। तो अपने जूनियर सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.